गाया उनके वेच्छ समाज के लोगों की संख्या को घठा कर आविक को भीजा है या आरोप उप्रेस क्लब में एक उप्रेस वार्ता के दरान लखाया गया बच्ची में यूपी में कल अखिलेश यादव की चुनावी जनसवाब मुझफफर नगर के मीरापुर में अखिलेश यादव की सभास समाजबादी पार्टी के नेता कारकम की तैयारी में जुटे पोलिस में सुरक्षा को लेकर स्तलका की अंग्रिक्षब अग्रावे मानसिक स्वास संस्तान के पास पेड़ों में लगी आग धुदू का जनले लगे पेड फार्बिगेट को दी गई सुष्टा मुखे पहुँची फार्बिगेट की गड़ राय बरिणी में जोरों ने पुलिस को दी खुली चनौती बंगपड़े मकान को बनाया निशाना लाखों का सामान लेकर रफो जक्कर हुए शादिर चोर एक महिनी से बंद पड़ा था मकान पत्यपुर में पूरपतान रामशर्ण की हत्या का पॉलिस ने संसरी खेस खुलासा किया पिकप से टकर मार करकी थी रामशर्ण की हत्या पालश जिय्ल लोगों को पकड़कर पलीस ने जिल भीजा सुन्भत्र में आस्मानी विजली गिरने से मैला के मौत यहों की वसल काटकर घर लोटने के दुरान गिरी विश्टे पुराणे लक्रों में लकाब इश्ट जाम चोटे इमाम बाड़े से बड़े इमाम बाड़े तक जाम परेटग स्थल घंटा घर रोमी गेट पर जाम जाम में फसने से हजारों लोग हुए परिशान इंडिया का सबसे बड़ा इलेक्ट्रोनिक सेल शुरू हो चुका है इससे बड़ा से शाहिन नहीं मिलेगा टीवी लापटोप मुबाइल फ्रिज वशिंद मशीन किछन अप्लाएंसे सब पाईए बेस डिल्स सिफ ब्रिलांस डिजिटल के दिजिटल डिजिटल डिश्कॉव्ट बेज़ वी प्रूप मंत्रा आयुर्वेदिक फेस वॉश इसमें है क्यूकंबर के प्यॉर एक्स्ट्रैक्स जो नैच्रिली चेहरे को मॉश्चुराइज रखे ये कोई कॉस्मेटिक नहीं आयुर्वेदिक कॉशधी है और बदल जाते हैं मगर आपकी पहचान नहीं जैसे सर्वकांद पिछले 35 सालों से पहचान है भरोसे की भारत के नंबर वन टॉप क्वालिटी डुमेस्टिक और इंडस्ट्रिल प्रड़क्स की सर्वकांद रखे सब कंट्रोल में रूप मंत्रा आयुर्वेदिक फेस वाश इसमें है क्यूकंबर के प्यॉर एक्स्ट्रैक्स जो नैच्रिली चेहरे को मौश्यराइज रखे ये कोई कॉस्मेटिक नहीं आयुर्वेदिक कॉशधी है नूरमेंट क्रीम और नूरमेंट तेल जो मास्पेशियों को शक्ती शाली बनाता है अब जिन्दगी चलेगी नहीं दोडेगी नूरमेंट दर्ग्रिवारक क्रीम और तेल वाँ ये अब नाउ आय ए राहूल बाबा के मंदिर वहीं बनाएंगे तीथी नहीं बताएंगे उडाते देना मजाक मैंने बहुत मजाक सान कहा है 14 से 19 19 में मोदी जी ने आपको प्रदान मंत्री में बनाया पांची साल में कोट का जज्जमेंट भी आ गया अयोध्या में भूमी पुजन भी हो गया और 22 जन्वरी को रामलल्ला का प्राण प्रतिष्टा भी हो गया कांग्रेस की वर्शो वर्श सरकार अटी थोल्टर में लेकिन जब मोदी भीजान मंत्री बने तब मुलायाशी महीं को पण्रो पुोजन पुरुसकार everyday कांग्रेस पार्टी में वर्शो वर्श कहां ज्ञने की पार्टी से सबथन लिया प्रभुक पुरुस्कार्टिया मोदी ने कहा कि उस सबका साथ चारते हैं सबका सम्मान चारते हैं सबका विकास चारते हैं बहां पर अजबूत रिश्य देखा हम और हम आप रहु जी ने अपने नामांकरन के दिन बोल दिया बाइनार मेरा परिवार है हम लोगों को नंग बदलते देखते हैं कि तो पर्यार बदल देखते हैं कांग्रेस सपा बस्पाई सब एक ही थैले के चट्टे बढ़ते हैं कोई अलग नहीं है कि इमोटों के सबागर हैं चुनाओं के समय दिखेंगे बाकी संकट के समय सब गायब हो जाएंगे पहले माफिया सिर चड़ करके बोलते थे कैसे माफिया सिर चड़ करके बोलते थे चोड़ी चोड़ी बात को लें दंगा होता था आज देख रहे होंगे दंगा करने वाले भूली का है दंगा भी कभी होता था उल्टा लटका दिया जाता है उनको दंगा करते हैं तो तुरंध पकड़ करके उल्टा लटका कर नीचे मिर्च का जोका लगा दिया जाता है कि मि रखना हुर्मान जी जब संजीवनी भूटी ढोड़ने के लिए गये थे तो काल ने भी राम नाम का जब कर रहा था पहले परवर्त्यवार कोई आता था और खास्तवर पर पस्यमी उत्तर ब्रदेश में कोई भी परवर्त्यवार आता था होली दिपावली चन्मास्तिमी सिवरात्री रक्सावन्न कोई भी परवर्त्यवार आता था कर्फ्यू लग जाता था प्रसाशन भी उनका साथ देता था अब कर्फ्यू नहीं अब तो धूम धड़ा के साथ कावड यात्रा निकल पड़ती है कोई रोक तोक नहीं है यह लोग चाती के नाम पर आज लड़ाने बढ़ाने का काम कर रहे हैं रामेड की चौपाई के माध्यम से पहकाने का काम कर रहे हैं यह तो फिर से त्रेता युक् पैसे कालने इस चुप-चाप गुम्रा करने का प्रियास कर रहा तरहें आप तो बजरंगी हैं पैचानिये इन लोगों को हमने का अबी माफिया मीचे दैक करेंगे से देश की विवस्ता को कई माफिया किसा नहीं संचालित कर पाएगा माफिया वहीं जाएगा जाहां उसक बनेगा तो जीरो टालांस की नीटी के तहद पहले से तै कर दिया गया कि उसको मिट्टी भी नहीं मिलेगी भी खास कर समाजवादी पार्टी जब जब सत्ता में रही है तब तब प्रदेश के लाइन आडर को इन लोगों ने डिश्टर किया है गुंडे बदमास मावाली उनका राजी स्थापित किया है पर्देश को समाप्तवादी काई तो बिल्कुल पर्देश मुत भारत काई रहे हैं मैंने देखा कि इसरी अकले से जादो जी ने शिवाले यादो जी को पर्तियासी बनाया उन्होंने एक चिठ्थी लिख़ा कि यहाथ भेजवा दिया मेरे उनकी पत्नी डिंपल यादो जी चुनाव लड़ रही थी मैं पुरी से दिंगास परचार कर रहे थे परिवार कलह का शिका रहे अंपर कलह का शिका रहे पीली भीद का नाम सुनते ही भारती जनता पार्टी के तबाम नेताओं का चेहरा पीला हो जा रहा है और जो किसान अंच पे भी जगें नहीं मिल लगी है कोई नया आया है प्रत्यासी जो कह रहा है कि हमें अगर पहले पता होता कि हमें चुनाव लड़ना है तो हम बंबई बना देते पीली भीद को बीजे पी के प्रत्यासी कह रहे हैं कि उन्हें पहले ही पता होता तो वो बंबई बना द हम उनसे कहते हैं इसको बंबई मत बनाओ बंबई का जो काम होता है थोड़ा वो ही करके दिखा दो यहाँ पर जो मंत्री होता है उसका सांसत बन करके दिल नहीं लगता है इसलिए जानबूज करके थोपा जा रहा है इने कि पैसे वाले हैं चुनाव लड़ लेंगे पैसे वाला मामला है उसमें चुनाव लड़ लेंगे कि ये दावा करने के भर्षटाचारी बचेंगे नहीं लेकिन भर्षटाचार बढ़ाने का काम कोई कर रहा है तो वो भर्षटी जनता पार्टी के लोग कर रहे है और ये नया तरीका निकाला है दिल्ली वालों ने ये इलेक्टरल बॉन्ड जो बनाए गए है इलेक्टरल बॉन्ड के माद्डियन से बताओ बसूली हो रही है कर नहीं हो रही है उत्तप्रदेश के लोग अगर स्वागत अच्छा करते हैं तो जब बिदाई करेंगे तो बिदाई भी बड़ी धूम धाम से बादिंता पार्टी के लोग करेंगे जिस तरीके से इनोंने करोना में ठाली और ताली वजवाई थी याद है के नहीं याद है इसी तरह की बीजेपी की गारंटी नहीं ये घंटी है इनकी घंटी याद है आपको बताओ ये उत्तप अदेश वाले मुख्यमंदी कैसे हैं जिनका हर पेपर लीक हो जाता है ये दूसरों की गीले होने की बात तो कर रहे हैं लेकिन अपना पेपर लीक हो रहा है उसके बारे में नहीं बोल रहे हैं बताओ जिने इंडिया कहने में इंशनमाती हो ये इंडिया गडबंदन है ये इंडी गडबंदन नहीं है बताओ हमें बीजे पी को ये भी सिखाना पड़ रहा है जो कह रहे हैं चार सो पार इस वार यूपी से जाएंगे हार बी जेपी की यही पैचान है जूंट और लूट लेगे बादी जन्ता पार्टी के लोग और केसम मर्याइसी फशे रहेंगे और पंदा तारिक को हम समाज बादी पार्टी का पुठिशी आपनामंकन हो जाएगा और यह इसी में उन जन्न में फशे रहेंगे तपतरिक мअरा अधिया सी जीत के यहां से बहरी ह्गन से जीत के सब तजे सब और जीμे यह 32 अंता पार्टी के लिए अफसर अगन हैं यह जहां जहां जाते हैं जैसे मेंपुरी गई थे तो हमारा जीत का अंतर बहुत बढ़ गया था फिर गए गोसी वहां भी जीत का अंतर बहुत बढ़ गया आप यहां देखो आए हैं देखना बदाईयों लोकसवा में और जहानी से लेकर के सबी जगह है हमारा जीत का अंतर बहुत बढ़ जाएगा ये अब सब उन हैं बार्ची जन्ता पार्ची के चाहिए और ये तो देखें वेटा चाहत तो आतंक तो फेलाए हैं सभी को डिला के P.A.T. द्वारा सेवियाई द्वारा सब को डिलाने दाव काने का काम करते हैं तो बुल्दे तो ये सबसे बड़े हैं जो सरकार में बैठे हैं जहां-जहां समाजवादी पार्टी के केंडिडेट उत्तर प्रदेश में हैं हम यूपी का चुनाव नहीं लड़ रहे हैं हमारा एक-एक कारेकरता जहां हमारे निर्वाचित प्रत्निदी हैं समाजवादी पार्टी के केंडिडेट को जिताने के लिए काम करेगा क्योंकि ये बड़ी लड़ाई है लोकतंतर को बचाने की लड़ाई है ताना साही को खतम करने की लड़ाई है और मैं तो बार-बार कहता हूँ कि कोई भी राजनेता अगर वो चुनाओ जीत रहा होता है तो ऐसे हत्कंडे नहीं अपनाता जैसे प्रदान मंत्री जी कर रहा है मैं पुरी मनलोक स्वा चुनाओ से पहले खुरावले पुलस ने हर्याणा स्ट्रीट की शराब बनामत की पुलस ने चुनाओ वितरंग के लाई गी इंग्रेजी शराब की बड़ी खेप पकड़ी है जबतर शराब की अनुमानत की द्वाधार चुनाओ प्रच्वार अभ्यान पर सीम योगी बिजनौर हल्दुआनी और बरेली में भरेंगे चुनावी हुंकार प्रत्याशियों के समर्थन में करेंगे चुनसभा तावर तोर चुनाओी दोरे पर सपाध्यक्ष अखलेश यादव आज पश्यमी यूपी में भरेंगे चुनाओी हुंकार मुजफवर नगर और बिजनौर में जनसभा को संबोधत करेंगे दूसरी जेल शिफ्ट के जा रहा है विधाय का बास अंसारी गाज़े पुर जुला जेल से कासगर जुला जेल को रवाना सुप्रीम कोर्ट ने दी थी तीन दिनों के अंतरिम ज्रमानत गोलियों की तर्टर आहा से देली राजस्थानी लखना उपर उबलाग प्रवुक प्रधान और सयोगी परतावर तोर गोलियों से हमला क्या गया है गोली लगने से एक की मौत प्रधान के हालत गंभीर बताई चारी है आज चैत्र नवरात्र परव का पाश्वा दिन आज इसकंद माता की होती है पुजा देवी मंदिरों में माता का क्या गया है खाश्रिंगार देवी पीठों में श्रत धालोग अलग अगता था आप देख रहे हैं भारत का सर्वश्रिष्ट न्यूज चैनल भारत समाचार नमस्कार आप देख रहे हैं भारत समाचार और मैं हूँ आपके साथ नजवी आदो वक्त हो गया है खबरों का रुकलिते हैं खबर की और खबल लगने उसे जहां पर गोलियों की तर्टराहर से धैलिया राजधानी पर ब्लाग प्रामुक प्रधान और सायोगिये पर उनके हमला क्या गया है फाइरिंग में व्यक्त की गोली लगने से मौत हो गई है तिलक समारों में आरोपी मोनू और अंकेत का कृत बताया जा रहा है चैस साथ हमलावरों ने चलाई है तावर तोड़ कई राउंड गोलि है तुदे के राजधानी के काकोरी थाना शेत्र के पूरी घटना बताई चारी है बदा दे की गोलियों के तर तर आहर से राजधानी दहल उठी है और जाधा जानकारी के साथ समधाता अर्विन्थ हमारे साथ दुर्गे अर्विन्थ देखे बताये चराई तर तर राहत गोलियों चलाई गई है कैई लोग इसमें घायल हुए है यह बिल्कुल नंदिनी आपको बता दे काकोरी थाना चेत्र के किसन खेड़ा गाउ में कल देर रात तमान हमलावारों ने दबंगों ने गोली चलाई है बताये जा रहा है कि जो प्रधान है और पूर ब्लाग प्रमुक है उनके सहयोगी को गोली लगी है और उस पूरी घटना करम में जो है जो प्रधान थे उनकी मौत हो गई है देरात उनकी मौत हो गई इलाज के दौर और उनके सहयोगी और घायल है जो पूर ब्लाग प्रश्वासन की तरफ से क्या कुछ कहा गया है अभी तक? प्रश्वासन की तरफ से कुछ कहा गया है प्रश्वासन की तरफ से और क्या कुछ मांग की गई है? प्रश्वासन की तरफ से कुछ मांग की तरफ से और इनके जो सगे भाई हैं ये जो इनके होसले बुलंद है ये होसले बुलंद न होते और आज इतनी बड़ी घटना न होती ची तमाम शानकारी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका योग की तरफ से कई लोग इसमें घायल हो गए हैं वहीं एक व्यक्त की मौत हो गई है जुसे देखिए तो ब्लाग प्रहुक प्रिधान पर हमला क्या गया बड़ी खबर लखना उसे हम आपको बता रहे हैं तो राजधानी के काकोरी थानाश्यत की पूरी घटा बताई चारी जहां पर पुरानी रंजिश को लेकर विवाद हो गया बताई चारा है कि गोलिया चलाई गई हैं जुसमें एक व्यक्त की मौत हो गई है अब अब गई है कि अब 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 लोग परमुक जी दावत मारा हैं तो हम लोग सब होए बैठे थे तो चल दिहीं और वहां उस पासपांशे पातानी कि तर से आज दे गोली मार दें कौन लोग गोली मारे मौनू और कोई उनके साथ में था या बोन अके लिए जगीर का रहे था जुटे जाए पुरानी रंजिस नजिस भी थी तो है बब परमुक के भले होई पुरानी रंजिस हमाने लोग कोई रंजिस कभू नहीं रही और मैं घर पे थी और मैं वहां मेर अग्जाम होने वाले मैं पड़ रही थी उधर से जस्ट आई और यहां पर पटाखों के अवाज आई और उसी वक्त हमारे फुफाजी जो की पहले भलाकर मुझ रह चुके हैं थुमार राम बिलास रावत वो जस्ट गेट के पास है उन्होंने बोला गेट खोलो मैंने गे अग्जाम है इसके बाद में तो मोनू मजलाक मोनू बाप ना मंगलू आय और वह आंकी तो तो मोनू ग्यानी रिंफू प्रिदेश और तो नहीं है था लोग है सब नोगों ने गोली मारी आचा किनको किनको गोली लगी है एक हमारे जेठ है जैकरानी आदो ना मिलास रावत रावत नंतरा मिा आदेशाइर होए गे एक लोग बिलकुर स्पार हो गे तीन लोग पर है लोग है तुम्हारा पॉने हम अम तुम्हार देया और देखे आग चैत्र नवरात्र पर्व का पांश्वाद दन है पांश्वाद दन बतायो जाता है कि मात इसकंद माता की पूजा पाथ आज की जाती है और देखे मंदरों में घरों में मादा का दर्बार सचा हुआ है देवे मंदिरों में माता का खास विंकार किया जाता है आज के दिन सुबा से ही मा के दर पहुंच रहे हैं बड़ी संख्या में भक्त लगातार मंदिरों में जवार को लेकर पुलिस पर शासन अलट मोड पर दिखाई दे रहा है तो देखें चैत्र नवरात्री चल रही है और आज पांचवा दिन है आज इसके दिन मा इसकंद माता की पूजा पाथ की जाती है तो सुबा से ही मा के दर पहुंच रहे हैं बड़ी संख्या में भक्त लगातार वहां पर और आप देखेंगे कि मंदिरों में सुबा से भक्तों का ताता लगा हुआ है मा का अशरबात पाने के लिए सुबा से भक्त लंबी-लंबी कतार लगाए हुए है मंदिरों में अगर प्रिश्वासन की बाद की जाय सुरक्षा व्यवस्था को लेकर तो चप्पे चप्पे पर पुलिस की निग्रानी है पुलिस मोर्ड पुलिस फोर्स अलेट मोर्ड पर है के आब देखे आउन्य देख लिए थार मंदिरों में किस कदर भीर लगी हुई है अपनी आस्था को लेकर श्रद्धालू पहुंच रहे हैं माता मंदिरों में चैत्र नवरात्री कह जिए फार दिन है आज के दिन माता इसकंद माता की पूजा की जाती है देवी मंदिरों में भीडा पार देखने को मिल रही है माता का धर्बार सजवा हुआ है जगा जगा पर और पुलिस प्रिशासन की बात के जाये तो चप्पे चप्पे पर पुलिस कोष तैनाथ है और चेत्र नवरात्री का आज पांशवा दिन है माता इसकंद माता की आज पूजा पार की जाती है सुबस से यह आप देख रहे होंगे कि मंदरों भी भारी भीर देखमे को मिल रहे है ये श्रद्धालू अपनी आस्था मनुकामना को लेकर मा के धर्शन के लिए पहुचे हुए है और चैत्र नवरात्री को ही लेकर अलग अलग स्थानों से हमारे साथ सहयोगी हमारे साथ जुड़ गये है जासी से समारे साथ जुड़े हुए और राय बरेली से रोहित हमारे साथ जुड़ गये है ऐसे देखें मंदिरों में लगातार देखा ज़ा रहा है कि भी लगी हुई है और आज चैत्र नवरात्री का पाँचवा दिन है क्या कुछ नजारे आज के दिन देखने को मिल रहे हैं तरवार में लगाता दिया पचोई मंधिर पहर लगातार भी लली रहती है यहां पर तमाम पार करता लोग हैं तो सफाई में लगे हुए हैं एंधर रहाएं कि resulting में स्योगर्चों कर रहे हैं बच्यों को सियो कर रहे हैं जो जन चाला के ला अधर wirार में देख यह तब Γण मे और वी दिखाएंगे तमाम जो भक्त हैं, तमाम जो मेला हैं, हाथ में देख सकते हैं, हाथ मां के दर्बार में जो उनी फैला हुए है, कि मां के अपने परिवार के लिए सुख शान्ती के लिए दुआएं जो मांग रही हैं, लगातार इस मंदर पर बात करें, तो मंदर पर टमाम सुष्ब चार में से लोग भक्त रान ज आ जाते हैं, देख सकते हैं कि बराबर आप दिखाएंगे यह लंन्म काथर लगी हुई हैं, तमाम जो मेला हैं जो पुरुष हैं बच्चे हैं तमाम लोग जो आ रहे हैं देज़ेख सकते हैं कि पच्कुई या मंदर प्राचीन मंदर माना जाता है पांच कुई के बीच में यह मंदर बनाया गया है चहां पर बताया जाता है कि सीतला माई के दरबार है यह बताया जाता है बुंदेल वोच्छ आपारे हैं अनको बच्पन से ही है आ रहा है चोटे से आ रहा है दस वर से जभी से आ रहा है है जोई मनौ काम न मांगो सम्मा पूर कूरती है माधे शरी चीटला माता का पुरा प्रासिन मंदर ध्यासी कुल देवी है तो सभी लोग आते हैं यहां पर पांजे कुई अने बाली माता पच्चे कुई अने बाली माता दर से अब देवजवाला करे रामा दरस हमें देऊ ज्वा ओजी को ने लगा दे मैया मेला जमीली को ने लगा दे मैया बिला जमी कोना लाले अनारा कि था इन में कुदा जड़ा ओल्ग सम कम कोई झ्यू जृते हैं तरसी फेसिरेस कर दो चाला ड्मा कर पोड़ा節目 सभी चड़ाते हैं सभी परसाथ सभी चड़ता है माँ को परसाथ चड़ता है मा के दरवार में तमाम जो महला है जो मा के गीत गा रहे हैं भजन गा रहे हैं अपनी परवार के सुक्षांती के लिए सुबहर तकातार या ताता जो मंदर पर लगा हुआ है मा के मंदिरों में भारी भीड देखने को मल रहे हैं दूर दरास से भक्त वहां पर पहुंच है पोलिस पर शासन की बात की जाए तो राइबरेली में क्या कुछ सुरक्षा व्यवस्था किये गये हैं मंदिरों के आसपा सुरच्छा के पूज अर्चना की जा रही है बताया जा रहा है कि इसकद माता की दयालू होती है और उनकी पूज अर्चना करने से यह वह किर्द की प्राप्त होती है कि दर्शना के निके मानिता है कि इसकद माता की पूज अर्चना करने चल्व होती है तो हम लाइबरली में मौझूद हैं और देख सकते हैं पीछे के तस्वीरे मातारानी की दरसन करने के लिए सुभा सही भक्तकर यहां पर आ रहा है। मातारानी के दर्वार में पुझार्चना करें पुझार्चना करें। मातारानी के दर्शन के लिए लंबी-लंबी कतारी लगाए हुए है। मातारानी के दर्वार में आते जा रहे हैं। मातारानी के दर्वार में लोग दर्शन करने के लिए पहुंचे हैं। अब तो मा की आस्ता इतनी है। मा अपने वक्तों को अमेज़ा बंडार बरती रहती है। हम यहां करسم 30, सñas थे आ रहे हैं। अब पूर्ण अपन पूर्ण होती हैं बागने के कोई आवस सकता नहीं। इनकी मनों कामना पूर्ण होती हैं। ओर भी ये तमाम महिना हैं। पुर्य सारे लोग हमारे साहथ देखता हैं। लंबी जो कतार जो लगी हुए मा के दर्वार में यहां पर जल चडाने के लिए सुभज से लगातार कतार लगी हुए छोटे हैं बच्चे हैं बड़ा मेहना हैं तमाम लोग हातों में अपना लोटा लिए हैं जल चडा रही है मा के दर्वार में छोटी बच्ची है मां को सब्रस्ता है, ममिट जाता है ऐसे नहीं है चले चले हो मां के की तो इतने है कि जितने गाह उतने कम है है कि नहीं मां बेदों पुरानों ने मही मां कही है बही है बही है बही है बही है बही तुही केला मैया तुही कामने बही है बही है बही है बही है बही मा के दरबार में जो पहला है जो फट्सिक जित गा रही है और देख तमाम लोग है कतार में जो पीछे हमारे साथ लगातार जो चलिया रहे हैं कि विल्कुल है ने कुछ नजारा देखे को में ला रहा है कि देने आज पासपोर केुछ रहा है, कि वे पुद्रे रहे के पुच रहेंव हैं पुद्रा के पुद्रा के पुचने के । इंदे समय हिस tro помощ के मएक का आज रहा हुसं Iss serious आज पन्स आज आज कुझ अन्जरा के कृता है कि मिंचे भे करे ज dichह मी रही करें ॉब bleeding कर के अस लग अजय कोμαकρι कर दोडनber में स dewक कर दत्य outdoors लाखो कर दिंदार भाल opensड़ म् लग्र स्वाष्ट bust frågor अ झां रहा हैं लुछ कर दो कर संदार मोई हैं भाल कर दोडियन रिलसे स्वाहिं मैं को चछे ब important हबंगर कर दो कि अपिया था है अभर मैं एको यंग से अपिया था है कर अभर मैं पार दूपर दूपर जैका है अब था प्राइब लाह मैं वहीं तूब तूपर गया है तुमाम शानकारी के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद है और अब खबालक नव से जोहां परमुख्यमंत्री यूगी का आज उत्राखंड दोरा रहेगा यूपी के दो जिलों में भी आज वो जनसभा को संबोधित करेंगे बतायच और रहे की 12 बच कर 25 मिनट पर गावी मैदान बिशनौर में वो जनसभा को संबोधित करेंगे उत्राखंड के हल्दवानी जिले में जनसभा की जाएगी दोपहर के दो बचे एमबी कॉलिश में जनसभा की जाएगी वही शाम के बतायच और रहे 3-2-4 मिनट पर राम लिला मैदान बरेली में भी जनसभा को संबोधित करेंगे जनसभा को संबोधित करेंगे और इसी के साथ कहा रहा है कि आज मुख्यमंद्री योग्यादितनाथ उत्राखंड के दोरे पर भी रहेंगे और देखें वहीं सपाध्यक्ष अखलेश यादव का आज बिजनौर का दोरा बतायच आए अखलेश यादव विशाल जनसभा को संबोधित करेंगे नगीना लोकसभा से गडबंधन प्रत्याशी के लिए जनसभा को संबोधित करेंगे सपा के रास्ट्य अध्यक्ष मनोश कुमार के जनता से वोट की अपील भी करेंगे नहटोर जैन इंटर कॉलिश में आज जनसभा की जाएगी तो चुनाव बेहद ही खरीब है और इसी को लेकर देखें तमाम जनसभाए की जारियां सभी पार्टियों के तरप से मैं अखिलेश श्यादव आज जनसभा को संबोधित करेंगे नगीना लोकसभा से गटबंधर प्रत्याशी के लिए वो जनसभा को संबोधित करेंगे मनोश कुमार के लिए जनता से वोट की अपील करेंगे समाजवादी पार्टि के राश्य धक्ष अखिलेश श्यादव आज नगीना लोकसभा से गटबंधर प्रत्याशी के लिए वोट की अपील करेंगे मनोश कुमार के लिए जनता से वोट की अपील करेंगे समाजवादी पार्टि के राश्य अद्रक्ष अखिलेश यादव आज जनसवा को संबोधित के और आप खबर दिल्ली से जहाँ पर जूरा संचालक शेहनवाज को गोली मारी गई हपता वसूली के खेल में बदमाशों ने उसे गोली मारी है भीड़बार वाले इलाके में घटना से हड़कम मच गया पज़ों ने मस्तान गैंग पर वसूली का आरोप लगाया है सीलमपूर थाना इलाके की कबारी मार्केट के पूरी घटना बताई जा रही है और सारा जानकारी के साथ समधाता दीपक हमारे साथ जूरा क्या कुछ अपडेट है इस पूरे मामले को लेकर बिल्कुल नदी बतादे आपको दिल्ली के सीलमपूर इलाके में बीते दिन एक बड़ी वार्दात होगी है जिसमें 35 वर्स के शेहनवाज को गोली मार के हत्या कर दी गई है ये पूरा मामला दिल्ली के सीलमपूर थाना इलाके में जहां पे कवारी मार्केट में शेहनवाज 35 वर्स का था जिसके सर पे गोली मार दिया गया और पीच मार्केट में उसकी हत्या कर दी गया उसके बाद इलाके में अफरात अफरी का महौल मच गया उसके बाद से लगातार पुलीस छानबीन में जुरी है लेकिन नंदरी सबसे बड़ा सवाल ये ख़रा हो रहा है कि आकिड दिल्ली में ऐसे कई वारदात देखे जा रहे हैं इससे पहले भी लगातार कई ऐसे वारदात देखे गए जिसमें सरयाम लोगों की हत्या कर दी जाती है तो कहीं पे चाकू मार के हत्या कर दिया जाता है लेकिन जब आज दिल्ली के शीलंपुर लाके से एक बड़ा वारदात सामने आया है जहां पे 35 वर्षे शहनवाज को बीट मारकेट में गोली मार के हत्या कर दी गए तो मामला और भी तूल पकड़ लिया है परिवार वालों ने मस्तान गैंग के आरोप लगाया है और जबरन वसूली का आरोप लगाया है कि मस्तान गैंग लगाता है कि इस तरह से वसूली करते हैं उसके पास पर एक वारदा से घटना को अंजाम दिया गया हालाएं कि जो शेहनवार भूमेले में अपना जूला लगाता था मसान जाएगी के तरफ के चुवशूली किया जाता था उसमें सेहनवार के पैसे नहीं जिसके वज़ेश तो बीच मारकेक में ज़र में गोली मारकेट की हत्या करती है सबसे बड़ा नंदनी सवाल यहां पर ये ख़दा हो रहा है जासी दिन तहारे जीच मार्केट में लोगों की बीच में किसी की हत्या हो जाती है और पुलिस फिर भी छान बिन करती है लेकिन ऐसे कई वार्दा दिल्ली में लगातार देखे जाता है चाहे हम बात करने दिल्ली की या फिर आटर दिल्ली की बात चले है ऐसे कई वार्दा दिल्ली में देखे गए हैं जहां पर लोगों की हत्या हो जाती है या पर कई ऐसे घटना भी सामने आता है और तो कही नंदनी सबसे बरास्वाल लौ एंड और पर ख़दा होता है सब्सक्राइब लॉइन ओर्डर से ख़रा किया जाता है हाला कि मस्तान जैंक चाहिए लिए बहुत धनिवाद आपका दीपक और खबरों में अभी के लिए बस इतना ही देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखती रहें भारस समच और अपनाएं आयूरवेदिक रूप मंत्रा इसमें है क्यूकंबर के फ्यॉर एक्स्ट्राक्स जो नैच्रिली चेहरे को बॉश्यराइज रखे ताकि पिंबल्स और डेट स्किन जैसी प्रॉब्लम से मिले रिलीफ रूप मंत्रा आयूरवेदिक फेस्वाश ये कोई कॉस्मेटिक नहीं आयूरवेदिक कोशधी है दोर बदल जाते हैं मगर आपकी पहचान नहीं जैसे सर्वकंब पिछले 35 सालों से पहचान है भरोसे की भारत के नंबर वन टॉप क्वालिटी डुमेस्टिक और इंडस्ट प्रॉब्लम से मिले रिलीव रूप मंत्रा आयूरवेदिक फेस्वाश ये कोई कॉस्मेटिक नहीं आयूरवेदिक कोशधी है जोडों का दर्ध भले ही परिशान करें पर नूरानी तेल का साथ है तो जिन्दगी क्या बात है धक्कन पर नैनी का मशूर और एक को ट्रेटम मन्त खाना में मैं सिर्फ रागवभोग आटे की रोटी खाता है और क्या चटपटा है राजिश मसाला क्या करें टेज मस्त सबर्दस्त राजिश रागवभोग चक्की आटा फ्रॉम मेकस आफ राजिश मसाले रूप मंत्रा आयूरवेदिक फेस्वाश इसमें है नौकर शाही और मंत्रियों की जुगलबंदी सियासी दाव पेच और गपशब इन सब के अंदर की बात देखिए विरेंद्र सिंग के साथ हर्शनिवार रविवार रात आट और साड़े नौ बजे पावर सेंटर में और सक्ष listeners अब जिन्दगी चलेगी नहीं तोडेगी नूरा मेंट दर्ग रिवारक क्रीम और तेल गोल्डी चाट मसाला गोल्डी मसाले जहां जाए रिष्टे बनाए गोल्डी मसाले नमश्का आप देखने हैं भारत समाचार और मैं हूँ आपके साथ श्वयता यादब भारत समाचार के खास प्रोग्राम नवरत्स पेशन अक्षत्र में आप सभी दर्शों का स्वागत है आज नवरात्री का पांच में दिन मा स्कंद माता की पूजा की जाती है जो की देवी दुर्गा का पांच मा स्वरूप हैं मा दुर्गा के पांच में स्वरूप को स्कंद कुमारियानी स्वामी कार्थिके की माता माना जाता है इसी की चलते उनका नाम स्कंद माता पड़ा मा इसकन्द माता की पूजन की अलग लग विदिया हैं, जिनको विस्तार से बताने के लिए हमारी सा स्टूडियों मौजूद है आचार राजी शुकला जी जो आज आपको बताएंगे कि नवरात्री के बाच में दिन मा इसकन्द माता की पूजा कैसे करें भारसम आचार के सबी बिग्डर शुकों को आचार राजी शुकला का प्रणाम या देवी सर्व भूतेशू सकंद माता रूपेन संसिता नमस्तस्याई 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 नमवनाभा इस प्रकार से जो वाइद एक डिम डिम घोश है और माता की आदी शक्ति पराअंबा की जो शक्तियां जो धर्ती पे प्रजुलित हो रही हैं यानि के हमको दिश्टी गूचर हो रही हैं वोही शक्तियां माता इसकंद माता की रूप में पाचवे दिन जरूर सभी के लिए प को गोद में विराजमान कार्तिके जी को विशेश रूप से गोद में विराजमान माता ममता माई मूर्ती के रूप में इनकी पूजा अर्चना बुद्धी विवेक को पराप्त करने के लिए होती है चोकि गोद में इसकंद माता यानि इनके कार्तिके और जिनको मरोगन भी बोला जाता है जिनकी सवारी मोर है मम्ता मई रूप की पूजन होता है सकंद माटा के शक्ति के रूप में यानि संतान के साथ माता ये जो गौरव है और ये जो कृपा है ये सबी चाहे सादक हूँ और चाहे आपके ग्रहस्त हों या किसी भी प्रकार से कोई भी अपना जो भी मनो कामना लेके पूजन करता है क्योंकि मा सिंग पे सवार है और साथ में साथ इनके साथ कमल भी है यानि माता इसकंद माता का नाम पारवती, उमा, गौरी, महेश्वरी ये सब है लेकिन इसी के साथ ही इसकंद मातेति, रूपेन, संसिता, नमस्तस, नमस्तस, से, नमस्तस, से, नमो नमा केले का आज बहुत अच्छा विधान होता है यानि केले का भोग माता को होता है केले का कहीं कहीं हलवा भी बनाय जा सकता है या केले को किसी भी रूप में माता को जरूर समर्पित किया जाता है प्राता काल इश्नान करने के बाद पीले वस्तर धारन करने का पांचवे दिन माता इसकंद माता की पूजन का विधान है और पूजा करने के लिए लाल पुष्प, धूप, गंद, फूल, बताशा, पान, सुपाडी, लौंग, इत्यादी ये सब आप लेके पूजन करें आप आरती भी करें और आप शंक भी बजाएं और मंत्रों का जाप भी करें तो माता की अगर हम संचेप में बताएं तो इसकंद माता यानि कारती के भगवान की माता और कारती के भगवान स्वेम में चुकि इतने उजस्वी, तेजस्वी, मंगल, देव से संबंदित और इ जबाब मैं आप से जाना चाहूंगी तो पहला सवाल यही रहेगा कि नवरातरियों माइसकंद माता की पूजन विदी क्या है और माता इसकंद माता में जैसे अगर आपके पास ओम एम हरीम क्लीम चामुंडाय विच्चे इस प्रकार से आप मंतर बोल सकते हैं इशनान और सुक्छ वस्त धारन करना पीले रंके वस्त धारन करना चौकी पे माइसकंद माता की तस्वीर को इस्थापित करना और गंगा जलसे शुद्धी काम शनमुख बोले जाते हैं जिनके छै मुख हैं इसकंद माता यानी की इसकंद यानी कार्त केजी के इसकंद माता को रोली और कुमकुम और विशेश रूप से लाल पुष्प आज चढ़ा जाते हैं गुड़हल भी चढ़ा सकते हैं आरती के बाद सभी लोगों को घर के लोगों को प्रचाद इत्यादी जरूर और ये आपकी एक प्रकार से पंचोप चार पूजा हो जाती है पंचोप चार मतलब पाँच जिसके अंग होते हैं आसन से लेके आरती तक और आप जिस प्रकार से भोग नैवेद इत्यादी चढ़ाते हैं और पंचामृत भी चढ़ा सकते हैं आप कलश की आपने जो पूजा की है उस कलश को भी उसे पूजा का संकल्प उस कलश से ही ले आज विशेश रूप से माता इसकंद माता के लिए करते हैं और माता को विशेश रूप से अगर बात की जाती है तो बुद्ध ग्रहें अगर कुंडली में ठीक नहीं हैं, सही नहीं हैं, बुद्ध ही बुद्धी देते हैं, बुद्ध ही शक्ति देते हैं, बुद्ध ही आप की कम्युनिकेशन से संबंदित एबिलिटीज यानि की आपकी जो जितनी छमताएं होती है कम्युनिकेशन की वो बुद्ध देव बुद्धी ग्यान सब देते हैं तो उस ग्रह को अगर हम ठीक करना चाहते हैं और इस प्रकार से माता इसकंद माता की हम जरूर पूज़न करें मा की आरती अब जैसे हम आरती बोलते हैं शब्द तो आरत हरन यानि कि अगर आपके ओपर कितनी भी दुविदाएं दुख कष्ट तकलीफ उत्यादी होती है तो आप आरती करते हैं तो उसका मतलब यह है कि आप माता से आप कहते हैं जिसको मनो कामना कहते हैं कि हमारे सारे कश्टों को आप दूर करो ये एक मानसिक पूजन होता है और मानसिक कूजन के साथ साथ कर्म कांड का भी एक हिस्सा होता है इसमें तुमाता सकंद माता का पिर आप लाल रंग से सम्मंदित पुष्प इतियादी और भोग और साथ के साथ आपको किस प्रकार से पीले वस्तरों से भी समंदित आज अगर वस्तर आप पहंते हैं तो रंगों का बड़ा महत्म होता है यानि गुरु ब्रहस्पति देव का रंग पीले से समंदित और बुद्ध देव से संबंदित आपके सारे ग्रहों के अनुकूल होने का आज पूजन करने के बाद जरूर आपको लाब परात होता है। तो विधी-विधान के साथ आप पूजन करें. आपको लाब। जैसा गुरुझी संतान प्राप्ति के लिए इसकंद माता के पूजन का विश्चिस महत रखता है, तो ऐसा क्यों मतलब होता है? बहुत ही अच्छा प्रशन है जैसे की इसकंद माता और माता माता का ही रूप मा यानि श्रिष्टी को जो स्रजन करे वो मा जो शक्ती का स्रजन करे वो मा जो कार्तिके की मा है यानि बलशाली संतान किसको नहीं चाहिए होती है कि हमारी संतान अच्छा नाम करे अच्छा बल ह प्राप्त हो, सिक्षा का बल हो और शारीरिक बल इत्यादी हो वो सारी चीजे हो तो इसके लिए संतान प्राप्ति के लिए माता इसकंद माता की विशेश पूजन होता है क्योंकि कार्थिके जैसी संतान गनेश जैसी संतान जिनकी हो वो निश्चित रूप से इस स्वरूप क पूजन करने से इस रूप का आज के दिन उपवास इत्यादी व्रत इत्यादी सइयम के साथ रखके और बताई गई विधी के हिसाब से पूजन करने से निश्चित रूप से ये देखा गया है कि अगर संतानोत पत्ती में किसी भी प्रकार का कष्ट होता है वो जरूर भक्ति पूर्वजवास सब्सकेया करें खर्ण उरिजी मातATHAN केले के हलवय का फोख लगाने को कहा जाता है केले का महत्व है उनके बोग में बहुत ही अच्छा प्रश्ण है केले का भोग देखिए दर्शकों को यह सब चोटी चोटी चीजें कहीं मिलती नहीं कहीं पता नहीं होती हैं केले से संबंद जो सीधा होता है उत्पत्ति विश्णुजी और इसके साथ साथ गुरू ब्रहस पति देव जूस का जिनका संतान स सुक्र से सीधा संबंद होता है और केला एक इस प्रकार का व्रक्ष होता है एक इस प्रकार का फल होता है जो जिसको कह सकते हैं एक तरह से कि आप इसके कई उप्योग कर सकते हैं उसके पत्ते से लेके उसको खाने से लेके या कई प्रकार से उसका उप्योग कर सकते हैं और विशेश रूप से विश्णुजी जो की पालन करता है उनको ज़रूर चड़ाया जाता है तो केले का उपयोग और केले का प्रभाव और केले का जो ब्रहस्पति देव से सीधा जुडाओ है सीधा संबंद है इनकी केले के व्रक्ष की पूजन करने से दरिद्रता दूर हो जाती है केले के व्रक्ष की पूजन करने से ब्रस्पति देव प्रसंदोते हैं संतान से संबंदित समस्याओं का अंत हो जाता है तो इसी लिए आज केले कभो माता इसकंद माता को चड़ाया जाता है ये बहुत अच्छा प्रश्ण आपने पूछा है दर्चक जरूर इस चीज़ को जानेंगे गुरु जी अब मा इसकंद माता का विशेश मंत्र बता दीजिए मा इसकंद माता के वैसे तो बहुत सारे मंत्र हैं विशेश रूप से हरीम कलीम सौमिने नमा यानि जो विशेश मंत्र आता है माता का हरीम कलीम स्वामिने नमा या अगर ये आपको बोलने में उच्छारण में किसी प्रकार की कोई तकलीफ है क्यों इसलिए बता रहा हूं क्यों इसलिए ज्यादातर बोलते बोलते सर्व विधित है आदत भी पड़ जाती है तो आसानी से बोला भी जा सकता है बीज मंतर का थोड़ा सा कलिश्ट होता है बोल पाना लेकिं फिर भी कोशिश करें रीम क्लीम स्वामिन्य नमा बहुत कठिन नहीं, इसको बोल के आप एक माला दो माला आप इसको जरूर करें आसन पे बैठके और ओम एम रीम क्लीम चामुन डाय विच्चे ये तो सर्व विदित मंतर है बहुत ही अच्छा, आज का शुब दिन वैसे तो पूरे नौरातर, आप नौरातर के पांचवे दिन सबसे पहले तो जैसा भताया गया है, आप सब लोग देख भी पा रहे होंगे, जो विदी है पूजन की वो जरूर करिये, घर में चौकी जरूर लगाईए, उसा परिवार आरती जरूर करिये, रंगांजल से शुद्धि करन, इतियादी जरूर करिये, हाँ, आज केले का और विशेश रूसे आज अगर गौषाला की सेवा आप करते हैं, गौव सेवा आज आप करते हैं, तो निश्शत रूसेवा से भी संतान के सारे सम्बंदित समस्याओं की कि आज आपको ये उपाय सम्रिध्धी सूचक भी होगा और पुन्यात्मक भी ये आपको विशेश उपाय बताया जा रहा है। तो ये आप कर सकते हैं जिससे आपके आने वाली अगर विवाह या संतान से संबंदित कोई बादा है वो भी दूर गुनी है। तो आज आपने जाना नवरात्री के पांच में दिन मासकंद माता की कैसे पूजा करें। जादी का किचिन में के जहां कोल्डी किचिन किंग मसाले 100% हो वहां। दोस्तों इन्हें लगता है स्टूडेंट्स डर कर चुप हो जाएंगे और यह मोर्चा तो निकल के रहेगा। यही पब्लिक की डिमांड है। पब्लिक की डिमांड यह मोर्चा नहीं है। पब्लिक की डिमांड है जबरदस्ट डिसकाउंट और धमाकेदार ओफर। इसलिए इंडिया का अपना शॉपिंग अप लाया है। इसमें है क्यूकंबर के प्यॉर एक्स्ट्राक्स जो नाच्रिली चहरे को मोश्चुराइज रखे। ताकि पिंबल्स और डेट स्कीन जैसी प्रॉब्लम से मिले रिलीफ। रूप मंत्रा आयूरविदिक फेस वाश। इसमें है क्यूकंबर के प्यॉर एक्स्ट्राक्स जो नाच्रिली चहरे को मोश्चुराइज रखे। ये कोई कॉस्मेटिक नहीं, आयूरविदिक कौशदी है। इस वक्त देश में आम चुनाओ हैं तो दूसी तरफ इस समय खेतों में कटाई भी चल रही है। आपने कुछ तज़्वीरे देखी होंगी हेमा मालनी से लेकरके और हाल फिलाल राहुल गांधी तक सब खेत में फसल काटने के लिए अपनी फोटो खिचवाते हुए नजर आए। लेकिन इस चुनाओी महाल में वोटों की फसल कौन काटेगा और किन मुद्दों पर वोट उनकी तरफ ट्रांसफर होगी ये देखना बेहद आयम होगा। हम इस वक्त गाज़बात के बयाना गाहों में मौझूद हैं और यहीं के किसानों से गाहँवालों से पूछेंगे कि आखिर चुनाओी महाल क्या है तो हम यहां पर चलते हैं और पूछते हैं कि आखिर चुनाओी महाल क्या है बताइए जी क्या चुनाओी महाल है जी किसे लेकिन उसके बाद दो-चार बार हम गए भी है लेकिन उनका तो मिलाइक नहीं यह तो लड़की मिग्रा नहीं और एक चवहान साथ वह मिल जावे जी वीके सिंग तो ही नहीं है अब घॉली-शर्मा के सोच में लगें अच्छा यहां भाजपा को तो पिछली बार जीता के वेट दिया तो आपकी कव काम ही नहीं करा उन्हें तो हम क्या करें बताओ और परदानमंतिरी जी ने एक बात बोला था कि पांच गाउं सांसद जी की गोद में होंगे हमारा तो एक बार में नम बना आया तो आप लोग बताओ कि क्या चल रहा है क्योंकि कि नौक्रियों से लेकर के बेरोजगारी का मुद्दा विफक्ष उठा रहा है बार बार क्या वाकई बेरोजगारी आप लोगो के लिए एक बड़ा मुद्दा होगी और इसको देध्यान में रखें तो रही है तो बहुत बड़ा मुद्दा हो गया कि कि जो कि 22-22 साल के बच अगनी वील का तो ऐसा चार साल की नोकरी कर दियो तो उसमें बच्चे सोस्कें चार साल करेंगे फिर उसके बाद घर आ जाएंगे तो इससे बड़े कहीं अपना कोई ओर काम देख लें कि चाटा क्या चला तुम किसे बोट देने कि फिर आगमा हुआ हम ता मायवती को अब तो कोई बात नहीं अब और भी लोगों से बात करेंगे वाईजया मोधी को देने की निए अजया क्यों दुनिया मोधी मोधी खरेगी तो पुलिस भाड़े खड़े कर दिया उन्हों ने चलान के लोग गाडियां दूसरा लाइकर ने जावा साड़ा तुरंचरान गर अब और से बाहर हम हैं जोगांहमु भाड़ जांगए हैं काहें का मोधी मोधी तेमारी सभार मेरे ुभाधी तुम्हारी सुरक्शा के लिए सेरह में चोटशार में जिक बनने बोड़ा हैं हैं मिठ के लिग एख जब गग करे lieur था city or शॉफ हरे वार process है कि अदीने के ज तुम नूं बताओ रोज चलां कहां से भरेंगे हम और और कोई बात भाइए खान पीन का कुछ समान अमान कुछ ऐसी कोई बात एक रड़ी तो भाइजी छान तली कड़ जाए उसमें जो दे रहा एक रड़ी या रासन अच्छा जी पास ही बात है जो रासन फासन मिल ला है व हिए यूँ दो तो कहरा है छान में निकल जाए तो तो मिली ने राए रासन अरे दो तो सबस्क रusedभ जाते रीओ मोंदि को जब दे रही यह यह दर्फ से मरता आए पहले से बनाया नहीं कियों देना चाहे पन० webpage करेहिए तरक्ते के निवे मुझा। कि सब्सक्राइब तो देंगे जिसे देंगे तो फिलाल सुच्चा ना अभी विचार करेंगा धे कि अच्छा के मामले में नौकरी के मामले में उम्मीद है कि बढ़िया नौकरी मिल जाएगी को बेरोजगारी का मुद्द तो है पर क्या करें मुश्किल है कि वो मिल जाएगा नौकरी वगेरा क्योंकि कॉम्पेटिशन बहुत है और जो वैकेंसी लिकड़ते हैं वो कमली करती है युवा के नाते दिमाग में क्या चलना है वह एक तरफ मोदी ये कह रहे हैं कि हमने बेरोजगारी दूर की जो ज़िए दिए दूसी तरफ जो और पार्टियां वो ये कह रहे हैं कि बेरोजगारी बढ़ी है हम उस मुद्दे करें पर करें गये करें ये देख़ो बेरोजगारी तो है वेरोजगारी जल्दी से खतम भीने युवा महनत चाह्ता है तो इसलिए कि महनत करता है ट्युक्त में खये आई हो जारेindi कम लिखती है और यो यूवा जब पास आउट होते में जादे उसमोफ मन एहां यह अलिन सारी कर दे रहा है, तो मोदी कोई बोट देगे हम अब तो और भी बोल्ले तुम्हारे घर परिवार के हम ना देने के एंडिक रहा है कुछ देता है निए यह जब साभ दे रहा है और क्या करा अपने अफने आपी भर ले वे हैं अच्छा तौर लगा देवा अफनी अपने आ बाहुल गांदी हैं इस मुद्द्य को भी बहुत बात कहरें कि युवा तैयारी कर रहा पैसा खर्च करता सब कुछ करता और मालू पड़ता है कि पेपर देके आया तो पेपर ही कैंसल है अब यह समय लो कि जो एक आई टी एफ वेकंस आई टी उपी पुलिस की उसमें दो और जब पैसा तो क्या जो गया फोर्म काई घट्टा और सरकार अपना उसमा लगा देक इए लेक्शन में यू आपने खुस हो गया कि हमा वेकंसी में की वेकंसी पेपर लिख हो गया अब पता नई पेपर हो यह नहीं आगा आप नोटिस तो आगया केर सब्सक्क्राइनी के सा सत्ता के गल्यारों की हल्चल डी-म से लेकर सी-म तक की खबरे नोकर शाही और मंत्रियों की जुगलपंदी सियासी दाव बेच और गपशब इन सब के अंदर की बाद देखिए विरेंद्र सिंग के साथ हर शरीवार, रविवार, रात, आट और साड़े नौ बजे पावर सेंटर में सत्ता के गल्यारों की हलचल डी-म से लेकर सी-म तक की खबरे नोकर शाही और मंत्रियों की जुगलपंदी सियासी दाव पेच और कपशब इन सब के अंदर की बाद देखिए विरेंद्र सिंग के साथ हर शरीवार, रविवार, रात, आट और साड़े नौ बजे पावर सेंटर में राहूला, लाहूला, बाबा के मंदिर बनाएंगे ती थी नहीं बताएंगे, उड़ाते दे न मझात, आट मैंध, व्यात। कि मैंने बहुत मजाक्षान क्या है 14 से 19 19 में मोदी जी ने आपको प्रदान मंत्री बनाया पांची साल में कोट का जज्मेंट भी आ गया अयोध्या में भूमी पुजन भी हो गया और 22 जन्वरी को रामलल्ला का प्राण प्रतिष्टा भी हो गया कांग्रेश की बश्शों बश्च सरकार अहीं पिल्द में लेकिन जब मोदी नहान मंत्री बने तब कुणायल सीम जीको पन्मपुरुसकार गया करना यस कार्टी से बggakर्ष और बशन वर्ष जर ने कि पार्टी से समर्थन लिया, भी अकिन पालए तुरुसकार लिया मोदी ने,ולकि ओके नरेत्मोदी ने कहा कि उस्फब का साथ चाहते हैं, उस्ब का सम्मान चाहते हैं, सब का मिकास चाहते हैं, पायनाड गहते लोगों को रंग बदलते देखते हैं यह सब एक ही थैले के चट्टे बढ़ते हैं कोई अलग नहीं है इमोटों के सबागर हैं चुनाओ के समय दिखेंगे बाकी संकट के समय सब गायब हो जाएंगे पहले माफिया सिर चड़ करके बोलते थे चोड़े-चोड़ी बात को लें दंगा होता था है आज देख रहे हैं कि दंगा पर दोलवाद लटका दिया जाता उनको लटब करते हैं तो तुरंद तो हो यहीं नहीं और याद रखना हुर्मान जी जब संजीविनी बूटी ढोड़ने के लिए गए थे तो काल ने भी भी राम नाम का जब करना था पेले परव05 और को ही आता था और खास्तोर कर प्रशासन भी उनका साथ देता था अब कर्फ्यू नहीं अब तो धूम धड़ा के साथ कावड यात्रा निकल पड़ती है कोई रोक तोक नहीं है यह लोग जाती के नाम पर आज लड़ाने बढ़ाने का काम कर रहे है रामेंड की चौपाई के माध्यम से पहकाने का काम कर रहे है ये तो फिर से त्रेता युक्ति यात करा रहे है जैसे काल ने मी चुपाई दौधार चुनाव प्रिचार अभियान पर सियम योगी बिश्ण और हलद्वानी और बरेली में करेंगे चुनावे हुंकार प्रत्याशों के समर्थन में जनसभा को संबोधित करेंगे दूसरी जेल शिफ्ट के जारह रहें विधाय का बस अंसारी गाजय पुर्चुलाज चेल से कास गंचुलाज चेल को रवानः सुप्रीम कोर्टे दी थी तीन शिरो के अंतरियम शमानत दिली में जुलास अंचालक शेहनवाज को सचाकर गोली मारी गई हफ़ता वसूली के खिल में बदमाशों ने वारदात को दिया है अंजाम परिशनों का मस्तान गैंक पर आरोप है गोली लगने से एक की मौत हो गई है प्रिधान के हलत गंभीर बताई जा रही है आज चैत्र नवराद परवका पाश्वादन आज इसकंद माता की होती है पूजा देवी मंदिरों में माता का क्या गया खाश्रिंगार देवी पीठों में श्रद्धालों का लगा है ताता आप देख रहे हैं भारत का सर्वश्रेष्ट न्यूज चैनल भारत समाचार नमश्कार आप देख रहे हैं भारत समाचार और मैं हूँ आपके साथ नंदिनी आदो वक्त हो गया है खबरों का रुकल इतने हैं खबर की और खबर लखनाओ से है जहाँ पर प्याएंसी और एरीच कमपनी के अपसरों के शर्मनाग कर्टूस सामने आई है हाइडरा मशीन से दबने पैर कटने से मैनेजर की मौध हो गई है हासा लगे इसलिए सडक किनारे मैनेजर का शव भी फेका गया लखनाओ कानपूर एक्सप्रेस वे का नर्माड करवा रही है कमपनी उन्डाव के सोहरामव इलाके के हाइवे किनारे शव मिला है तीन अप्रेल को देश्ट्राम की मौध हुई कमपनी ने इस खटना को छिपाया और कमपनी ने परिवार से कहा कि देश्ट्राम काम पर लोटे ही नहीं मोबाइल पैसे और कागशाद भी कमपनी ने उसे चिकाने लगा दिया दोनों कमपनियों के मालिक समित 5 पर हत्या काग मोकतमा दर्ज हुआ है बंतरा में मौत हुई उन नाव के सोहरा मौँ में शौफेग दिया तो बड़ी खबर लगना उसे है जहाँ पर शर्मनाक कर्टूर साम जाए है पेएंसी और एरीज कमपनी के अपसरों की बताया चराए कि हाइडरा मशीन से दबने और पैर कटने से मैनेजर की मौत हो गई है जिसे घटना बताया गया हाल सा लगे इसलिए सरक किनारे मैनेजर का शौफेग दिया गया तो यह लगनाव से बड़ी खबर सामने आ रही है लगनाव कान को एक्सप्रेस वे निर्मार करा रही है कमपनी जुसकी शर्मनाक कर्टूर सामने आई है उन्डाव के सोहरा मोव इलाके हाईवे किनारे उसका शौफ मिला है तीन अप्रेल को देश्राम की मौत हुई थी और कमपनी ने इसे घटना बताया और आप कबर्दिवारिया से हैं जहां पर वाहन चेकिंग के दोरान खनन अधिकारी ने ट्रक को रोग गिया खने ट्रक में अरियांतरी कार टकरा गई दो की मौत हुगई है एक की गंभीर खालत बताईश्वारी जुसे अस्पतार ने भठती कराया है वही नाराज ग्रामिनों ने खनन अधिकारी को डोड़ाया है घंटों मुख्य मार्ग जाम कर दिया गया ग्रामिनों ने जम कर हंगामा किया काफी देर बाद मौके पर पहुंशी मदनपूर के पुलिस मदनपूर थानाश्यत के टड़वा गाम के पास का ये पूरा मामला बताया जा रहा है जानकारी के साथ सवादाता मनीश हमारे साथ जूड़ गया मनीश क्या कुछ अपडेट है इस पूरे मामले को लेकर देखे मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये देराती घटना है जहां पर देवरिया के खना नंधिकारी जो है को बाहन चेकिंग कर रहे थे जान बचाई लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि घंटो जाम लगा रहा है जाम लगा रहा है लेकिन महस्पूस दूरी पर जो मदनपूर की पुलिस से वहां मोके पर नहीं पहुंची और ग्रामेडों ने जम के हंगामा काटा जब वहां पर सियो रुदरपूर पहुंचे तब जाकर मामला सांत हुआ फूल में आकर वहां पर जो है इसमें महाल सांती बने है जी दिमाम शानकारी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका और अब खबर अमेठी से जोंप सड़क हासे में प्रता पुत्र के दर्दुनाक मौत हो गई अग्जात वाहां ने बाइक सवार को टक्कर मार दी वही सूचना पर पहुंचे पुलिस ने शौप को कबजे में अग्जात वाहां ने बाइक सवार को टक्कर मार दी जिसमें प्रता पुत्र की दर्दुनाक मौत हो गई है का पुत्र कि दर्या हो टक murder झाल झाल और आप खबर लग नव से चाहाँ पर मुख्यमंस्री योग्री का उत्राखन दौरा है आज आपको बता दे कि यूपी के दो सीलों में आज वो जनसभा को संबोधित भी करेंगे वहीं देखें बताया चाहाँ कि 12 बचकर 25 मिनट पर गावडी मैदान विश्णोर में वो जनसभा को संबोधित करेंगे इसके बाद उत्राखन के हलदवानी शिले में भी वो जनसभा को संबोधित करेंगे और वहीं देखें दो पहर के दो वज़े एमबी कॉलिश में जनसभा को वो संबोधित करेंगे मुख्यमंत्री यूग की आदतनाथ लगातार जनसभा को संबोधित कर रहे हैं दो हजार चौबिस लोकसभा चुनाब को लेकर वो जनता के बीश में जा रहे हैं अपने प्रत्याश्चियों के लिए जनता से वोट की अपील कर रहे हैं और आज भी देखें पतायशा रहा है कि उत्राखन के दोरे पर रहेंगे वो आज और देखें वहीं यूपी के दोशिलों में भी आज जनसभा को संबोधित करेंगे मुख्यमंत्री योग की आदतनाथ तो दोपहर के दोबचे एमबी कॉलिश में जनसभा को संबोधित करेंगे सीम इसके बाद शाम के मतायशा रह तीन बच कर 40 मिनट राम लिला मैदान बरेली में भी वो जनसभा को संबोधित करेंगे पहले चुरण मतदान के लिए अब मातर शेश सिंद रहे गए हैं ऐसे में देखा चौराय की तवाम बाठिया अपने अपनी तैयारियों में लगी हुई हैं हमलागातार देख रहे हैं मुख्यमंस्री यूग की आदत नात दो हजा चौबिस लोग सबाद चुनाव को लेकर जनता के बीश में जा रहे हैं और देखे आज कहा चौराय की वो उत्राखन के दोरे पर रहेंगे और वहीं यूपी के दो जिलों में भी आज वो जनसभा को संबोधित करेंगे तो उत्राखन के हलदवाली जिले में भी मुख्यमंस्री यूग की आदत नात आज जनसभा को संबोधित करेंगे वो उत्राखन के दौरे पर रहेंगे और हल्द्वानी जिले में जनसभा को संबोधित करेंगे करेंगे जनसभा को संबोधित करेंगे कि इसमें जनसभा को संबोधित करेंगे है को मुख्यमंत्री यूगी आदित्यनाथ कि आज जनसभा लोग सबाव फिली भीथ के पृतियासी जनसभा के लिए वह बढ़ी विधान सबाम उनकी पास जाकर जतिन परशाद को वोट करने के लिए के लिए पेलिवीत लोग सभा के प्रतियाश जतिन परशाद को जिताना नात का सवाल यह काटे का चुनाओ है कल अखले शियादा उने भी पेलिवीत के पूरण पूर में जनसभाद की थी जो समर्थक है बगवसन गंगवा जो प्रत्याशी है उनके समर्थन में सभाद की थी उसके बाद मुख्य मंतरी आज जतिल प्रसाद को लेकर जनसभाद करने वाले उसे को दिन पहले भी करने की अपीश दर्क जी बिलकुल देखें जिस तरीके से आपने बताया कि समाजवादी पार्टी के राश्चर धक्ष अकले श्यादा ने भी कल पेलिवीत में जाकर और कहीं न कहीं सरकार पर जमकर हमला भी बोला उसी को लेकर देखिए आज भारते चुंता पार्टी के दर्ब से तवाम तयारिया भी की जा रही है और मुख्यमंत्री योग्किया अधितनाद भी आज एक बार फिर से जनसबा को समोधित करने जा रहे हैं मुख्यमंत्री की जनसबा के बात से लगता है कि माहौल बतलेगा वहां जो काम किये गये हैं नगरपाली का चेर्में रश्मी जैसवाल है जो बहेडी नगरपाली का किया है वो लगातार जन्सभा कराने में मैंनेजमेंट करने में लगी हुई है और उनका पूरा उनसे जब बात करनी कोशिश की गई तो कहा गया कि आज लगबग 10 से 12 हजार लोगों की भिल जुटेगी जिसको मुख्यमंति संबोदित करेंगे और उसके बास से एकदम से महौल बत लेगा और जो पिलीवीद के समीकर्ण है जो वारती जन्ता पार्टी के पक्ष में रहे हैं उसी को पैटरन पे ये जतिल प्रसाद जो मौजिता प्रतियाशिया यूपी कैमिनेट में लोग रिम हमारे सायोगी हमारे साथ जुड़ गया है बस जो और में क्या कुछ सैयारियाद देखने को मिल रहे हैं रोई देखे मुख्यमंतिर यूगी आदितनाथ आज वहां पर पहुंचेंगे विजेपी से जिन्हों ने लोग सभा में विजेपी ने टिकर दिया है इसको ले कर जो है मुरादा बाद की एक विधान सभा जो है बड़ा पुर पड़ती है बड़ा पुर्के जो है अपजलगर छेट के आलम बाग में आज फुकमंतिली योगी आदितनाथ करीब ग्यारा को जो है सीम जो है सम्मोधित करेंगे और साथ ही साथ जैसे की चुनाओ को रेकर महोल एकदम एक तरीके से बना हुआ है तो जनता को साफ इस पर से जो सरकारी योजनाए हैं सहीद जो अन्य योजनाए चल लही हैं उनको लेकर उनसे बातचीद करेंगे वहीं अगर हम बात करे पुलिस फोर्ट के साथ साथ आंट फोर्स को भी मौके पर लगाया बकाईदा बेरिकेटिंग पे लोगों की चेकिंग की जा रही है इसके बाद ही किसी को अंदर जाने दिया जाएगा जी तमाम शौनकारी के आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद है और अब खबरों में आगे बढ़ते हैं सपाथ धक्ष अखलेई श्यादव का ताबरतोर चुनावी दौरा है आपको बता दे कि आज पश्मी यूपी में दुआज़ार चुनाव प्रचार करेंगे वो और मुझाफर नगर में जनसभा को संबोधित करेंगे बिश्णौर के नहे टौर में भी वो चुनावी हुंकार भरेंगे नगीना लोकसभा से गड़बंदन प्रत्याशी के लिए वो आज जनसभा को संबोधित करेंगे मनोश कुमार के लिए जनता से वोट की अपील करेंगे वो तो समाजवादी पार्टी के रास्ट्य धक्ष अखलेश यादव अब जनता के बीच में जा रहें कल से उन्होंने शुरुआत कर दिया है और देखे आज गहाँ ज़रा की लगतार उनकी ताबर तोड रह लिया है वो जनता को सम्भोधित करेंगे तो चुनावी दोरा है आज पश्मी यूपी में चुनावी हुंकार भरेंगे समाजवादी पार्टी के रास्ट्य धक्ष अखलेश यादव के अपील करेंगे समाजवादी पार्टी के रास्ट्य धक्ष अखलेश यादव आसे पश्मी यूपी के दौरे पर रहेंगे बढ़ाय शाराय की 2024 लोगसभा चुनाव को लेकर सपा के राश्य अधर्ष अखिलेश यादव जनता को संबोधित करेंगे नगीना लोगसभा से गडबंधन प्रत्याशी के लिए वो जनसभा को संबोधित करेंगे मनोश कुमार के लिए जनता से वोट करने की अपील करेंगे आज सपा के राश्य अधर्ष अखिलेश यादव जनता को संबोधित करेंगे आज अखिलेश यादव बिजनौर से नहाट और में भी चुनावी हुंकार भरेंगे और नगीना लोकसभा से गडबन्धन रट्जाशी के लिए भी वो आज जनसभा को संबोधित करेंगे मनोश कुमार के लिए जनता से खाचवारा की वो आज वोट की अपील करेंगे 2024 लोकसभास चुनाव की बात की जाये तो तमाम तयारियां की जारिये सभी पार्टियों में और देखे लगातार अब कहा जा रहा है कि सवाजवादी पार्टिय के राश्ट्रे अध्यक्ष अकलेश यादव भी चुनावी हुंकार भरने जा रहे हैं पिली भी से उन्होंने शुरुवात की और आज पश्मी यूपी के दौरे पर हैं कई चुनावी जनसभाग को वो आज संबोधत करेंगे और जानकारी के साथ मुझफर नगर से हमारे सायोगी जुड़ गया है और बेश्णौर से भी हमारे सायोगी मारे साथ जुड़ गया है क्या कुछ सैयारिया देखने को मिल रहे हैं बेश्णौर में देखे लगातार वहां पर चुनावी प्रच्वार प्रसाथ चल रहे हैं जी मैं समाजवादी पाल्टी के अखलेस यादो जो है बिजनौर के जो बिजनौर सुरक्षिस सीट है साती साथ नगीना जो बिजनौर समान सीट और नगीना सुरक्षिस सीट के जो प्रक्षासी है लगीना सुरक्ति सीट से जो है मनोज कुमार प्रत्यासी है और विजनोट सीट से जो है दीपक सैनी प्रत्यासी है दीपक सैनी को लेकर जो है आज रास्तिय जग समाज़ादी पाल्टी के अगलेश मीरापूर पहुचेंगे लगबग बारा बजे के आसपास जो है वो हेलिकॉप्टर से मीरापुर पहुचेंगे जहां पर वो जनता को संबोधित करेंगे साथ ही साथ करीब बारा बच के पैसालिस से वो जो है मीरापुर से वहाँ हेलिकॉप्टर से उड़ेंगे और करीब एक बचकर दस मिनट पर वो जो है नहटावर पहुचेंगे जहां पे मनोज कुमार के लिए जनता से ओड की अभील करेंगे पुल मिला कर अगर हम बात करें तो राश्टी अध्यक अगलेस यादो आज बिजनवर के दोनों लोग सबस्टीटों पर दोड़ा करेंगे और जनता से सीधे बातचीत करेंगे कहीं न कहीं ये देखने को मिला है कि आपकी बार जहां स्टापा और कॉंग्रेस का इंडिया गड़ बंदन है तो वहीं इस एलेक्शन को लेकर अब अरश्टी अध्यक समाजवादी पाल्टी के अगलेस यादो लगातार दोरों पे नजर आ रहे हैं वहीं इस दोरे को लेकर जन सभा को लेकर प्रसासन के दोवरा सभी तेयारियां पूडी कर ली गई है बैरहाल बारा बजे के आज पास जो है सबते पहले वो मुझफर नगर के बिधान सभा मीरापुर में विदनो लोग सभा के दीपक सैनी के लिए पहुंचेंगे और वहाँ से जनता से ओटो की अपील करेंगे वहीं करीब लगबग एक बचकर दस मिनट पर वो नहटा और पहुंचेंगे जहां पर मनोज कुमार जो की नगीना सुरप्षिक सीट से समाजवादी पाल्टी के प्रत्यासी है उनके लिए भी जनता से अपील करेंगे अगर बात की जाए अजस्तानी लोगों का क्या कुछ वहाँ पर कह रहा है देखे सियासी समीकरण क्या कुछ बैठ रहा है वहाँ पर पिरकुल मैं आपको बता दू कहीं न कहीं जो है उन्निस को यहाँ पर फर्ट फेस में जैसे बिदनाव लोग सावा में फर्ट फेस में चुनाओ है इसको लेकर इस समय पूरा चुनावी माहूल है जहां पर हर दर्ल के जो नेता है वो आ रहे हैं लगातार दौरा कर रहे है एक दिन में दो-दो रहल पार्टियों के अलग लेताओं का दौरा है वहीं पर कहीं न कहीं इंडिया गड़ बंदन जो है कि जो राश्टिय अध्यक्ष समाजवादी अखलेस व्यादो आज पहुचेंगे और पहुचना के दौरान कहीं न कहीं जनता के बीच में कुछ ऐस इसको सुनने के लिए व्याकूल भी थी तो इसको लेकर कहीं न कहीं चुनाओं में बहुत बड़ा प्रभाव पड़ेगा और जो जनता है वो इंतजार भी कर रही थी समाजवादी पालिटी के राश्टिय अध्यक्ष आए और उनसे कुछ कहें तो बैरहाल ये तो उन्निस जी बिलकुल अकर स्यासी मुद्दों की हम बात करें तो कहीं न कहीं जो है धरम की राजनीजती हर बार पस्मित्तर पदेश में बड़ चड़कर जो है सामने आई है वहीं पर सड़क बिजली पानी एक ऐसा मुद्दा है कि इसको लेकर जनता हमेशा से सवाल खड़ा करती र रही है बरहाल को मिलाकर जनता को लुभाने के लिए अब अकलेश यहां के किस तरह की बाते करते हैं यह तो भासर के बादी पता चलेगा लेकिन बरहाल जनता जो है अकलेश को सुनने के लिए काफी समय से जो है इंतजार कर रही थी जो वह इंतजार आज जनता का पुला हो कर रहे हैं लेकिन अब तक समाजवादी पार्टी पश्मितर परदेश में चुनावी परचार नहीं कर रही थी लेकिन आज पश्मितर परदेश के कई जनपदों के दोरे पर जो सपा सुप्रीमों हैं अकलेश यादावपूर मुख्यमंत्री वो रहेंगे पहले वो मेरट कि मीरापूर है वहाँ एक विशाल जनसभा को संबोधित करेंगे ये मीरापूर छेत्र वैसे तो विजनोर लोकसवाच में आता है जहां वो अपने समाजवादी पार्टी के परतियासी और विदायक दीपक सहनी के लिए अपने समर्तपों वह जनसभा से वहां के मदबाता करेंगे कि 2024 के इस लोकसवा चुनाओ में समाजवादी पार्टी को विजनोर लोकसवा से जिताया जाए लेकिन इसी के साथ साथ अगर पिछले रिकोर्ड की हम बात करें तो बस्पा कही न कहीं विजनोर शिफ पर मजबूत दिखाई देती थी लेकिन इस बार समाजवादी पार्टी और जो बीजेपी है उसी के बीच तक्कर दिखाई दे रही है जबकि दूसरी और हम बात करें तो यहां से बिजन्दर सिंग बस्पा के परतियासी है वो भी मजबूती से चुनाओ लड़ते हुए दिखाई दे रहे हैं तो सभी तैयारिया जो अकलेश यादव के है वो सभी पूरी कर लिया है और तक्रिवन एक बज़ कर तीस मिनट पर अकलेश यादव मीरापूर पहुँचेंगे जहां हैली पैड को उतरने के बाद उनका जो सफा कारे करता है वो सुवाधत करेंगे और उसके बाद वो एक विसाल जनसभा को संबोधित करेंगे जी त लकिन लखनों वालों के इसने के चलते उन्होंने चुनाव प्रचार की कमान अपनी बेटे नीरस सिंग को सौब दी है और नीरस सिंग सुबह से लेकर शाम तक चुनाव प्रचार में जुटके हैं इसी को लेकर एक पुरा दिन सुबह से लेकर शाम तक भारत समचार की पू समय हम भाजपा नेता नीरा सिंग के आवाज पर मौजूद है सभी को पता है नीरा सिंग राजनाज सिंग के फुत्र है और नीरा सिंग की दिन चरिया कैसे रहती हम आपको दिखाते हैं नीरा सिंग जब उठते हैं तो सबसे पहले अपने शरीर को स्वस्त रखने के लिए वो बाहर मॉनिंग वॉक पर जाते हैं और उसके बाद आप देख रहे हैं कि अपने घर में इन्होंने एक खुबसूरत सा मंदिर बनाया हुआ है नीरा जी मैंने देखा कि जो दिन्चरिया की आपकी शुरुआत है सबसे पहले तो आप अपने शरीर को भी फिट रखते हैं क्या रहती है दिन्चरिया की शुरुआत सुबह का दिन्चरया तो यह होता है कि सबसे पहले उठकर नेतिक जो कर्म है उसको करते हुए फिर इसके बाद हम लोग सारे श्रम के लिए निकल जाते हैं कहीं न कहीं वाक के लिए या फिर किसी खेल में मैं बैडमिंटन भी खेलता हूँ तो कई बार वह भी सुबह का दिन् के साथ नाश्टे की टेबल पर बैठेंगे और देखेंगे नाश्टे में ये कौन सा प्रोटीन लेते हैं जो दिन भर ये लगे रहते हैं तो अब आपको लेकर चलते हैं नीरा सिंग जहां पर अपना नाश्टे की शुरुवात कर चुके हैं किस तरीके का नाश्टा होता है और आप यह देखिए सामने नीरा सिंग बैटे हैं यह बताईए कभी कभी टेबल पर होता है कि कुछ राजनीती जब डिसकस होती हो तो आप कहती हो नीरा सिंगो ऐसा है यह सा बाहर यहां पर सिर्प नाश्टा करो होता है कभी कुछ ऐसा नहीं ऐसा मोस्टली मैं बताऊं तो नहीं होता है कि जब आप खाने के टेबल पे हो तो सिर्फ खाना खाएं, यह फैमिली टाइम है, तो बस इसमें फैमिली की बाते होती है, कुछ बच्चों की बाते होती है, स्कूल की बाते होती है अब नाष्टे की टेबल से जनता के बीच में हम आपको लेकर चलेंगे नेरा सिंग इस समय अपने घर में ही लोगों के लिए बनाए हुए जनता दर्शन के एक आफिस में मौजूद है जहां पर आप देखिए तमाम लोग आते हैं यहां पर अपनी अपनी फरियात को बताना उनसे अपनी समस्याओं को बताना तमाम कारे करता है यहां पर इनको कैसे मैनेज करते हैं कैसे इनकी जो समस्याओं है उनको दूर करते हैं यह मेरा परिवार है और यह सभी लोग मिलकर हम लोग सुबह से शाम त साथ इनकी गाड़ी का जो सफर है वो हम लोग तैय करें को कभी यहां की समस्या है जब आप लोगों के बीश में अगर पहुंचते हैं तो क्या उनको आप अपने मतलब राजना सिंग जी से भी डिसकस करते हैं या वो आप से पूस्ते हो कि नीरच क्या चल रहा है लखनों में उनकी चिंता रहती है दिन में कम से कम एक बार हमारी जरूर रेस अंदर में चर्चा हो जाती है कि वहाँ पर क्या चल रहा है सारे कारें की प्रगती किस प्रकार से है जनता जानती है कि किस प्रकार से इस उत्तर प्रदेश को माफियाओं के और्गनाइजड क्राइम के लिए जाना जाता था आज माने योगी जी के शाशनकाल में जो भै आम जन्मानस के आँखों में दिखाई देता था आज माफियाओं के आँखों में दिखाई दे रहा है लगातार नीरा सिंग जुड़े हुएं अब हम लोग पहुंचे हैं यहाँ पर लालजी टंडन की प्रतिमा पर माले अरपन होगा और इसके बाद तमान तरीके की संगठन की बैठकों में नीरा सिंग हिस्सा लेंगे इस समय हम हजरत गंश में मौजूद हैं और नीरा सिंग यहाँ पर पहुंचे हैं लालजी टंडन की प्रतिमा पर माले अरपन करने के लिए लोकसभा संचालन समिती की बैठक में नीरा सिंग यहाँ पर पहुंचे हैं नीरा जी यहाँ पर क्या एक रणनीती रही काफी देर बैठक भी रही हमने कारकरताओं को बताया कि किस प्रकार से हमारे प्रधान मंतरी ने पिछड़े वर के लिए तमाम योजनाए चलाने का काम किया है मैंने देखा कि तमाम लोगों ने राजना सिंग को लेकर तमाम तरीके की बाते करें सभी लोग देखिए मानिरादना सिंग जी को अपना अभिभावक के रूप में देखते हैं लखनव में और उन्होंने जो कार कियें लखनव में शायद एक अभिभावक ही अपनी परिवार के लिए करता है तभी हम एक नारा दे रहे हैं लखनव बोले इस बार पांच लाग पार लखनव से वीडियो जनरलिश कुमार सौरब के साथ संदीर खेर भारस समचार रूप मंत्रा आयुर्वेदिक फेस वाश इसमें है क्यूकांबर के प्यॉर एक्स्ट्रैक्स जो नाच्रिली चेहरे को मौश्यराइज रखे ये कोई कॉस्मेटिक नहीं आयुर्वेदिक आशिदी है और बदल जाते हैं मगर आपकी पहचान नहीं जैसे सर्वकांब पिछले 35 सालों से पहचान है भरोसे की भारत के नंबर वन टॉप क्वालिटी डुमेस्टिक और इंडस्ट्रिल प्राड़क्स की सर्वकांब रखे सब कंट्रोल में अपनाएं आयुर्वेदिक रूप मंत्रा इसमें है क्यूकंबर के प्यॉर एक्स्ट्राक्स जो नाच्रिली चेहरे को बॉश्चुराइज रखे ताकि पिंबल्स और डेट स्किन जैसी प्रब्लम से मिले रिलीफ प्रूप मंत्रा आयुर्वेदिक फेस्वाश ये कोई कॉस्मेटिक नहीं आयुर्वेदिक कॉषदी है इंडिया का सबसे बड़ा एलेक्ट्रोनिक सेल शुरू हो चुका है इससे बड़ा सेल शायद नहीं मिलेगा टीवी, लापटॉप, मॉबाइल, फ्रिज, वाशिं मश प्रूप मंत्रा आयुर्वेदिक फेस्वाश इसमें है क्यूकांबर के प्यॉर एक्स्ट्राक्स जो नाच्रिली चेहरे को मॉश्यराइज रखे ये कोई कॉस्मेटिक नहीं आयुर्वेदिक कॉषदी है मैंपुरी मलोक सबा चुनाओ से पहले खुरावली पुलिस ने हर्याणा स्ट्रेट के शराब बनामत की पुलिस ने चुनाओ वित्रंग के रिए लाइगी ग्रेजी शराब के बड़ी खेप पकड़ी है अनुमाने तकीमत करीब बारा लाख रुपए पुलिस ने अवैद शराब के साथ दो लोगों को मिरफ़तार किया मानदा में ढाई वर्षी मासूम बच्ची की नाले में डूबने से हुई मौत दो गंटे से रापता थी बच्ची नाले से निकालने के बाद परिशन बच्ची को ले गया अस्पताल अस्पताल में डॉक्टर्स ने बच्ची को मत्भोशित किया राय बरेली में हुआ दर्दनाग सड़क हालचा तेजपतार डीजियम बचार में आमें सामें जोरता टकर हालचे में कार में सवार एक मट एक की मौके पर मौत वहीं पर तीन लोग कंपी रुफ़त है ग्रेटर नोड़ा में एक्सिस वेपर स्टंट करते हुए नजराय दो युवक, पेज अफतार गाडी की खिर्कियों पर पैट कर किया स्टंट वाइरल वीडियो में जान जोखिं में डालकर एक्सिस वेपर पेज अफतार गाडी से स्टंट किया गुरगपुर में सिर्फिरे युवक की कर्तूद चिकज़क के घर में गुसकर चाको से तावर तोड़ हमला हमले में बुज़र गुमहिला उसका पोत्र गायल पुले समलावर की गिरफ्तारी और घट्ना की कारणों की जोईट में चिटी शामली में ब्यस्टी परत्याशी की सबा में वोटरों का धमकाने का वीडियो बारल के राणा लोगसवा से बसभा परत्याशी श्रीपाल डाडा के सामने एक दबंग ने दलित बोटरों को धमकाया भरी चौपाल पर गाली देते हुए वोट ना करने पर देख लेने की धनकि कानपुर में लोकसवा के चुनाओं के बाइज एक महीने बचे है और इसी बीच वैश्च समाज के लोगों ने आरोप लगाया उनके वैश्च समाज के लोगों की संख्या को खटा कर आयोप को भीजा है या आरोप प्रेस क्लब में एक प्रेस वारता के दौरान लखाया क्या बची में यूपी में कर अखिलेश यादव की चुनावी जनसवा मुझफ़र नगर के मीरापुर में अखिलेश यादव की सभास समाजवादी पार्टी के नेता कारकम की तैयारी में जिटे पोलिस ने सुरक्षा को लेकर स्तलक किया रुक्षर दौाधार चुनाव प्रचार अभियान पर सियम योगी बिजनओर हल्दवानी और बरेली में भरेंगे चुनावी हुंकार प्रत्याशियों के समर्थर में जनसवा को सम्बोधित करेंगे तावर्टोर चुनावी दौरे पर सपाध्यक्ष अखलेश यादव आज पश्यमी यूपी में भरेंगे चुनावी हुंकार मुजफर नगर और बिजनओर में जनसवा को सम्बोधित करेंगे दिली में जूला संचालक शेहनबाच को सटा कर मारी गई गोली हपता वसूली के खेल में बदमाशों ने वारदात को च्रिया है अंजाम पैशनों का मस्तान गैंग पर आरू गोलीों की तरतराहर से देली रास्थानी लखनों पूर बलाक प्रमुख प्रिधान और सहयोगी पर तावर तोड़ गोलिया बरसाई गई गोली लगने से एक व्यक्त की मौत प्रिधान के हालत गंबेर आज चैत्र नवरात्र परव का पांशवा दिन आज एसकंद माता की होती है पुजा देवी मंदिरों में माता का क्या गया खाश्रेंगार देवी पीछों में इश्रधालों का लगता था आप देख रहे हैं भारत का सर्वश्रेष्ट न्यूस चैनल भारत समाचार नमस्कार आप देखे हैं भारत समाचार और मैं हूँ आपके साथ नजवी आदो वक्त हो गया है खबरों का रुक लेते हैं खबर क्यों खबर सहारिनपुर से जहां पर कॉंग्रेस प्रत्याशी इम्रान मसूद का भड़काउ बयान साम दिया है मुस्लिमों को संबोधित करते हुए इम्रान मसूद ने कहा कि बीजेपी आई तो सबसे पहले इलास तुम्हारा होगा इम्रान मसूद ने देखिए ये भयान दिया है अगर बीजेपी दुबारा आ गई तो इलास त्रह है ये चुनाव अपने आपको बचाने का चुनाव है ये मैं नहीं कह रहा है कि अमित्र शाह कह रहा है सारी मजबूत आवाजे खामोश की जा रही है इम्रान मसूद ने देखिए ये बड़ा बयान दिया है कॉंग्रिस प्रत्याशी इम्रान मसूद ने बड़ा बयान दिया है साहरनपूर से ये बड़ी खबर सामने आ रही है कॉंग्रिस प्रत्याशी इम्रान मसूद का भड़काओं बयान सामने आया है मुझनेमों को संबोधित करते हुए इम्रान मसूद ने कहा कि बीजेपी आई तो सबसे पहले इलाज आपका किया जाएगा तो देखें इम्रान मसूद ने ये भड़काओ बयान दिया है कोई बोलने लाना ना बचे ये साधी से मैं सिर्फ इतनी बात कह रहा हूँ कि ये चुनाओं इम्रान को जिताने अराने का नहीं ये चुनाओं अपने आपको बचाने का है ये चुनाओं अगर भाजबा दुबारा आ गई तो सबसे पहले इलाज तुम्हारा और मेरा होना है याद रख लेना बात है हसने की बात नहीं है ये हमिशा के रहा है ये हमिशा बोल रहा है ये जितनी मश्बूट आवादे हैं सारी खामोश ऐसे ही नहीं की जा रही कोई बोलने वाला ना बचे कोई बोलने वाला ना बचे ये साधी की चुनाओं इम्रान को जिताने अराने का नहीं ये चुनाओं अपने आपको बचाने का है ये चुनाओं अगर भाजबा दुबारा आगे तो सबसे पहले ईलाज तुम्हारा और मेरा होना याद रखलेना बात है असने की बात नहीं है यह हमीशा के रहा है यह हमीशा बोल रहा है यह जितनी मश्बूट आवादें हैं सारी खामोश ऐसे ही नहीं की जा रहीं कोई बोलने वाला ना बचे कोई बोलने वाला ना बचे यह साजी से अवशारा जुआनकारी के साथ समधाता नरिंद्र हमारे साजुर गया है नरिंद्र ने के इम्रान मसूद ने बढ़काव बयान दिया है वो कह रहे हैं कि अगर बीजेपी सरकार आई तो सबसे पहले इलाज तुम्हारा और मेरा होगा बिकुर नंद्र ने और आपको ये भी बता दे हैं कि इम्रान मसूद जो है पश्चिन मुट्र परजिस के मुसल्मानों को बड़े लीडर के तौर पर जाने जाते हैं कामेस पार्टी से चुनाव लड़ रहे हैं और इससे पहले भी उन्होंने एक समयन नरेंद्र मोदी जो ये बात उन्होंने कही है तो मिश्चित तोर पर जो बात है वो आपती जनक तो ही लेकिन ये देखने वाली बात होगी कि ये चुनाव आचार सेंटा के दाएरे में है या नहीं ये सब निर्वाचन आयोग को टे करना है और उसको लेकर पासेंटा पाकीन की ओर से एक शिका ये होगा कि अब निर्वाचन आयोग इम्रान मसूत के खिलाब क्या कारवाई करता है जी बिल्कुल नरिंद देखे बिल्कुल और इस वक्त की बड़ी ख़बर साम्विया रही है आपको बता दे कि देखे लगातार जुस तरीके से चुनावी प्रचार प्सार में सभी पा ये होगा कि अब निर्वाचन आयोग से इम्रान मसूत के खिलाए जिसके बास से अगर बीजेपी आई तो मेरा तुम्हारा इलाज करेगे इसको लेकर बीजेपी ने निर्वाचन आयोग के शिकायत कि खिला ए वर्ग विशेश में डर का महौल पैदा करना है इम्रान बीजेपी के तरफ से देखिए ये कहा गया है मतदान को हिंसा से प्रभावित करने की कोशिश के जा रही है इम्रान मसूत के खिलाब विशेश को भडगाने वाला बयान दिया है उन्होंने अगर बीजेपी आई तो मेरा तुम्हारा इलाज करेगी इम्रान के तरफ से देखिए ये कहा गया वर्ग विशेश में डर का मोहौल पैदा कर रहे हैं इम्रान और बीजेपी के तरफ से ये कहा गया है और देखिए इम्रान मसून ने जब भड़काउ बयान दे दिया इसके बाद से उन्होंने अपनी सफाई में क्या कुछ का चलिए वो भी आपको सुनाते हैं अरे दर लगता है यार अब दर नहीं मना उध्याग के अस देश न चे अनदर इन्होंने मारमार के सब बुजबर दिया च्छी मिनिस्ट कोई वाम धर देते ते हैं तो दरना हो क्या बड़ा निकालतो हूंत पर दर शारए है आप दर निकालत आ सब्सक्राइब और मेरे साथ लगतार बने हुए बढ़ताओं बयान देने के बाद वो सफाई में कि मुझे डल लग रहा है और क्या अपनी डर को जाहिर भी नहीं कर सकता मैं देखें ये जो उन्होंने बात कही है ये उस पर बेक्च में है आपने देखा होगा कि पस्षिमिस प्रदेश में खास करते सहारन पूर में जो मुस्लिम कम्यूनिटी के कुछ लड़के थे उनको थाने में डाल कर पीटा गया था इस तरह की घटनाएं सहारन पूर में एक नहीं कई हुई है और फूरे पश्मूत अपदेश में होई है तो वो उन घटनाओं के परपेच में ये बोलना चाहते हैं अपनी कम्यूनिटी से कि भारतियनता पार्टी की अगर सरकार आती है तो निश्चत तोर पर मुसल्मानों को नुक्षान पोचाएगी और उन्होंने मुसल्मानों को टार्गेट करके ये बयान दिया है और इसके जो चुनावी सीजन में जो फायदे हैं वो बिलकुल अलग तरीके से हैं वो मुसल सवाल यह है कि निर्वाचन आयो के कुछ नियम है उनका पालन सबको करना होता है उनका मुकाबला बीजेपी के जो रागव लखन पाल है उनसे है और यहां पर जो चुनावी युद्व है वो कोड़ी है यहां पर माजिद अली जो बीएसपी के प्रत्यासी है वो भी चुन कोड़ को ऑफर अब उनकी जो को से वो यही है कि जतने ज़्यादा से ज़्यादा बोर्ड जो है अपनी कम्मिनिटी के और दूसरीह मुक्य क् रुष्यास है लेकिन ऐसे में पिज्वास यह बूल जाते हैं कि वो कही ना कही जो नियम बने हुए है निरवाचन के चुनाव रणने के उनका बाइलेशन कर रहे है। लगा टेक ओफ करते हुए और हेलिकाप्टर पेड की टहरी से टकरा गया था। उत्राखन भाशपा प्रभारी दुश्यंद गौतम हेलिकाप्टर में बैठे हुए थे। उत्राखन भाशपा ध्यक्ष महेंद्र भट भी उनके साथ मौजूद थे। पालेट ने सूझभू से हेलिकाप्टर पर कंट्रोल पाया और फिर उडान भरी। ये बड़ी खबर उत्राखन के हलदवानी से सामद आ रही है। उत्राखन भाशपा प्रभारी दुश्यंद गौतम हेलिकाप्टर में बैठे हुए थे बताया जारा कि क्रैश होने से बच गया है। पालेट की हेलिकाप्टर जिसमें भारते चुनता पार्टी के दो दर्गश नेताओं की जान बची है। महेंद्र भट बतायश्वारे थे कि उसमें बैठे हुए थे और पालेट ने सूचबू से फर हेलिकाप्टर पर कंट्रोल पा लिया। और शाद अच्वानकारी के साथ उत्राखर्ण मियोरोश्वीप पंकश पवार हमारे साथ जुड़ गया है। पंकश क्या कुछ अपडेट है इस पूरे मामले को लेकर। देखें बिल्कुल वीडियो जो है इसमें कल का वीडियो है और जिस तरीके से कल योगी है उनकी रैली आज हलगवानी में भी होनी है। उसके तमाम निरिक्षण करने के लिए दोनों नेता पहुंचे थे और फिर उसके बाद उन्हें बाजपूर निकलना था और वहां पर जिस तरीके से हलिकॉप्टर उड़ा और पेड़ के टैनी से यह जो उसके पंके हैं वो टकराया और जिसके बाद वो पांच मीटर उप पर तक उड़ा और उसके बाद एकदम नीचे धराम से नीचे आया और कहीं ना कहीं उस पर जो पाइलेट है उसने अपना काबू कुछ सेकेंड के लिए हो दिया था लेकिन फिर एका एक उसने कंट्रोल पाया और दोनों जो नेता हैं उनकी जान बची और खुल मिलाकर दे लेकिन और जो दोनों नीचे लिए जान सांसात में बनी भी भी बन सकती थी लेकिन उनकी जान बची है और वी दुआर फिर से नीचे आया फिर पाइलेट एक तम उड़ा के ले गए तो कुल मिलाकर देखा जाए ये अगर कहा जाए तो ये एक बड़ा हास्ता हो सकता लेकिन बाल बाल बच्चा है जी तिमाम शानकारी के लिए बहुत बधनिवाद आपका और अब खबर गाजीपूर से जौँपर दूसरी जेल शिफ्ट के जो आ रहे है विधायक अब्बास अंसारी गाजेपूर जुला जेल से कासकन जुला जेल को वो निकले हैं सुप्रीम कोट ने दी थी तीन दिनों के अं पुत्रिया और अपने पिता की काली बाग में कब्रे पर फातिहा पढ़ने गये थे और परिश्टों से मिलने गये थे विधायक अब्बास अंसारी तो गाजेपूर से बड़ी खबर जहां पर दूसरी जेल शिफ्ट के जा रहे हैं अब्बास अंसारी मुकतार अंसारी के बड़े बेटे और मौश से सुभास्वा विधायक अब्बास अंसारी को कास गन जिला जेल के लिए रवाना किया जा चुका है बता दे अब्बास अंसारी को सुप्रीम कोड के द्वारा तीन दिनों की अंतरीम जमानत मिली थी अपने पिता मुक्तार अंसारी के कपर पर फातिहा पढ़ने के लिए और 10 अप्रेल को अब्बास अंसारी कास गंज जेल से गाजीपूर की इस जिला जेल में ले आए गये थे जहाँ इस समय हम मौजूद है और आज 13 अप्रेल को सुबह 4 बच कर 38 मिनट पर अब्बास अंसारी को यहां से कास गंज जेल के लिए रवाना किया जा चुका है क्योंकि सुप्रीम कोड का निर्देश था कि 11 और 12 तारिक को अब्बास अंसारी अपने परिजनों से मिल सकेंगे और 10 अप्रेल को वो मुक्तार अंसारी की कपर पर फाधिया पढ़ेंगे और 13 अप्रेल को उनको कास गंज जिला जेल में दाकिल करा देने का निर्देश सुप्रीम कोड का था और उसके क्रम में आज अब्बास अंसारी को कास गंज के लिए रवाना किया जा चुका है और आज कास गंज जेल में सिफ्ट करा दिया जाएगा गाजीप उसे आशुतोस तिपाठी भारत समाचार और जादा जवानकारी के साथ सवादता आशितोस हमारे साथ जुए आशितोस देखे बताएप चारहाै कि कोड के व्याणी की ऑप्बास अंसारी को दूसरी जेल में शिफ्ट किया चारहा है आदे सुब्रीम कोड ने दिया था और दस तारिक को अबास अंसारी गाजीबूर कोड़े से जिनाज जेल में परजय उन्हों को सिफ्ट किया गया उस्टे पाच पिराजे से मुहमदाबाद जाउन का आवास से वहां गये और दस तारिक की साम को अपने आवास से उन्होंने भाग लिया और ताम को अपने पिता की कबर पे जाए तो उन्होंने पादिया पड़ा ज्यारा और बारत सारीक को जो है दस तारिक की रात को फिर गाजीबूर जेल में रहे वहां उनके परिजन आके मिले भी इस बिज्जो है और आज सुबाद चार बच्च के अर्टीस मि जेल से यहां ले आया गया था सुब्रीम कोर्ट का अस्पर्श में जेल था कि 13 तारिक तक उनको तास गंजेल में सिफ्ट करा दिया जाए यहां से तास गंज करीब 10-12 घंटे लगेंगे और ऐसे अगर देखा जा तो साम को 4-5 बजे की बीच अब बाद चास गंज जी तमाम शानकारी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका पुत्र की दर्दनाक मौत हो गई है यह बड़ी खबर अमेठी से सामने आ रही है वहीं सुच्टा पर पहुंशे पुलिस ने शब को कब्जे में ले लिया है पोस्ट वाचम के लिए भेज़ दिया है और देखे सड़क हासे में पिता पुत्र की दर्दनाक मौत हुई है परिश्टू का रोरो कर बुरा हाल है भीक्षर सड़क हासा हुआ है जिसमें बताया चाहरा है कि अग्यात वाहर ने बाइक सवारों को जोड़ार टकर मार दी जिसमें पिता पुत्र दोनों की हिदर्दनाक मौत हो गई और ज्यादा चौनकारी के साथ सवादाता शिव हमारे साथ जूड़ गया है शिव क्या कुछ अपडेट है इस पूरी मामली को लेकर जी निद्मी जी बिल्कुर बताएंगा जिस सवादी बताई जा रहे है जहां कि जो पिता पुद्रते वो बेटा जाते है वो बाइक से अपने पिता को इलाज के लिए बेचल लाला था इलाज के लिए जहां पर देखा जाए तो नेशनल हाई बे जो वरारों वाला इस पे देखा जाए तो तीज रप्तार अक्यातवान ने बाइक को जोड़ा टकर मार दी जोड़ा टकर अदी बाइक सबार बताया जारा लोगों की माने दो काकर दूर जाका कि जो कि उनकी मौकर पे तरदनाग मौद है ऐसे हमें जैसे ही सूचना पुलिस को मिलती मौकर पुलिस परजनों को सूचना दी, जैसे पिता-पुति की मौत की सूचना परजनों को लगती है तो परजनों को पुड़ा तरीक से नो कर पूरा हाल है, वहीं पुलिस का कहीना है कि सब कर दिया गया, पोर फ़स्तर लोगों वेजा गया, और सेश्य टीवी के आदार पर जोग्यात सब्सक्राइब के जारें जी तुमाम श्रानकारी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका खबालकनव से जहां पर गोलियों की तर्टराहा से दहल उठी है रास्थानी लखने उपर बलाग प्रमुक प्रधान पर गोलिया बरसाई गए फारिंग में एक व्यक्त की मौत भी हो गई है आपको बता दे कि तिलक समारों में आरोपी बोनू और अंकित का क्रित्व बताया जा रहा है छह साथ हमलावरों ने ताबर तोड़ कई राउंड गोलियां चलाई प्रधान के खालत गंभीर हो गई है अस्पिताल में भर्ती करा काकोरी पलिस ने मौझूद लोगों से वहां पर पूश्टाश किया राजधानी के काकोरी थानश्वित के पूरी घटना बताया जारी है परमुजी दावत मारा है तो हम लोग सब होएं बैठे थे तो चल दिहीं और वहां उजेट पासपाउंचल पताने कि धर से आज़े गोली मार दिहीं कौन लोग गोली मारे और कोई उनके साथ में था या बोन अके लिए जगीर का रिखा जोटेया रखाए है क्या कोई पुरानी रंजीस उन्जीस भी थी साहए बाब परमुज के भले हुए पुरानी रंजीस हमारे लोग कोई रंजीस कब हो नहीं रही मैं घर पे थी और मेरे एक्जाम होने वाले मैं पड़ रही थी उधर से जस्ट आई और यहां पे पटाखों के आवाज आई और उसी वक्त हुमारे फुपा जी जो की पहले भलाक कर मुझ रह चुकि है हुआ रंबिलास रावत वो जस्ट गेट के पास है उन्होंने बोला गेट खोलो वैने गेट खोला उन्होंने अपने पेट पे ऐसे हाथ रख रख रखा था उन्होंने बोला कि मैं मर जाओंगा पट्टा वांदा टावल वांदा कि भी उनका खून नहीं रुका सर आज जो है तो उनके वाली खेति लग रहें इसके बाद में तो मौनू मजलापिया मौनू बापना मौनू बापना मंगलू और जो है आये और वह आंकी तो मौनू ग्यानी रिंपू रिदेश और कौनू इन लोगों ने गोली मारी गें तो मौनू बापने पर पंद्रे वर्ष्य किशोर की चाकू मारकर हत्या कर दी गई किशोर ने अस्पिताल में अपना दम तोड़ गया है घर में देखे कोहराब मच गया है पुलिस ने महिशव को कब से में लेकर पोस्ट माचम के लिए भेज़िया है कारिवाई की मांग को लेकर लोग कोत्वाली पहुंचे सगे तीन भाईयों पर किशोर की हत्या का और शादा शानकारी के साथ समधाता विपिन हमारे साथ जुड़ गया है विपिन क्या कुछ अपडेट है इस पूरे मामले को लेकर बिल्कुल देगे मापको बसा दूँ ये पूरा मामला रोज होग वाली छेतर के बाज़का है जहां पर एक दुवक की ताथ से गोंच पर अंटक देगी तुचना मिलने पर पहुंचे पुलिस ने पुरे मामला शानकारी के लिए बहुत बहुत धने बाद आपका और अब खबरों में आगे बढ़ते हैं खबर बरेली से जहां पर आपकारी विवाग के दरोगा की पतनी की चूल बता दे की चैन लूट ली गई है पाश लाके में चैन स्नेचरिंग की वारदार से हड़कम अच गया है वारदार चौराहे पर लगे सीसी टीवी कैमरे में कैद हो गई है वहीं पुलिस ने चैन स्नेचरिंग की अब तलाश में बहाँ पर जुड़ गई है कोत्वालिश्वेट के आयूब खाँ चौराहे के पास की पूरी घटना बताई जा रही है तो देखिए बरेली से बड़ी खबर है जहां पर चैन स्नेचरिंग का मामला सामने आया है आपकारी विभाग के दरोगा की पत्नी की चैन लूटी गई है और पाउश अलाके में चैन स्नेचरिंग की वारदास से हड़कम बच गया है तो आपकारी विभाग के दरोगा की पत्नी लूटी है चैन स्नेचरिंग का ये पूरा मामला सामने आया है जो पूरी घटना सीची टीवी कैमरे में बेक्याइद हो गई है ज्यादा जो अनकारी के साथ समधाता दीपक हमारे साथ जूर गया है अधिपक क्या कुछ अपडेट है इस पूरी मामली को लेकर जिकी मैं बतादू ये अपकारी विभाग में दरोगा है उनकी पत्नी है जो कल अपनी घर से चौपी चुराहे से मंदिय आयूब का चुराहे की दरफ चाह रही थी प्रफ जिकाई दे रहे हैं और महें से भागते हैं महिला को चोटे आईगे इसको इलाज चेली प्रिश्ट काल नेजी अस्वतालम भर्ती कर आया था उसके पास महिला का इलाज के वास से चुक्ती देगी फिलाहल पुले सिंसी टीवी को ध्रान में रखती हुए आरफियों के तलाश करनी कोशिश की रही है कि आपके पॉश इलाखे में इतनी बड़ी वारदास को अंजाम देकर ये लोग जिस तरह से निकले कहीं और वारदास कहा रहा है कि कूशी देगर से स्वामी प्रिसाद मौरे चुनाब लड़ने चा रहे है जी बिल्कुल, अभी तक इज़ बात का उनको इंतिजार था कि शायद समाजवादी पार्टी उनको टिकेट दे और उनके साथ गड़बंधन करके आगे चुनाओ की तयारियां करें लेकिन कल समाजवादी पार्टी की तरफ से समाजवादी पार्टी ने अपना प्रत्याशी जो है वो भोशिक कर दिया है और अब उन्होंने ऐलान किया है कि आने वाले समय में वो खुद अपना पर्चा दाफिल करेंगे और वहां आपे चुनाओ लड़ेंगे जाहिर है कि स्वामी परसाद मौर ने लंबे समय से इंतजार कर रहे थे क्योंकि जब से असा अखले श्यादों पे उनकी खकास हुई है उन्होंने इस फीफा दिया था पार्टी से उसके बाद थे उन्होंने पार्टी बनाई और लगातार फिर वीच पे पयास लगा जा रहे थे कि वो अखले श्यादों के साथ मिलकर ही चुनाओ लड़ेंगे लेकिन सपा ने अपना प्रत्याशी गोशित कर दिया तो उन्होंने कल चंद्रचेकर आजाद को लगीना से समर्तन दिया और खुद ने पिजनाओ वहां से कुशी नगर से चुनाओ लड़ने का एलान किया है जीत माम शानकारी के बहुत बहुत धन्यवाद आपका और खबरों में आगे बढ़ते हैं किनर अखाडे की महामंडलेश्वर हिमांगी सकी वारार से पहुँची जुने अखिल भारते हिंदू महासभा ने प्रत्याशी बनाया है सनातन धर्म है अखिल भारत ये हिंदू महासभा भी सनातन धर्मी है सनातनी है और उन्होंने सनातन धर्म के लिए कई कारे की है अभी तक सर्वे पे सर्वे हो रहा है अभी तक तो सर्वे पे सर्वे हो रहा है ये सर्वे कब तक चलता रहेगा हर मंदिरों का सर्वे के लिए एक एक आगे का दिन बढ़ाया ही जा रहा है बढ़ाया अगर मैं जीत के आती हूँ तो मैं जो तुरुत है जो सत्त है उसकी बात कर दो आप भी जानते हैं हम भी जानते हैं क्या तुरुत है बताने की जरुरुत है मुझे जो समाज को तो पता है क्या अत्रुथ है सनातन धा और इस वक्त की बड़ी खबर लखनव से साम्वियारी है आपको बतारे कि पीडियम गडबधन ने साथ प्रत्याशियों की सूची चारी की है अपना दल कमेरावादी दफ्तर में मीचेंग कर सूची चारी कर दी गई है बरेली से सुभाश पटे प्रत्याशी बनाए गया है वही हात रज से जैवीर सिंग को प्रत्याशी बनाए गया है फिरोजाबाद से प्रेमदत बगेर प्रत्याशी बनाए गया है राई बरेली से मोहंबद गोबी प्रत्याशी बनाए गया है तो वही फतेपूर से राम किश पाल और भदोही से प्रेम चंद बिंत प्रत्याशी बनाएगा है। वहीं चंदॉली की बात की जाये तो चंदॉली लोकसभास से जब आहर बिंत प्रत्याशी बनाएगे है। और जानकारी के साथ समधाता संदीप हमारे साथ जुड़ियाएं संदीप देखे पीडियम के तरफ से साथ प्रत्याश्यों की सुझी चारी कर दी गई है। तो संदीप से हमारा संपर्ख तूट किया हम दोबारा प्यास करेंगे आपको बता दे कि देखे पीडियम की तरफ से नए प्रत्याश्यों के लिस्ट जारी कर दी गई है। और साथ प्रत्याशियों के लिस्ट ये सामने आई है ये तस्फीरे आप देखिए जहां पर आपको बता दे कि इंद्रिया गडबंधन के साथ साथ यूपी में एक और नया गडबंधन बनाया गया जुसका नाम है पीडियम और पीडियम के तरफ से अब प्रत्याशियों के भी लिस्ट जारी कर दी गई है अगामी लोगसभाच नाव को लेकर कॉंग्रिस अबिस्थानी इस्तर पर भी अपना खोश्रा न्याई पत्र जारी कर रही है कॉंग्रेस के बरिस्ट निताओं ने प्रियागराश में न्याई पत्र को मीडिया के समख्ष जारी किया इस मौक्य पर कॉंग्रेस कारे समीति के पुरु सदस्थ से और पुरु विधायक अनुग्रह नरायर सिंग ने केंद्र की भ देश पूरी तरीके से खोखला हो गया है हलाल खबरों में अभी के लिए बस इतना ही देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रही भारत समझार किचिन में के जहां कोल्डी किचिन किंग मसाले हंडर्ड परसें हो वहाँ जहां जाये रिष्टे बढ़ाए कोल्डी मसाले दोर बदल जाते हैं मगर आपकी पहचान नहीं जैसे सर्वकॉन पिछले 35 सालों से पहचान है भरों से की भारत के नमबर वन टॉप क्वालिटी डुमेस्टिक और इंडस्ट्रिल प्रड़क्स की सर्वकॉन रखे सब कंट्रोल में नूरमंट क्रीम और नूरमंट तेल जो मास्पेशियों को शक्ती शाली बनाता है अब जिन्दगी चलेगी नहीं तोडेगी नूरमंट दर्ग निवारक क्रीम और तेल रूप मंत्रा आयुर्वेदिक फेस वाश इसमें है क्यूकंबर के प्यॉर एक्स्ट्रैक्स जो नाच्रिली चेहरे को मौश्चुराइज रखे ये कोई कॉस्मेटिक नहीं आयुर्वेदिक कौशिदी है एक्ससाइसे भी जरूरी क्या है जानते हो क्या? सहत मंद खाना मैं सिर्फ रागवभोग आटे की रोटे खाता है और क्या चटपटा है राजिश मसाला? प्राय करिए टेज मस्त सबरदस्त राजिश रागवभोग चक्कियाटा सत्ता के गल्यारों की हलचल डीम से लेकर सी एम तक की खबरें नौकर शाही और मंत्रियों की जुगलपंदी सियासी दाव बेच और कपशब इन सब के अंदर की बान देखिए विरेंद्रिस सिंग के साथ हर शरीवार, रविवार, रात, आठ और साड़े नौ बजे पावर सेंटर में पेट सफा आयूर्वेदिक चुन पेट सफा हर रोग तफा डॉक्टर आर्थो आयूर्वेदिक उयल इवं कैपसूल अब दर्धी घुटने ठेकेगा अमीर हो या करिया को सब को राशन मिलेगा हमें ही बोट है, तो सिर्फ हमारी पाईटी अच्छी सर्वश्रेश्ट है नमस्कार मैं हूँ रविंद सुलानिया और आप देख रहे हैं भारस समचार भारस समचार क्याराना लोग सबासीट पर 24 की पंच्छाद आज गाउं सिंभालका में हैं और गाउं सिंभालका के जो लोग है उनसे जाने के आखिर मूड क्या है और इन लोग किसको पसंद कर रहे हैं इस बार तो बहुत सारी यहां तमाम जो है बुद्धी जीवी समा वह एक्साइटमेंट अंदर रखना है वह बहुत मुश्किल था मेरे लिए से पहले तो अंको देख कैसा लगा कि अमारे जो ड्रीम से वो रियालिटी में बदल गए इस जो गया जो मैं I think कब भी नहीं भूल पा हूंगी He is a global leader, getting to meet him is insane But that moment, when he's just coming That was like, had to beat stop the moment I'm sure everyone was wondering, wait Is it the same person that we watch on TV, when he was sitting in front of me, he was very angry Do you ever meet one or two, or do you meet the first time? No, we meet the people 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 When we meet the people When you meet the people When you meet the people What do you think about it? I didn't believe in this moment That something is going to happen I mean, we'll meet you Then we'll celebrate you I don't know when you know I mean, it's a fact Sir, I don't feel like you're in front of me It's going to happen Okay, it's going to happen I don't believe in the first thing So, sir It's going to happen So, sir, one time When we get to talk about this Definitely, we'll come to front foot And our goal today Validate It's going to win the gaming It's going to win the gaming industry Sir, if you call it The industry The first Creators Award Even at that time We also felt like Finally, after many years It's like The government is recognizing Our creativity What we do on YouTube We feel like Our fans are watching But the government The people have applied to that Creativity Award I've applied too No, no No, no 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 Hello, sir My name is Animesh Agarwal I'm 18 I'm 90 I'm from Mati Assam I was studying at a young age When I was in very young age I'm not studying at any age No No Compared to 28 years I'm younger And I'm talking about other young So, I was studying at a CFA I reached the finals And also gave the CFA and FRM I had a level 1 I had a break from my mother से गेमिंग की करियर को परसीव करने के लिए जब मैं 2018 में स्टार्ट के मैं सोच के गुछा था कि एक साल मैं गेमिंग में पुड़ा दूंगा और कुछ बनने की कोशिश करूंगा तब परिवार में क्या रिएक्षान आया अब सर क्योंकि मैंने पढ़ाई करके रखी तो हमे को करेक्ट डिरेक्शन दिखाओ गेमिंग से अच्छा क्या कर सकते हैं और उसी के तरफ काम आगे करने की कोशिश चलनी है सब मुसिबत यह हो जाएगी कि जब भी अपको ठग बोलेगा इसी को भी आप दिखाई देंगे और कोई आपको देखेंगा तो कहें यार यह तो अ मेरा नाम अंशुबिष्ट है वैसे मेरा गेमिंग नाम गेमर फ्लीट है सर मैं आता हूँ हल्दवानी नानिता अलुतरा खंड से तो मैं सर वैसे लोर मिल ग्लास फैमिली सा आता हूँ मेरे पापा एक प्राइविट स्कूल में तीस साल तक उनने बस कंड़क्टरी करी थी ताकि मैं और मेरी दीदी को वो स्कूल में पढ़ा सकें मैंने थोड़े टूशन पढ़ाने स्टार्ट करे बच्चों को एक दो जॉब्स लेरी फिर अपना खुद का कंप्यूटर बनाए एक सर आर्थिक स्थिती इतनी अच्छी नीथी तो उनका बनता है कि ऐसे सोचना कि आप समझ लोने कि आपका बच्चा बस कंप्यूटर बैठके चिला रहा है दिन बार क्योंकि सर थोड़ा होता है कि मतलब चिलाना इंदे संस कि खुश हो ना की तभी लोग देखते तो खुश होते ने कि अरे वाइस को कितना मचा रहा है तो नहीं मचा आता है आपको पता चल जाए कि आप क्या करना चाहते हो इंदी एंड सर जैसे आप कहें कि आप देश को आगे ले जाना चाहते हो आप देश को एक स्तर पे ले जाना चाहते हो बहुत तो वैसे ही मेरा भी था कि मतलब मैं भी कुछ ऐसा करूं कि दुनिया वाह वाह करे मेरा नाम नमन माथुर है और लोग मुझे मॉटल के नाम से जानते हैं मैं पहला बड़ा मुंबई में हूँ नभी मुंबई में और जब मैं चार साल का था मेरे पापा गुजर गए ते ममी ने मुझे और मेरे बड़े भाई को रेस किया उन्होंने टिफिन सर्विस किया सब कुछ किया और 2015 में मोबाईल आगया था हाथ में तब तो शुरू किया था खेलना पहले तो स्कूल कॉलेज में दोस्तों से बाते करते जरते पता चला होगा मैं गेमिंग में को खुछ से वो यूटूब देखके आया था मैंने उल्टा दोस्तों में फेला दिया था कि के लो मेरे साथ मैं बिमार हूं तुम भी हो तुम भी हो रहा है बस 2015 से लेके अठारा तक जब तक मेरा बीकॉम पूरा कंप्लीट हुआ उतने में मैंने ये फिग और मैंने सोचा की क्योंना मैं ऐसा कोई वीडियो बनाओं उनसे inspiration लेके और upload करूं और मैंने वो वीडियो 2018 में upload किया और इंस्टेंटी वो ही वीडियो जो उस सोच से बना ता viral हो गया उसके बाद मैंने sports में रपरेजेंट किया इंडिया को अनिमेश से मिला 2018 में हम लोग मैं कमपनी भी शुरूग की अपनी से टुल इंबोर्टल नाम कैसे रख लिया अरत में दो लोग इंबोर्टल की बात करते हैं लोग सब जगा मैं देख रहा हूं इंबोर्टल नाम रखने तो मैंने बस कुछ नहीं कर दिया उसको मेरा नाम पायल धारे सब लोग पायल डेमिंग के नाम से जानते हैं मैंने इन सब के बाद स्टार्ट किया है और मैंने सोचा नहीं था कि मैं इंग्या की लीडिंग फीमेल क्रीटर बनोंगी मैं बहुत ही छोटे गाव से हूं मैं एंपी में इक छिन्वारा करत की जगा है इन दौर के अफ़ास में तो मैं वहां के रहने माद ही उंचे गेमिंग में इंटर्स था बट घर पे वैजलिटीज नहीं थी तो यह तक भी हमारे पस घर पे पॉन में था खुद का तो गेमिंग में थोड़ा थोड़ा इधर उदर देखते रहते थे या दोस्त के जो भाई वगरे वो कैपेस जाते थे गेम के लिए तो वहां से थोड़ा बहुत नौलेश आए कि गेमिंग भी कुछ होता है तबी के टाइम पे यूट्यूब पे गेमिंग पॉपुलर होने लगी थी इंडिया में भी तो मैंने सच है कि क्यों ना मैं भी इसको ट्राइद हूँ और लड़कियों को भी ऐसा ऑप्शन भी है कि इसमें भी आप एपना सकते हो लड़कियों का इसमाना कितना संभावना बढ़ती हैं फिर सबसे बड़ी चीज यही है कि पेरेंट्स बहुत घबराते हैं कि बाहर जाके गामना करें और कई फैमली में थोड़े रिस्टिक्शन भी होते हैं कि बच्चियों को मौका नहीं दिया जाता तो उनके लिए कि बहुत ही अच्छा स्टेबल करियर आप्श मैंने जो ट्राय किया है कि हमेशा से यूनीक कॉंटेंट देना है और आइ थिंग उसी के वाज़े से लोग मुझे पसंद करते हैं तो गेमिंग, एंटर्टेन्मेंट, मिमिक्री यह सर मिलगे मैं बनाता हू मेरे बिए बनाता हू मैं चाहता था कि इंडिया से ऐसा कॉंटे प्रेस में आवर्ड होता है, आप आप अपर आवर्ड और यह थिंग तो एक बूद प्रावड अपरूटुनिटी ती मेरे लिए यह सर यह तो ऐसा है ना कि हर कोने-कोने में पहली हूए अभी तो लोग आपको काश्में जानते हैं कि ऐसे कुछ कर रहा हैं आप हाँ अभी तो मतलब बहुत सारे लोग कि लेकर के जाना परता है सर को भीक्तिकिया मजज जाकी मेरे पास तो यह हां मतलब इनिशली तो किसी को बट जब से ये मेडल हासिल हुआ तब से काफी मतलब कहे तो सब पहचानने लगे है हेलो सर्, मेरे नामे बिनेश और लोग मेरे को इसके रॉसीया जानते हैं मैं बैंगलूर से हूँ और मैं एक प्रोफेशनल ईस्पोर्ट्स अथलेट हूँ जो मैं जब से कॉलेज में गया दोस्त लोग ने मेरे को गेम को इंट्रिएउस किया और जब में खेला, अचानक से उदर जो भी लोग खेलते हैं, उन सब से अच्छा खेलने लगा तो मेरे दिमान में आया है कि ये चीज मेरे को असली में मज़ा आते हैं करने में और इस पे मेरे को कुछ बढ़ा करना है मैं जब 17-year-old था, मैं इंडिया को रेप्रेजेंट किया 2017 इंडोनेशा में तो जब मैं मेरा सक्सेस मिला और मेरा राइक कुछ तेक थे रस्पोंसिबिटी मेरा माबाप का जो ड्रीम ता घर बने में का ओ में कराया और दोनों को जॉब से रिटार कर रहा है और अभी सब रिलेटिवस बोलती बन अवस लाइक दखतक और अधा पूरा कि क्या बात करूं उनके सामने बाट जब मिला जो भी मन में है, जो मेरा स्टोरी है, जो मेरे को जानता है वो सब बोल दिया मैं उनके सामने एक साथ आप लोग कितने घंटे खेलते हैं कंचिनों आइधिंग एसपोर्स एथलीट जो होते हैं वो दिन के 6-7 घंटे प्रैक्टिस के बेंगे वो उनकी पूरी रूटीन होती है वो दिन में उपनेका समय गेम का समय डाइट सब पुछ होता है अगर मैं बताओ तो आइधिंग सब लोग ऐसे होते हैं इस दिन में बारा घंटे सिफ सोच ही रहे और फिर हो सकते हैं वीडियो बनाने में वो दो घंटे ही बनगे या फिर दस दिन तक नहीं बने हमारे देश में क्रीटिव के लुश्टी से गेम के दुनिया में कॉंटीशन के इतना हो है इचले दो साथ में जो कॉंटन मन रा इंडिया में यूट्यू बहुत पटा गए सब को सब के पास फोंट आगा है सब केंपा सब इंटे औरे अक्टे जा आगा तो हम लोग इस ना बाहर इतना अच्छा नहीं मतलब कोई सिस्टिम नहीं है जो इंडिया में इससा ब्लेसिंग गेमिंग के जनिया में आज करोड़ा बच्चे है हुँको यह मालूम है कि हमारे हाँ इंटरनेट इतना स्वस्ता है उसी के कारणों के लिए अपर्चिनिटी बढ़िये पता है सबसे पहले बोलेगा फ्री इंटरनेट है जिस तरह से फ्री इंटरनेट चीपेस्ट इंटरनेट इंडिया पर टॉप 5 चीपेस्ट कंट्रीज में आते हैं तो सार आज की दिन भारत में 15,000 गेम डेवलोपर्स कहे जाते हैं सब्सक्राइब कर देखो जो गेमिंग है पांच से छह साल पहले ही भूम उनी शुरू हुई दोजा उनिस में आई तिंग मैं बोलता हूं कि गेमिंग काफी स्पीड पकड़ी रफदार पकड़ा और दोज़ज़ अब कुछ मेरे आने के बाद हुगा एक एसी घटना सब्सक्राइब देखे मान लीजेक मैं एक बिल्कुल स्टूडेंट हूं और मुझे कुछ मानूं नहीं है यह गेमिंग की दुनिया क्या है परसेप्शन का ही मुझे पता है जो ही है बच्चे टाइम खराब करते हैं पता नहीं दिन भर उसी में बैठा रहता है मुझे आद यह पबजीवाला है क्यों और मेरे रिलेटिब्स तब में को ऐसा मम्मी को कॉल करके बोल रहते कि यह नमन को बोला था गया? तब मैं इतने उस रेप्रेजेंट कर रहा था तो वो सबको पता था तो कहीं आपने मुझे तो नहीं बोला हो यह डाउट आगया सबको यह कैसा च्छतन है जो अनून है ऐसी स्थिति में क्या आप लोको क्या अनुभाभात आए जो बच्चों से बात करते हों कोई तो माबाद की यह नहीं की बत करो मेरे बच्चे को बिगाड रहे हो अगर परेंट्स का प्रेड़ करें इसकों करके बच्चों ने गेम्स में इन गेम पैसे होते हैं वो चीज बहुत बड़ी न्यूस हो जाती है उससे क्या होता है कि फिर हमें भी अफेक्ट हो जाते हैं अगर किसी बच्चे को भी बढ़ी सपोर्ट्स आटलेड बनना या बट स्किल लेल पर तॉप लेल पर खिलना उनको मैं कैसे गाइड करो उनका पेरेंस को मैं कैसे गाइड करो इक अवेरनेस बात कम लोग के बास है हर में ऐसा लगते हैं कि जैसे स्पोर्ट एक एक्टिविटी जरूरी है या डांसिंग सेखना माब आप चाहते हैं कि बच्चे को आना चाहिए वो भी एक व्यक्तित्पके विकास का एक हिस्सा है लेकिन ऐसी चीजों को प्रतिष्णा मिलने में सदियों की एक पुर्शार्त अगर देखने जाए हमारा बेश स्पोर्ट में हमेशा बहुत आने रहा आज की दिन भारत का वन आफ दा मोस्ट पॉप्लिर स्पोर्ट क्रिकेट है पर अगर 1983 वारी वड़कप नहीं जीती तो में भी सब लोग उतना क्रिकेट में नहीं जाते और अगर में भी देश में सब लोग वो बनना नहीं चाहते सर गेमिंग पात्या साल पहले ही शूरू है और आज काफी लोग है इंडस्ट्री में कम्यूनिटी में हमारी जैसे गेमर जिन्हें में भारत को रिप्रेजेंट करके नाम कमा है तो सर आई तिंग आज कोई गेमिंग के लेगर ये पूछे क ये क्यों करने तो मैं उनको यह जोब देता हूं कि इसको आप साइड हसल रखी जो लोग सोचते अन और्थोडॉक्स है बेकार चीज है टाइम बेस कर रहे है लोग अपना उसको करके आप प्राइम मिनिस्टर अभी हम लोग प्राइम मिनिस्टर सर के रेजिदेंस में तो जाके उनसे बैटके एक राउंट टेबल में बैटके उनसे बाते कर सकते हो तो वह बहुत अन्रियल था और फॉर लोग अब गेमिंग को एक अलग नजरिये से देखें कि हाँ ये भी कुछ है और इसमें भी कुछ करा जा सकते है इस गेमर मैं कौंगा कि यह मैं इंपोर्ट आपकी दुरुष्टी से मुझे बताने जैसे कोई चीज आपको लगती है यार आपको कि मन में प्रस्ना है तो आप क्या कोई रेगुलेटरी बॉड़ी हो सकती है रेगुलेट सब्द ठीक नहीं होगा वरना सरकार का सभा होता है हर चीज में हार दालदा है सरकार का मूल न सारे बंदल लगा गर गुल को अलग करो दूसा है आप चीज को सम्झो समझ करके हमारे देश की रिक्वार्मेंट के है उसको मोडिफाय करो उसको कुछ कानून नियम विवस्था के अंदर ठाचा मेहलाओ उसकी एक प्रतिष्ठा बढ़ाओ अगर प्रतिष्ठा बढ़ जा मेरी तो कोशिश है कि देश की स्थिती इतने आगे ले जाए हम कि 2047 तक खासकर के मध्निम्वर के परिवारों के जिनगी से सरकार बिलकुल बहार निकल जाए वरना यह कागर लाओ वो कागर लाओ यह दो यहां क्यों गया वहां क्यों गया उसे में जिनगी फजी हुई है स्पोर्ट को बहुत टेक्निकली जैसे स्पोर्ट सारे इंटिफाई हुए एक अलग सारे इंटिफाई है कि स्किल बेज गेमिंग है इसमें कोई पैसो का गेम में पैसे लगा कि पैसे जितने वाला खेल नहीं है सब को पता चल जाता है यह अक्रॉस ऑल गर्मेंट बोडी ज कि सरकार आपके उसमें इसको कोई बंदिस की जरूतनी खुले महीं जाना जाए तभी जागर गेगे फले फुले अगर बंदिस आएगे तो नहीं होता क्या आपको एफेस करना पड़ता है गेमिंग और गैम्लिंग इन दोनों की लड़ाई आपके सामने आती होगी तब जैसे हम अलब गेम्स केलते हो काफी अलग रहती है बट वैसे समझ जाए अच्छा ये कौम जैसे बूडो खेलते वैसी कोई गेम होगे बट वैसा नहीं हो हम कह सते है कि चैस जैसी एक कॉंप्लेक्स केम समोच भी खेलते है इसमें बहुत सी मेंटल स्किल्स भी चाहिए रह मुझे कभी मेल कर दीजिए ओफिस में एकजिटली क्या पर्ब्लम फेस करते हैं इसर लाइक पेरेंट्स को जब उनके बच्चे लोग बोलते कि गेमर बनना है पेरेंट्स लोग को समझ में नहीं आते कि एक्चल गेमर क्या होता है क्या करता यह गेमिंग मतलब गेमिंग ग आप नहीं सकते हैं अट तो उनको आप आप सही रास्ते पर ले जा सकते हैं इस ज्लिए जाना है तो आपको लगता कैंँ यह ओंग रो पढ़ा करो और क्या क्या बाते आप उडा सोचते हैं कि जिसको था करना शीं आज वाटे नहीं तो मैं तो साफ होता है अगर तुम्हें मेरे जैसा बनना है तो जैसे मैं चला वैसे चलो मैंने कॉलेज किया कॉलेज के साथ किया मैंने जॉब करी मैंने जॉब के साथ किया जब तक नहीं चला मैंने ऐसा नहीं करा कि सब दुनियादारी छोड़ के मैं बस लगे रहा कि यही क काम करेगा यही काम करेगा आज की टाइम पर गेमिंग एक स्पोर्ट मतलब उसमें दो कैटेगरिया जैसे इस्पोर्ट में आप कंपीट करते हो और कॉंटेंटेशन में ऐसे हम गेम के अरांड विडियो बना रहे हैं उसमें चार दोस मिलके कुछ पन करें तो बो लोग देख उसका लाइब स्क्रीनिंग और करके के बाद में चोटा सा बीलियो बनाना इसमें तोड़ा रंग भर देना वो और तीसा जो महत्वकुन है कि गेम इटसल्फ बनाना कैसी हमारी जो गेम से जो बनी है अब तक जो आई है उसकी क्या तो अभी I think 2020 मैं आपने स्टेट्मेंट अभी प्रमोट कर दाए तो उसके बाद एक तिक काफी इंप्रूमेंट आया उसमें और जो वो पूरी इंड़स्ट्री उसमें भी काफी स्कोप बढ़ा है इंदुस्तान की कौन सी थीम है जो लोगों को अकरशित कर रही है या आप लोगों को लगठाए गे एक लिक कर सकत जो वेस्टन वल्की आते हैं उसमें तो मारो काटो दोडो भागो यह यहां जो नहीं किसे ने उसमें माइंड अप्लाई किया अभी डेवलोपमेंट में जो बोर्ड गेम्स हमारे पुराने खेले जाते से जैसे जैसे अश्टो चोक्टी कर केक गुजराती में चोटे से बहुत बड़ी चर्चा करती हैं, ग्लोबल वार्मिंग के, क्लाइमेट इशूज है, दुनिया में अलग अलग तरीके अपनाए हैं, मैंने दुनिया के सामने अलग विश्य रखा है, मैंने कहा है, मिशन लाइफ, और लाइफ सब्द से मेरा मतलग है, लाइफ स्टाइल फर एन्वार्मिंट, अगर माल दीजे मैं ऐसी गेम बनाओ, जो क्लाइमेट की चैलेंज को कैसे हम, मिट्वित करेंगे, कौन से रास्ते होंगे, किस-किस रास्ते से लाइगे, किस रास्ते से ज्यादा सफलता मिलेगी, सरवता मिलेगी, स्वच्छता के विशय को लेकर कही गेम बने और हर बच्चा कुखे ले, भारत के जो वैलूस है, वो नई पीडी उसको जीना सिखे, उसका महात्पर समझे, और उसको बैक्ग्राउंड इंफर्मेशन मेले, जैसे हम सभी को गेमिंग इंपरेंसर का जाता है, वैसे आप इंडिया के सबसे बड़े इंपरेंसर है, जिसके बार सब संथे मानते हुए है, अब आपकी इबार आएगी, तो मुझे लगते हैं, लोग इस वे में सोचेंगे, सर यहाँ पर जो आप कहे रहे हो ना, तो मुझे बाएगी, अब आप इंडिया के बाएगी, आप गेम डेवलमेंट में हुसो, तोड़े से एसे गेम्स डेवलप करो, जो आमारे कल्चर या इंडिया, कैसे चलता है या हमारा क्लाइमेट या वड़ेवर जोग्रफी इन सब चीजों को देखकर ऐसे गेम्स बनाओ एंड उन चीज को हम लोग पुछ करने की पूरी कोशिश करेंगे तो इस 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 संथिंग डाइब टेक फ्रॉम क्या open source game को हुता है कि game है उसमें दोबबनाना है तो फिर हमें पलाग बनाना है तो फिर हमें open source करें और उसमें नहीं नहीं चीज़ों को जोड़ने के लिए उसको open करें तो हो सकता है करेक्टर के उपर कोई बनाया तो लोगों को अब ओपन सोर्स है आप नहीं नहीं चीज़े लेकर आई तो हो सकता है वह हमारी टीवी सीरियल जैसे काम है वारे टीवी सीरियल को एंडी नहीं है जोड़ते जाते हैं सार हम लोग में वैसे थोड़ा खुछ आपके लिए सोच के रखाते कि आपको इतना कुछ सिख्या आपको अम लोग गेमिंग का थोड़ा डिक्शनेरी आपको सिखाना चाह रहे तो सार एक गेम है जो मित्पैट आप सुझा ज़ादे हम लोग क्या इसी निए अपने खर्मिया अब देखे सरकार में जाए तो सरकारी जो अधिकारी होंगे वो शौट फॉर्म में बोलेंगे भी बोलते हैं भार्टी जंदा भार्टी में वह जाता है अब आपको एक जो वर्ट्स तो आम लोग बताके जाएंगा आप हमें पिल बताएगा कि आप कौनसे सेंटेंस मों उसको यूज करेंगे अचा है मेरा एक शब्द है पीटु जीटु मेरा वो पीटु जीटु सब्द ही है प्रो पीपल गुड गवनांस पीटु जीटु अचा एक और है नूब नूब का मतलब होता है कोई ऐसा जिसको कुछ बहुत मैनत करने के ब ग्राइंड करके वर्ड होता है तो यह तो खेर आप गेम में भी इस्तमाल कर सकते हैं आप कहीं भी इस्तमाल कर सकते हो ग्राइंड मतलब सर महनत करना हो गया बेसिकली जैसे अगर मैं माइनक्राफ्ट खेलता हूं तो मुझे उसमें एक एक चीज़ सीख लिए ग्राइंड करना पर तपना है तपना हिंदी में आसान भाचा में तपना और इस दूसरा है जीटी है गोट तू मतलब हम जनरली करना है तो हम टाइब करते हैं जीटी मतलब अवे फ्रॉम कीबोड यानि कि आप गेम खेल रहे हो चार लोग एक टीम में एक साथ खेल रहा है अचानक से मम्मी ने बुला दिया कि खाना रेडी हो गया तो वो फोन इदर ऐसे छोड़के जाएंगे तो मतलब गेम हार जाएं करते हैं और सबस्क्राइब करते हैं आप जैसे मतलब हमारी और आपके उंपर में काफी देप्रन्स हो लेकिन फिर भी अपने किसको किसे बताई है मैं अपने करें जैनी हैं मैं कलर करके बाएं थालोगों के लगें बैचोड़ू तो अपने एक मुझे याद है मिजब बाद बात चीज़ बात चीज़ बात शाएं आपने जब सिंपल चीड़ मोई लाइक शेयर शाब्स्राइब सब लोग पाग एगां अब इस वोग गुंडिया डबो जै बहुत पहले से राफ देखे रहा है डबो तो वह मैं क्या कहते है नमो ओपी इस लगया है तो आपको सबसे लादा है और सबसे लादा पाबर सरभी कुछ आपके साथ गेम इस चाले नहींते हैं तर आपको गेमिंग तिकाने के लिए अप पहनाता हू कि आपको इस अपको आपको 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 जोड़ कर रहे हा उन्या मतला फिरस्ट गो में जी ससाफ से अनोने किया वी वर माइंड ब्लोव या कि अजर गेमर आज कुछ हो गया है वाओ यह यह शो अगल में लिकिन सब अच्छ यह देखिए, राइट नीचे आना है नौ किसी को नहीं मिल सकता है, उतना मुश्किल है मिलना जो मोका हमको मिला तो तो इस विल भी बेस्ट मोमें आफ मैं लाइफ वेर वी प्लेट गेम्स अब अंदर चले जाएए यहां से, देखिए अब यहां पर आ गया, आप स्पीड भी बढ़ चुकी अब मैं बहुत खुश हूँ क्योंकि यह एक अग्डेम गेम है, फॉर्स तैंग, मतलब सवर केल रही मार्बूर केल रही क्या बधर हुख भी Miguel इतनी है कि अई ने गेम तो बहुत बड़ा है इनको मिलेगा एक तृषोल मिलता है यहां पर तो फो त्रिषूल यहिए बढ़न आपर तो जैसे है इनोंने ctting तो U-T meil जाएगा अब इनको पहला अधियार अपना विंट मिल चुक है अब यह लेके वह आगे लॉड विश्णू एंड माधुर्गा के गाइदेंस से अपने भाई को बचाएंगे यह पूरे गेम का शुरुवात और पहलू है एक बात तो है हम लोग इतने टाइमस में इंस्पायर कर रहे लोगों को गेनिंग करने के लिए आज आपने अपनाएं आयुर्वेदिक रूप मंत्रा इसमें है क्यूकंबर के प्यॉर एक्स्ट्राक्स जो नाच्रिली चेहरे को बॉश्चुराइज रखे ताकि पिंबल्स और डेट स्किन जैसी प्रब्लम से मिले रिलीव रूप मंत्रा आयुर्वेदिक फेस्वाश ये कोई कॉस्मेटिक नहीं आयुर्वेदिक कोशिदी है इंडिया का सबसे बड़ा एलेक्ट्रोनिक सेल शुरू हो चुका है इससे बड़ा से शाहिद नहीं मिलेगा टीवी, लाप टॉप, मॉबाइल, फ्रिज, वाशिंग मश रूप मंत्रा आयुर्वेदिक फेस्वाश ये कोई कॉस्मेटिक नहीं आयुर्वेदिक कोशिदी है जोडों का दर्द भले ही परिशान करें पर नूरानी तेल का साथ है तो जिंदगी क्या बात है तकन पर नैनी का मशूर और एक को ट्रेटमाक देख कर ही खरीद आसे बा क्या बात है लोग कुछ चीजे लाएते आप से साइन करानेक लिए वमारे गेमिंग चे जोड़े आप दोड मिनिट विराजमान हो जाते तो टेबल पर फॉर्श और नमो उपी आप लोग ये काम शुरू किजिए हारे को कहिए कि खुद की सिगनेचर अपनी मात्रु बास्ता में करें लोग अब गेमिंग को एक अलग नजरिये से देखें कि हाँ ये भी कुछ है और इसमें भी कुछ करा जा सकते हैं ये पहला दीजिए का अच्छा है इसको पहनो गए ये मितुझा मोर जरू नजरू करें जरू नर्थ डर्ड़ें से और ये इसर देयुन में। ये फर्टव में आपके विसलिसे पहाँ साथ है ये येजिए ये है पैलिये आट्स अब डियन गेमिग पीक को कि टुधे ब्लीय तो डिशय में फालि थो ए इसले हैं तिक इलित क प्रॉष्ट है यह सबस्केंट करा में चान्या। ममी पापा तुम्हारे पेटा मुटी जी पेसाथ मिलका है आप देख रहे हैं भारत का सर्वश्रेष्ट न्यूस चैनल भारत समाचार आप देख रहे हैं भारत समाचार और मैं हूँ आपके साथ नन्यूस चैनल भारत समाचार की नवरात्री का आज पांचवाद दिन है और आज कि दिन मा इसकंद माता की पूजा की चाहती है मोक्ष के द्वार खोली बाली माता परम सुगदाई होती हैं मा अपने भगतों के लिए कहा चाता है कि समस्द एक्षाओं की सदेव पूठी करती हैं मा की अगर बात की चाहे तो इसकंद माता की चार भुजाएं हैं और कुर्ता वो शुर्य वड़ हैं कहा जाता है सुब्रे वड़ हैं उनके पास युक कमल के आसन पर विराजमान रहती हैं और इसी को लेकर देखे आज हम बातचीत करेंगे और आपको बता देख एक एसकंद माता की बात की चाहें तो इनके साथी इनका वाहन सिंग होता है और इसी के साथ आए जानते हैं कि चैत्र नवरात्री के पांश्वे दिन पूजा फिधी मंत्र भोग महत्व क्या होता है आर्थी के बारे में साथी आज का कुछ सयोग बंदा है इसी पर आज हम बात चीत करेंगे लेकिन इसे पहले आप जाने हैं कि मंदिरों में देखें सुबह से ही भक्तों की भीर लगी हुई है मा के दर्शन के लिए भक्त आतुर रहते हैं और वो सुबह से ही लंबी-लंबी कतारे लगाए रहते हैं मंदिरों में मा के सिर्फ एक दर्शन के लिए तो सुबर से ही आप देख रहे होंगे कि देश भर के तमाम जो मंदिर है उसमें भी लगी हुई है बात की जाए तो श्रधालू अपनी श्रधा लेकर मा के पास पहुंचते हैं अपनी मनुकामनाओ को लेकर अपनी आस्था को लेकर और कहते हैं कि नवरात्री में मा दुर्ग तो देखिए आज हम इसी के बारे में जानेंगे कि आज का क्या कुछ पोजा विध्य विधान है मंत्र क्या है सायो क्या कुछ बन रहे हैं और हमारे साथ जुड़ गए हैं महराजी प्रेमोर्टी महराजी हमारे साथ जुड़ गए हैं बहुत बहुत स्वागत है आपका महराजी भारत समचार पर आज देखें नवरात्री का पाँचवा दिन है और कहा चाता है कि आज के दिन मा इसकंद माथा की पोजा की जाती है क्या कुछ आज का दिन विशेस बना रहा है? इसकंद माता इसका नाम है तोसी जहां भगवान सिब के पत्र जिनको का टेकित अजाता है जिस तरानन का जाता है बुड़ बनाता के नाम से भी आधा है और जो भी माता आए है अपने के पत्रों के साथ माता की उभ्यास्रती है अर्चना जो मदुर्ता है उन्तों से जीवन की जो मदुर्ता है वो मदुर्ता बढ़ती है और पत्र के जीवन सभी बिद्व वादाओं को माता दूर करते हैं और बगवती इसकंद माता और इसकंद माता को गोरी भी का जाता है और इसको इमाल-ए-राइपरवत की पुस्त्री होने से उनको पारवती के नाम से भी जाना जाता है और जो की सादक बगवती की आराधना करते है तो उनके जीवन के जो भी विकार है तिन वादाए है तो सबतूर होती है और भगवती का जो रूप है भगवती के चार हाथ है उन चार हाथों में भगवती अपने दो हाथों में अपने दो हाथों में उस्पकवल लिये रहती है एक हाथ से इसकंद अपने बालक सणाने को लिये रहती है और भगवती एक हाथ से आसिरवात की मुत्रा बक्तों को दी और बगवती सिंगास्तन गतां निठ्यम पद्वान स्थाकरत वया सुभदादस्तु सदाम डेवी इसका लवाता यसोश्त रियू जिस्परकार बदुक्षीं के आसन पर राजमान है और बगवती के हांगों में अदुनों हाथ में निठ्यम खितकरत वया यानि दौनों करों में सब्सक्राइब करते हैं और इसकंद माता है वो यस देने वाली है और इसकंद माता की गोद में इसकंद माता है वो यस देने वाल रूप में रहते हैं तो जोने इससे दाली आच वाली है चलते हैं मुक्यमंत्री योग्या अदितनात के पास इस वक्त वो लगनों में मौचूद है यह सीडी तस्विर आप लगनों से देख रहे हैं मुक्यमंत्री योग्या अदितनात इस वक्त वो रुडवारे में मौचूद है यह सीडी तस्विर हम आपको लगनों से दिखा रहे हैं दिखे मुख्यमंद्री योगी आदतनात को आप देख रहे होंगे और उनके साथ तमाम लोग मौचूद हैं और रुद्वारे की ये तस्वीर आप लखनों से देख रहे हैं जहां पर मतरदेश के सियम मौचूद है आप लखनों से देख रहे हैं जहां पर मुख्यमंद्री योगी आदतनात को नसर आ रहे होंगे मैं आज आपको खासा साज्या दिवस मिसाखी पर की बहुत बहुत बदाई देता हूं आप सभी जानते हैं कि 1699 में उस समाज की दुर्दशा को देखते थे इन्होंने पांच प्यारों के चेहन किया पांच प्यारे जो अलग अग जाते हों के थे अलग अग प्रांतों से थे उन्होंने आकर के गुरुमारा के समक्ष अपने शीर भेड कर दिया और उसके बाद तो देखे चेत्र नवरात्री का आज पांच वाद दन है और हम आचारे जी से पूजा विधे विधान को समझ रहे थे हमारे साथ आचारे जी मौजूद है अचारी जी देखे अब आज चैत्र नवरात्री का पाँचवाद दिन है माता इसकंद माता की आज पूजा पाट क्या जाता है क्या कुछ आज के दिन सयोग बन रहे हैं और मा को कौन से भोग लगाने चाहिए आज के दिन अब आज जी तुछ है जो माता की बन रहे हैं इनका जो भोग रहता है जो विशेश करके शीता अफन जानी बन जाए तो कमल पुस्पसे बगवती की हम अरकन कर सकते हैं प्रीवाटि के साथ में भोग लगाया जाता है और भगवती को विशेश बोग में जो बिद्या और बन की कामना करते हैं वो हरी इलाइची बगवती को हरी इलाइची और एक लोग का जोड़ा बगवती को लागा सकते हैं भोग के रूप में और भगवती के जो और भगवती की पूजा आरागना जो भी भगत अपने माता और फुत्र में निकरके भगवती को फीरता भोग लगाए और माता एक लोग का जोड़ा और फुत्र दो लोग जोड़ा गवती की प्रसादी जो लगाता है तो इसका एक उत्र की सारी वितने माताँ हैं तो कि भगवती तक सर्व मंगल बांगले तिलेष सरी से वsung कित जब नहीं लिए और जब हम अपनी सोजाता थाल सजाएंगे तो उसमें हमारे पास में कुझा के इस हाल में दीपक होना पीला खुस्प को इससे हम भगोती का फुजन करें और अपनी कामनाफ को लेकर के अगर चो माता है अपने बालकी दीर्ग आई चाहती है और वहाँ पित्यावान बने ऐसा चाहती है उसकी अलंबाई का उसके तीन गुना रागा करके और वहाँ उस पर उतार करके जो भगवती के चोड़ों में रखती है और सांग को सूरिय अस्तोंने से पहले उसकी कलाई पर वांती ही ने तो उसके सारे विद्न बादाएं दूर होती है आचारे ची आज के दन कौन से मंत्र का चाप करना चाहिए जुसे मा इसकंद माता प्रसन हो जाए ऐसे तो सबसे सरण मंत्र है प्राय सब जानते है तो भगवती को भोरी का जाता है जिस प्रकार मैंने भी भूला था इस मंत्र से हम भगवती का अर्चन कर सकते है अर्थवा हमारे पास में तो लवाड मंत्र है उसमें नो अप्षर है अचारे ची आज के दिन पूजा पाट का अपने विधी विधान वे बिताया आर्थी कैसे कान नो अप्षर है चाहिए और कौन से ब्यंजन जो है लेनी चाहिए जो लोग उपवास रहते हैं आपने बहुत सुंदेंगे जाहे इस परकार बगवती को हम आज पीले कुछ पर अद्वा पीले खल को प्रदान करते हैं उसी परकार हमको भी जब हम अपने साम को शुर्य अस्त्त के बात में जब हम वगवती का अर्शन वर्दन करेंगे उसमे हम प्रियों कि याद करेंगे कि हमारे पास में जो भी खिलार।। उसमे कफिलार की बहुता है। कि अचारी ची अब हम आपसे यह जाना चाहेंगे कि अलग-अलग राशियों पर माता इसकंद माता की क्या कुछ आज प्रभाव पड़ रहे हैं पर माता इसकंद माता का गण है और बस्तियाब ही है तो हम आज की जो मुख के राशियों चाहें बना करके रख रहे हैं ओ हाँ सभी आज भगवती के नमाड मंत्र का जब करेंगे तो कि आज सनवार के दिन यह जोग बन रहा है जब भगवती स्कंद बाता की पूजा सनीवार के दिन की जाती है तो उसका फले अधिक बढ़ जाता है तो उसके रासी के जो जातक है वो भगवती के नमाड मंत्र का आज जाब करें और मेस रासी वाले भगवती के दुम दुरगाई नमहका जब कर सकते हैं ब्रसब रासी वाले भगवती को भोग लगाकर के राती करके भगवती के किलिम सक्दका भी जब करें तो उनके जीवन में मंगस्ता रहती झेंगराऑधी के ऑता है अशारेचैब हम आप से यह जाना चाहेंगे कि जो भगथ हमारे उबवास है फल और फूलों का बड़ा महत्वा होता है तो आज के दिन वो फल और फूल कौन से चढ़ाएं? फल में मैंने बताया था फल में बगवती को केलेता और अनारता और बगवती को आज इसका जो है बगवती अपने हाथ में दोनों हाकों में कबल का फुस्प लिए रहती है तो मारे पास बन गया तो कबल का फुस्प अधवा हम बगवती को कोई भी पीला फुस्प अरभ सकते है ची आशारेची देखें का जाता है कि मास्कंद माता जो होती है वो संतान सुख प्रापती के लिए होती है तो जो माताई परेशान रहती हैं वो क्या कुछ आज विशेस करें माताओं के संताल नहीं होती, प्राप्त नहीं हो पारी, वो लॉंग का जोड़ा और अनार के दाने निकाल कर गए, भगवती को भोग के रूपे अर्पेच करें, तो उनके जीवन में जो संताल वादाएं तो रूपन जाती, माताओं के संताल नहीं है, माता अपने हाथ में अपने पुत्र इसकंद को बाल रूप में लिए रहती है, तो बाल रूप में और यहां माता हमको पित्या और पुत्र देने वाली है, और माता इसकंद के साथ में, माता का जो भी जिनके पुत्र नहीं है, अत्वा 32 समस्य रहती हैं, पुत्र होने के बाद में महम्रत्यू हो जाती है, तो ऐसी दी माताओं हैं, वो आज बग्वती स्कंद माता की अर्षन करें, बंदन करें, तो उनसे जो संतान वादाएं हो र जाती है, और सात्मन में को पायो और बता दो, जिन व्यक्तियों के कारूबार नहीं चनपा रहे हैं, तो वहाँ लॉंग, पपूर और अमरतास के पूल मिला करके, बग्वती को चानवाद मंतर से आउती रहे, तो उनके ब्यापार में बर्तत होती है, और उनको पीचर जाती है, बहुत सारे भग्त उपवास रखते हैं, ऐसे में क्या कुछ और विशेश सयोग बन रहे हैं? अगर किसी को कोई मंतर नहीं आता, किसी को कोई पूजा का बदान नहीं आता, तो मुझ की चीज़ी है कि इसके पास में आसन होना चाहिए, और वीपक हमारे पास को होना चीए और हमारे पास में जलका पास होना चीए, अगर हमारे पास में बगवती ने कृपा किया है, तो हम अपने बगवती के अनुसार केले का फ़क अद्वा हम कोई पुष्पर और हमारे पास में भगवती को फुष ना हूँ तो दो किसमस का हूँ लगा करके और अपने पास में आतन विचा करके. क्यों बिना आसन के पूजा प्रिकार नहीं होती है क्योंकि हमारे यहाँ पूजा का विदाना आसन से सुवारम होता है हमारे यहाँ पूजा भी प्रारमा आसन से होती है और भगवती का आसन भी सिंग है तो वो सिंग रूप में भगवती पराजमा रहती है तो वहा हमारे जिटने भी तुलकुड हैं, जिटने भी विकार हैं, उनसे भी विकारों को जूर कर देदी परिशे त्यास करना चाहिए कि हम दर्थ करते समय किसी मादत पतारत का सेवन नहीं है और हम बार बार जल्वी न पीने वह मर दो भाता से लिकी और जब कम्जौरी आती हैं तो ब्रत में सोया भी नहीं जाता तो कोई भी माता नो सोय कोई भी जात articulate साथ अब नंना जोय ऑफ प्यास करें मांसत्री रूप से तारी रूप से हम अपनी क्रिया के मनसे वानी से हर समय वापति खायत ही अडाधना करते रोगे और हमारी बाड़ी से किसी को कोई कर्ष्क न वो और घद्वती के रुप का हम चंतन करते रहें तो इसके साथ हम पर वर्वती किरपा करते ही है आचारे जी पहुत बहुत धन्यवाद है आपका हमारे दश्कों को पूजा पाट विधे विधान बताने के लिए तो देखे हमने आचारे जी से जाना के किस तरीके से आज किरदन पूजा पाट किया जाता है क्या कुछ मा एसकंद माता के आरती और बंतर जाप रहें नवरात्री इस वेशन में आज के लिए बस अतना ही कल फिर होगी आपसे मुलाकात तब तक के लिए देखते रहे भारा समचार इंडिया का सबसे बड़ा एलेक्ट्रोनिक सेल शुरू हो चुका है इससे बड़ा सेल शाय नहीं मिलेगा टीवी, लाप टॉप, मॉबाइल, फ्रिस, वाशिंग मशीन, किचन अप्लाइंसे सब पे पाईए बेस्ट डेल्स सिर्फ ब्रिलांस डिजिटल के टिजिटल डिजिटल डिसकाउंट बेज़ में चादी का किचिन महके जहां, कोल्डी किचिन किंग मसाले हंडर्ड पसेंट हो वहां जहां जाए रिष्टा बढ़ाए, कोल्डी मसाले अब जिन्दगी चलेगी नहीं, दोडेगी बच्ची के नाले में डूबने से हुई मौत, दो गंटे से रापता थी बच्ची, नाले से निकालने के बाद परिशन बच्ची को ले गए अस्पताल, अस्पताल में डॉक्टर्स ने बच्ची को बद्भोशित किया रायब रेली में हुआ दर्दनाग सड़क हाथचा, तेज अबतार डीजियम वकार में आमें सामें जोर्दा टकर, हाथचे में कार में सवार एक मट एक की मौके पर मौत, वहीं पर तीन लोग गंपी रुट से खाया ग्रेटर नोड़ा में एक्सिस वेपर स्टंट करते हुए नजरायत दो युवक तेज अफ़तार गाड़ी की खिड़कियों पर बैट कर किया स्टंट, वाइरल वीडियो में जान जोखिम में डालकर एक्सिस वेपर तेज अफ़तार गाड़ी से स्टंट किया गुर्णपुर में सिर्फिरे युवक की कर्थूद चिकज़क के घर में घुसकर चाको से तावर तोड़ हमला हमले में बुज़र गुमाहिला उसका पोत्र गायल पोले समलावर की गिरफतारी और घट्ना की कारणों की जॉच में चिटी शामिली में बीएस्टी परत्याशी की सभा में वोट्रों का धंकाने का वीडियो बारल कराना लोकसभा से बस्वा परत्याशी स्रीपाल राळा के सामने एक दवंग ने दलित वोट्रों को धंकाया भरी चोपाल पर गाली देते हुए वोट ना करने पर देख लेने GOD कायनपुर में लोकसवा के चुनाओं के भाइज एक महिने बचे है और इसी बीच वैश्च समाज के लोगों ने आरोफ लगाया उनके वैश्च समाज के लोगों की संख्या को घठा कर आयूप को भीजा है या आरोफ प्रेस क्लब में एक प्रेस वारता के दौरान लखाया ग अज आयोजीत समावों में उत्तर प्रदेश सरकार में मंत्री मंदल के मेरे सयोगी सर्दार बहुदीप सिंग उलक जी भारती जन्ता पार्टी महानगर की अध्यक्स सियानंद दिवीदी जी भारती जन्ता पार्टी के बरिशनेता सिनीरस सिंग जी अध्यक्स गुरुद्वारा प्रबंध कमेटी लखनो सर्दार राजिंतर सिंग बंगा जी प्रधान सेवादार गुरुद्वारा नजरबाग अयुध्या बाबा महेंदर सिंग जी अध्यक्स अन्पसंक्य कायों के सदस्य सर्दार परविंदर सिंग जी सर्दार हर्मिंदर सिंग जी अध्यक्स गुरुद्वारा समिती सर्दार तरंचीत सिंग मकड जी आज की इस कालिक्रम में पस्तित सरी पैनों और भाईयों आज ही के दिन सन सोना सो निन्यानिवे में गुरु गौविंदर सिंग्री महाज ने देश और धर्म की रक्सा के लिए जिस सक्ति पुझ के रूप में खालसा पंत्य की अस्तापना की आज गुरु माराज की किरपा से वा दुनिया के अंदर बिना रुके बिना टिके बिना जुके धर्म की इस दुचा पताका को बड़े गौरों के साथ आगे बनाने का कारे कर रहा है बैसा के काय पावन पर्व हम सब के लिए खालसा पंत्य की अस्तापना दिवस के रूप में एक नई प्रेणा और प्रकास का सोथ है इस उसर पर पुरे प्रदेश वासियों को सभी सिक्व पैनो और भाईयों को इस पावन पर्व की मैं हिर्दे से बढ़ाई लेता हूँ हम सब जानते हैं कि जब धर्म खत्रे में पढ़ने लगया देश की सुरक्सा खत्रे में पढ़ गई उस समय गुर्बोविति सिक्व की महराज को लगा कि समाज को जाती पात इसे मुक्त एक ऐसी विवस्ता चाहिए तो इस संपूर समाज को सुरक्सा भी दे सके और संग्रक्षण भी दे सके उस समय की तमाम ऐसी कुरूतियां थी जिन कुरूतियों का सामना करते वे दुरू कारे होना था और इसके लिए उन्होंने जो लीला रची वहाँ एक नए पंथ के स्रजन का अधार बना वहाँ खालसा पंथ की इस्थापना दिवस के रुप में वहाँ दिवस पुरे समाज के लिए स्मर्ड़ी हो गया हम सब जानते हैं गुरू गोविति सिंग्जी महराज ने और सिक गुरू ने देश और धर्म की रक्सा के लिए जो योगता दिया वा नकेवाल उस समय के लिए बलकि आज भी और भौश्य की लिए भी हम सब के लिए पेड़ा का एक महतपोर्ण केंदर मिलतो है आप सुनण करिए गुरू गोविति सिंग्जी महराज के लिए चार-चार पुत्र देश और धर्म के लिए बलतान हो जाए और तब भी उन्होंने कोई किसी भी प्रकार का अफसोस करनी की वजाए बड़े गर्व के साथ कहा कि चार वोई तो क्या हुआ जीविति कई हजार ये भाव था गुरू गोविति सिंग्जी महराज का और मैं बढ़ाई देता हो आख सब को कि जो सिक्वद्गों की कट कई दस्कों की मांग थी कि गुरू गोविति सिंग्जी महराज की इंचार साथ जातों की स्मिर्टि को बाल बीर बाल दिवस के रूप में मनाया जाए प्रणानमंत्री मोदी जी ने 26 दिशंपर की तिखी बीर बाल दिवस के रूप में पुरिबेश के अंदर आयोचित करने का जो डिड़ने लिया हम सब इसका विदंदन करते हैं प्रणानमंत्री मोदी जी के प्रती आभार भी ब्यक्त करते हैं यह हमारे यवाओं के लिए एक नहीं पेड़ा है देश और धर्व के लिए जो भी योगता देगा समाज उसके प्रती इसी रूप में नतमस्तक होगा जैसा हम लोग बीरबान दिवस के रूप में गुर्गोविद्य सिंग्जी के चार-चार उन सापजादों की ब्रणात दिवस की रूप में हम उनका स्मण करते हैं और उनको नमन करते हैं ऐसे ही अंड्यनेक उद्धर्ण है जो हम सब के लिए एक नहीं पेड़ना होती है आज का दिवस भी हम सब के लिए एक नया पेड़ना है आप सब जानते हैं कि देश के विभाजन की कीमत क्या होती है गुरो नानक देश जी की पावनस्तल करतार कुर साहिब वहां पर जाने के लिए कितना हमें पापड़ बेलने पड़ते हैं और किती तकलीपे होती थी लेकिन उसे एक कोरिडोर के रुप में विक्सित करने का कारे भी मोदी जी के आने के बाद हो पाया और आज उसको भी एक नया सुरूप दे करके लोगों को अपने अदीद के साथ जोड़ने गुरु परंपरा के परती सम्मान का भावब्यक्त करने का एक कारे प्रारंब हुआ है यह देश आगे बढ़ेगा हमारा यह देश शिक्गुरुओं के परती उनके योगतान के परती उनकी पेड़ा से जो देश के अंदर धर्म के लिए बलतान हुए हैं उसके प्रति सदेव कृत्गिता भाहों से लिडिक रहेगा और उनके प्रति सदेव इस बात के लिए कृत्गिता के अपित करेगा किसका लखंड में सिक गुर्वों का यो योगदान था वह आज भी हम सब को एक नई उर्जा का संचार करता है आज जवन खाथा पंथ की इस्तापना दिवस को बैसा की पर्व को शुरूप में हाँ पर इस पवित्र गुर्दारा में आयुचित कर रहे हैं लखंड वेसे भी सिक गुर्वों की तमान इस लिर्दियों से चुड़ावा स्थल है यहां पे गुर्व तेक बहत्र जी माराज आये थे लखंडों में ही उन्होंने कुछ दिन बुजा रहे थे गुर्वी मिसिंध जी माराज बच्पन में लखंडों में और पवित्र गुर्दारों का में रह करके उनका अस्त्रिवाद उस समय भी प्राप्त हुआ था मैं नौर वाईयों यह हम सब के लिए एक नई पेड़ना है एक नई उर्जा का केंद्र है आज की सौसर पर मैं आप सब को इस बात के लिए फिर से रहाई देता हूं कि जब तक गुरु परंपरा का नुस्णह करेंगे और जब तक गुरु मराज क्रे आदेसों का पालन करते वे मागे वढ़ेंगे हमें सफलता की नई उचाईयां प्रात्तों होंगी और जब भी उनकी अवहेलना करके हम उन्हें अपने व्यक्तिकत सार्थों के लिए अवहेलना करने का कारे करेंगे तो पतन से समाज को कोई नहीं बचा पाएगा और इसलिए मैं आज की सौसर पर आप सब कावहत करूँगा हमें गुरु परंपरा का अक्सर सा पालन करते हुए जो खालसापंध की अस्तापना के पीछे का हेट उठा उसके अमसार अगर आप कारे करेंगे तो नकेवल सिक्पंध भलकी भारत और धर्म उत्थान के एक नए आयाम को छूतावा दिखाई देगा आज के सौसर पर एक बार फिर से मैं बैसाकी और खालसापंध की अस्तापना दिवसकी आप सबको घर्दे से बढ़ाई देते हुए अपनी सुक्कानाई देता हूँ धन्यवाद जोडों का दर्द भले ही परिशान करें पर नूरानी तेल का साथ है तो जिन्दगी क्या बात है तकन पर नैनी का मशूर और एक को ट्रेटमार्क देखकर ही खरीद आसे वाह क्या बात है एकसेसे भी जरूरी क्या है जानते हो क्या सेहतमांद खाना मैं सिर्फ रागवभोग आटे की रोटी खाता हूँ और क्या चटपटा है राजिश मसाला प्रकरीए टेज मस्त्र सबरदस्त राजिश रागवभोग चक्याटा फ्रम मेकस अफ राजिश मसाले इंडिया का सबसे बड़ा एलेक्ट्रोनिक सेल शुरू हो चुका है इससे बड़ा सेल शाय नहीं मिलेगा टीवी, लाप्टोप, मॉबाइल, फ्रिज, वाशिंग मशीन, किचन अप्लाएंसे सब पर पाईए बेस्ट डिल्स सिर्फ व्रिलांज डिजिटल के डिजिटल डिसकाउंट डेज में वाव ये नमस्कार आप देखे हैं भारे समझवार और मैं हूँ आपके साथ नदिनी आदव वक्त हो गया है खबरे पहाड से कारू कलिते हैं खबर के ओर खबर देरादू से जहां पर यूपी के सियम योगी आदतनाथ का आच उत्रा खंड दोरा है सियम योगी हल्दवानी में जनसभा को संबोधित करेंगे एमबी इंटर कॉलिश मैदान में जनसभा का आयूशिन किया जाएगा जिसको आज संबोधित करेंगे मुखी मंत्री योगी आदतनाथ भाश्वा प्रत्याशिया जहभात के लिए सभा को संबोधित करेंगे योगी आदतनाथ के दोपहर बारे बज़े से जनसभा शुरू होगी तो यूक्यादतनाथ के दूबहर के बारे बज़े से शुरू होगी जनसभा आपको वदा दे कि मुख्यमंत्री यूक्यादतनाथ आज उत्राखंड के दौरे पर हल्दुवानी में वो जनसभा को संबोधित करेंगे 2024 लोग सुबह चुनाथ को लेकर लगतार देख रहे होंगे कि उत्रपदेश के मुख्यमंत्री यूक्यादतनाथ चुनावी प्रचार प्रसार में लग्ये हुए हैं और आज इसी बीच वो उत्राखंड के दौरे पर हैं जहां पर वो जनसभा को संबोधित करेंगे यूगी आदतनाथ के दोपहर के 12 बजे जनसभा शुरू होगी पतायश वारा की हल्दवानी की जनता को आज हो संबोधित करेंगे 2024 लोग सुबह चुनाव को लेकर MB Inter College मैदान में जनसभा का आयूशिन क्या क्या है भाश्वा प्रत्याश्य अच्वर भाट के लिए सभा को संबोधित करेंगे उत्तप्रदेश्ट के मुखे मंत्री यूगी आदतनाथ भाट चुनता पार्टी लगातार अब 2024 लोग सुबह चुनाव को लेकर तयारियों के साथ साथ चुनाव प्रचार में जुटी हुई है और देखे भाट चुनता पार्टी के तमाम जो दगज बड़े नेता है वो लगातार चुनावी रेलियां करें प्रचार पिसार करें जनता के बीश पे जा रहे हैं जन सभा को संबोधित करेंगे मुख्यमंद्री उट्टी आदितनार बारेभजे से उनकी जन सभा शुरू होगी तो है में इंटर कॉलिश मैदान में जनसभा का आयोचिन क्या गया है जिसमें मुखिमंचरी उग्यादतनाथ शिर्कत करेंगे कहाच्वारा है कि वो जनसभा को संबोधित करेंगे 2024 लोगसभा चुनाव को लेकर जनता के बीश में अपनी बात रखेंगे और कहाच्वारा की सरकार की जो सारी उपलब्धियां है वो जनता के बीश में रखेंगे और प्रत्याश्ची के लिए वोट की आपी भी करेंगे तो भाजबा प्रत्याश्ची आजए भट के लिए सभा को संबोधित करेंगे और कहाच्वारा की उत्राखंड के हलद्वानी में जनसबा को संबोधित करेंगे और जाला जानकारी की साथ सवदाता दिनिश हमारे साथ जुर्गय दिनिश क्या कुछ सेयारियां देखने को मल रही है देखे आज वो मुख्यमंत्री योकी आदितनात उत्राखंड के दोरी पर है देखे नंदिनी लगातार भारती जनता पार्टी चुनाव परचार में चुट गई है और खासकर नैनिताल लोगसुभा सीट पर जो केंद्री मंत्री अजय भट है उनके समर्थन पर आज रहनी करने के लिए यहां उत्रप्रदेश के मुख्यमंत्री और भाजपा के फायर ब्रांड नेता योगी आदितनात दो पर एक बज़े पहुंचेंगे इसके मुख्यमंत्री योगी आदितनात FTI में उनका हैलिकप्र उत्रेगा और उसके बाद वो यहां पहुंचेंगे और उनके साथ मुख्यमंत्री पुषकर सिंग्धामी और केंद्री मंत्री अजयभाट तो कि ननीताल लोगसभा से प्रतियासी भी है वो यहां पहुंचेंगे और उसके बाद वो एक पिसाज जनसभा को संबोदित करेंगे तो तमाम दगज उनेता उत्राखंड के दौरे पर पहुंचे और आज मुख्यमंत्री योग की आदितनात पहुंच रहे हैं काचरा कि वो जनसभा को संबोदित करेंगे सरकार के उपलब्धियां भी गिनवाएंगे जी बिल्कुल लगातार जो इलेक्षन है वो बिल्कुल अपने चरम पर है क्योंकि अब साथ दिन बचे हैं पोलिन के लिए लेहाजा भारती जनता पार्टी भी इसकी पूरी तैयारी में जुटी है और कॉंग्रेस के जो कंडिडेट हैं वो लगातार जिस तरह के कैमपेणिंग कर रहे हैं कहीं भारती जनता पार्टी उसको लेकर लगातार इन तैयारियों के बीच जो है अपने स्टार प्रचारकों को मैदान में उतार रही है और आज ही नेनिताल जिले में प्रिंका गाधी की भी एक रामनगर में रही है इसी जिले के अंतर और आज ही योगी आदेतिनात की यहां रही है तो लिहाजा समझा जा सकता है कि जो चुनाओ का रंग है वो कितना उपर है क्योंकि साथ दिन बाद कोलिंग होगी तो भाजपा अपने हर उस मुद्टे पर जो चेतर के काम है जो केंदर सरकार द्वारा किये के काम है उनको जनता तक पहुचाने के साथ साथ जो राजनितिक समिकरण है और जो मुद्टे चुनाओं में उट रहे हैं उनको लेकर जवाब देने के लिए आज उन्होंने सब्सक्राइब हो चुकी है और आज यूगी की रैली को देखने के लिए लोग पहुचे लिए चीत वाम श्रानकारी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका और अब खबर देहरादू से जवापर कॉंग्रिस महा सच्छे प्रियंका गांधी का उत्रा खंड दोरा है आज रूर्की और राम नगर में आज उजन सभा को संबोधित करेंगे प्रियंका गांधी प्रियंका गांधी की रैली को लेकर सारी तयारियां पूरी कर ली गई हैं आज कॉंग्रिस प्रत्याशियों के लिए प्रचार करेंगी प्रियंका गांधी तो देखे प्रियंका गांधी चुनावी प्रचार प्रसार में आज उत्राखन में रहेंगी बताय ज़ा रहा है कि वो रैली को संबोधित करेंगी कॉंग्रेस प्रत्याशियों के लिए वो जनता सेsınızे वोट की अपील खरेंगी तो देखे, लगातार सवाल उठाय जा रहे थे कि कॉंग्रेस के तरब से चुनावी प्रचार प्रसार नहीं किय जा रहे हैं लेकिन आज प्रियंका गांधी उत्राखन के दौरे पर हैं और आज वो जन सभा को संबोधित करेंगी राम नगर और रूर्टी की जनता को वो संबोधित करेंगी तो आज कॉंग्रिस प्रत्याशियों के लिए प्रिचार प्रसार करेंगे प्रियंका गांधी और कॉंग्रिस महासचे प्रियंका गांधी का आज उत्रा खंड दौरा है राम नगर और रूरकी की जनता को वो संबोधित करेंगी तो आज कॉंग्रिस प्रत्याशियों के लिए प्रिचार करेंगी वो उत्रा खंड के दौरे पर है और राम नगर और रूरकी की जनता को वो संबोधित करेंगी तो देखे उत्रा खंड की बात की जाये तो पांच लोक सभाज सीचों को लेकर धर्ब और जाद जानकारी के साथ सबताता आलोक हमारे साथ जुड़ गया है आलोक देखे आज प्रियंका गांधी बताय चारा के राम नगर और रूरकी की जनता को संबोधित करेंगी कि क्या कुछ तैयारियां देखने को मिल रही है तो अभी तक उत्राखंड नहीं पहुंचा था जिसके तहर तब ऐसा देखने को मिला है कि प्रियंका गांधी जो है आज उत्राखंड दोरे पर हैं और दो जगे वो जनसाबा संबोधित करेंगी उदम सिंग नगर सीट पर रुदुपूर में और हरिद्वार सीट पर रुड़की में वो पहुंचने वाली हैं जहां पर जनसाबा को संबोधित करेंगी जिसके बाद साड़े स्बीन बदे हरिद्वार के रुड़की वो पहुंचेंगी डियवी कॉलेज में जहां पर फिर से वोट के लिए वो कॉंग्रेस के लिए हरिद्वार सीट से प्रत्याश्वी के लिए अपील करेंगी हाला कि ये भी देखने को मिला है कि उत्राखंड में कॉंग्रेस के जो राष्ट नेत्रत्व है उसने आने में भी और प्रत्याश्वी की गोष्टना में भी कापी वक्त लगाया गया है जिस वजिसे कहीं न कहीं जो ये पांचो लोकसपा सीट है इस पर खामियादा जरूर कॉंग्रेस को बुकत ना पड़ सकता है दो सीट ऐसी हैं जिसमें थोड़ी कि डामा डोल है कि कॉंग्रेस या भाजपा में से कोई भी आ सकता है पांचो लोकसपा सीट है उनको किस तरह खेलने का काम करें लेकिन फिलहाल ऐसा देखने को मिल रहा है कि भाजपा जो है कि गाप हमाने साथ और अब खबरों के आगे बढ़ते हैं धर्म नगरी हरिद्वार में बैसाखे स्नान पर्व को लेकर देश के कोने कोने से श्रद्धालू हर की पौड़ी पहुँचकर माग गंगा में आस्था के जुपकी लगा रहे हैं साथी दान पुड़ कर पुड़ का लाप भी कमारें मानेता है कि बैशाखी के दिन पवित्र गंगा नदियों में स्नान का एक अलग ही महत्व होता है बैशाखी के परवपर गंगा में स्नान के साथ दान का भी बहुत ही ज़ादा महत्व होता है आज के दिन जैसे फसले त्यार हो जाती फसलों को काटा जाता है और वैशाख का महत्म बहुत बड़ा है उसके स्नान करने आए है दिस्ट्रक स्री मुकसर सहीव जो की साड़ा सिखों का प्वित्र तिहार है जो वसाकी वाले दन खाल सा दिफ्स की साजना होई थी और हमारे पंजाब में गेहूं की कटाई की शुब रमता वसाकी वाले दन की जाती है और इसे कुशी में हमारा यहां पर एक आश्रम है हम शर्दा शेज नए गंगा शनान करके जाते हैं नए अपना बंडारा करके जाते हैं संतों के लिए ठीक है हाँ अपने कैसा लगा है बहुत अच्छा बड़ा नांद माई है शनान किता गया और जानकारी के साथ सवादा तालोग हमारे साथ बने हुए आलोग देखे आज हर की पॉड़ी पर श्रद धालूओं का ताता लगा हुआ था बिलकुल आलोग बनी रहीगा आप हमारे साथ और अब खबर हलदवानी से जहाँ पर क्रेश होने से बचा है हेलिकॉप्टर बाल बाल बचे हैं बीजेपी के दो दगश ने ताव की ज़ान कहा जा रहा है FTI हेलिपैट से बाशपूर के लिए हेलिकॉप्टर ने उडान भरी थी उडान भरते समय पाइलट हेलिकॉप्टर से नियंदर खो बैठा हेलिकॉप्टर जमीन से पांच फिट के उचाई पर डगमगाया टेक ओफ करते हुए कहा जा रहा है और हेलिकॉप्टर पेड के टेहनी से टकराया था उत्राखंट भाजपा प्रिभारी दुश्यत गौतम हेलिकॉप्टर में बैठे हुए थे रुकते ही चोटे से ब्रेक के लिए कही मज़ाई बनी रही हमारे साथ देखते रहीं भारसमाचार कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि ए राहूल बाबा के मंदिर वहीं बनाएंगे तीथी नहीं बताएंगे उड़ाते देना मजाक कि मैंने बहुत मजाक संद क्या है 14 से 19 19 में मोदी जी ने आपको प्रदान मंत्री बनाया पांची साल में कोट का जज्जमेंट भी आ गया अयोध्या में भूमी पुजन भी हो गया और 22 जन्वरी को रामलल्ला का प्राण प्रतिष्टा भी हो गया कांग्रेश की वर्षों वर्ष सरकार अहीं केंद्र में लेकिन जब मोदी रखान मंत्री बने तब मुलायम सीव जी को प्रद्म पुरुसकार्ट अब वर्षों वर्ष कहा जरृ बाद्म बर्ष केंद्र मोदी ने कहा सबका साथ चाते हैं सब का सममान चाते हैं तब का विकास चाने लिए तो इंगती हैं तो एक कि थेलों के चट्टे बढ़ते हैं को अलग नहीं है कि इमोटों के सवागर है चुनाओं के समय दिखेंगे बाकी संकट के समय सब गायब हो जाएंगे पहले माफिया सिर चड़ करके बोलते थे कैसे माफिया सिर चड़ करके बोलते थे चोड़ी बात को लिए दंगा होता था आज देख रहे हों कि दंगा करने वाले भूली के दंगा भी कभी होता था उल्टा लटका दिया जाता उनको दंगा करते हैं तो तुरंध पकड़ करके के उल्टा लटका कर नीचे मिर्च का जोका लगा दिया जाता है कि मिस्सा के लिए भूल जाता कि कॉंग्रेस ने अफिडेविट दाखिल किया था न सुप्रेम कोर्ट में कि राम तो हो यही नहीं और याद रखना कि हर्मान जी जब संजीवनी बूटी ढूडने के लिए गये थे तो काल ने भी भी राम नाम का जब कर ला था पहले परवर प्यवहार कोई आता था और खास परवड़ पस्यमी उत्तर ब्रगेस में कोई भी परवर प्यवहार आता था होली दिपावली जन्मास्तिमी सिवरात्री रक्सावन्दन कोई भी परवर प्यवहार आता था कर्फ्यू लग जाता था प्रसासन भी उनका साथ देता था अब कर्फ्यू नहीं अब तो धूम धड़ा के साथ कावड यात्रा निकल पड़ती है कोई रोक तोक नहीं है लोग चासी के नाम पर आज लड़ाने बढ़ाने का काम कर रहे हैं रामेंड की चौपाई के माध्यम से पहकाने का काम कर रहे हैं ये तो फिर से त्रेता युक् प्रदेश की विवस्ता कोई माध्या नहीं संचालित कर पाएगा माध्या वहीं जाएगा जहां उसकी जगह है कोई समझोता नहीं करेंगे अगर कोई बेटी और ब्यापारी की सुरक्सा पे खत्रा बनेगा तो जीरो और टालांस की नीति के तहाद पहले से तै कर दिया गया कि उसको मिट्टी भी नहीं मिलेगी फिर खासकर समाजवादी पार्टी जब जब सत्ता में रही है तब तब प्रदेश के लाइन आडर को इन लोगों ने डिश्टर किया है गुंडे बदमास मावाली लुच्चे लफंगे समाजवादी पार्टी के सरच्षण में पनपते थे पलते थे मुझप्फर नगर के दंगों को अभी लोग भूले नहीं है भारती जंता पार्टी ने पूरे प्रदेश में कानून का राज इस्थापित किया है आजमगड बेज दिया जब वो पिछली वार उप चुनाओं में आजम गड़ गए तो परचार करने नहीं गए जब उनकी पत्नी डिमपल यादो जी चुनाओ लड़ रही थी मैं पुरी से दिन्राज परचार कर रहे थे परिवार कलाह का सिका रहे हैं पर कलाह का सिका रहे है भारती जनता पार्टी के तबाब नेताओं का चहरा पीला हो जा रहा है और जो किसान अंदोलन की बात कर रहे थे उन्हें तो सुनने में आया मंच पे भी जगए नहीं मिल लई है कोई नया आया है प्रत्यासी जो कह रहा है कि हमें अगर पहले पता होता कि हमें चुनाव रणना है तो हम बंबई बना देते फीली भीड को बीजे पी के प्रत्यासी कह रहे हैं कि उन्हें पहले ही पता होता तो वो बंबई बना देते हम उनसे कहते हैं इसको बंबई मत बनाओ wembayi का जो काम होता तोड़ा वो ही करके दिखा दो यहां पर जो मंत्री होता है उसका सांसर्द बन करके दिल नहीं लगता है इसलिए जान बूच करके तोपा जा रहा है इनने कि पैसे वाले हें चुनाव लड़ लेंगे पैसे वाला मामला है उसमें चुनाव लड़ लेंगे कि ये दावा करने के भर्षटाचारी बचेंगे नहीं लेकिन भर्षटाचार बढ़ाने का काम कोई कर रहा है तो वो भर्षटी जन्ता पार्टी के लोग कर रहे है और ये नया तरीका निकाला है दिल्ली वालों ने ये इलेक्ट्राल बॉर्ण जो बनाए गए है इलेक्ट्राल बॉर्ण के माद्यन से बताओ बसूली हो रही है कर नहीं हो रही है उत्तपर्देश के लोग अगर स्वागत अच्छा करते हैं तो जब विदाई करेंगे तो विदाई भी बड़ी धूमधाम से बादिंता पार्टी के लोग करेंगे जिस तरीके से इनोंने करोना में ठाली और ताली वजवाई थी याद है के नहीं याद है इसी तरह की बीजेपी की गारंटी नहीं ये घंटी है इनकी घंटी याद है आपको बताओ ये उत्तपदेश वाले मुख्यमंदी कैसे हैं जिनका हर पेपर लीग हो जाता है ये दूसरों की गीले होने की बात तो कर रहे हैं लेकिन अपना पेपर लीग हो रहा है उसके बारे में नहीं बोल रहे हैं बताओ जिन्हें इंडिया कहने में ही शर्म आती हो ये इंडिया गडबंदन है ये इंडी गडबंदन नहीं है बताओ हमें बीजे पी को ये भी सिखाना पड़ रहा है जो कह रहे हैं चार सो पार इस वार यूपी से जाएंगे हार बीजे पी की यही पैचान है जूट और लूट। ये 32 अंता पार्टी के लिए अपसगुन है ये जहां जहां जाते हैं जैसे मैंपुरी गई थे तो हमारा जीत का अंतर बहुत बढ़ गया था फिर गई गोसी वहां भी जीत का अंतर बहुत बढ़ गया अब यहां देखो आए हैं देखना बदाईयों लोकसवा में और जहानी से लेकर के सबी जगे हैं हमारा जीत का अंतर बहुत बाहुत जाएगा ये अपसगुन हैं बार्टी जनता पार्टी दुवांदार चुनाव पुचार अभियान पर सीम योगी आदेतनाद विजणोर हल्दवानी और बरेली में भरेंगे चुनावे हुंकार पत्तियाशियों के समर्थन में करेंगे जुनसवा बैसागी पर-पर गुरूधवारे में पहुचे श्यादावाज पच्छमे यूपी में भरेंगे चुनावे हुंकार मुजफर नकर और बेजणोर में जुनसवा को करेंगे सम्भोते गेमिंग केमिनिटी से पीम मोधी ने की मुलाकात यंग गेमर्स के साथ पीम मोधी ने किया समवाद पीम मोधी ने इगेमिंग में भी आजमाया हाथ प्रिपिसियम केशो प्रसाद मौर का सपा कॉंग्रेस पर हमला अकिलेश पर लगाए गंभीर आरोप कहा अकिलेश के तीन यार आजम, अतीक और मुक्तार प्रत्याशियों की सूची की जारी साथ प्रत्याशियों का नाम हुआ फाइनल, अपना दल कमेरावादी दफ्तर में मीटिंग कर सूची जारी अब देख रहे हैं भारत का सरवश्रेष्ट न्यूज चैनल भारत समाचार नमस्कार आप देख रहे हैं भारत समाचार मैं हूँ, आपके साथ शांतरूत पाठी बुलेटिन की शुरुआत करते हैं बड़ी खबर के साथ खबर भरदोई से जहाँ पर दर्जन बरसे अधिक खड़ी अंबुलेंस में भीशोन आग लग गई सौसरिया अस्पिताल परिसर का ये पूरा मामला है देखे दो काणिया मौके पर मौझूद है बदोई से ये खबर सामने आ रही है कि अधिया देखे वदोई से तस्वीरें सामने आ रही है जहाँ पर दर्जन बरसे अधिक अंबुलेंस में आग लग गई और आग बुझाने किया का प्रियास किया जा रहा है दर्जन बरसे अधिक अंबुलेंस ये खड़ी हुई थी अस्पताल परिसर में और इसी दौरान अंबुलेंस में आग लग गई आग लग गई आग देखे तस्वीरें सामने आ रही है पार्विकर्खे करमचारियों के द्वारा आग बुझाने का प्रियास किया जा रहा है दो दमकल की गाणिया मौके पर मौचूद है तो भदोई से यह तस्वीरें जहाँ पर दरजन भर से अधिक खड़ी एंबुलेंस में आग लग लग दी है और आग बुझाने का प्रियास किया जा रहा है और संबादता शैलेंद्र हमारे साथ जुल गए है शैलेंद्र क्या जानकारी सामने आ रही है अंबुलेंस में आग कैसे लगी बिल्कुल आपको बताना चाहेंगे कि यहां पर राजकी सौसईया अस्पताल जो है उसके परिसर में खड़ी एंबुलेंस में भीशड आग लग गई करीब इसको माना जा रहा है कि 18 गाडियों में जो है आग लगी है और भीशड आग के चपेट में आने से गोषे जी शिलेंद्र तो देखें शिलेंस संपर्क टूट गया है लेकिन दरजन बरस्याद एक अंबुलेंस जहां पर खड़ी हुए थी हैं बुलेंस य स्पताल परिसर में और सों शहया अस्पताल ये बता जाना जारा है जहां पर सथे होई थी और इनमें आख लग गई दमकल की दो गाडियां मौफ़े पर मौजूद है आख बुशाने का प्रयास किया जा रहा है चुलिए आगे बड़ते हैं खबर लखनों से हैं पीडियम कटवंदन ने साथ प्रत्याशियों की एक सूची जारी की है अपना दल कमेराबादी दफ्तर में मीटिंग कर इस सूची जारी की गई है और इसमें देखे कई प्रत्याशियों के नाम का एलान किया गया है आपको बतानें बरेली से सुभाष पठेल का नाम फाइनल किया गया है हातरत से जैवीर सिंग धनगार प्रत्याशी बनाए गया है और फिरोजाबास से प्रेमदत मगेल को मैदान में उतारा गया है राय बरेली से बात करें तो मौंबन मोभीन प्रत्याशी बनाए गया है फतेपुर से रामकिशन पाल भदोही से प्रेमचन बिन को प्रत्याशी बनाए गया है चंदौली लोग सबासीट से जवाहर बिन प्रत्याशी बनाए गया है तो देखे पीडियम गठवंदन की तरब से प्रत्याशियों की सूची जारी की गई है और अपना दल कमेराबादी और AIMIM का ये गठवंदन साथ प्रत्याशियों की सूची जारी की गई है और ये लिस्ट देखे आपकी TV स्क्रीन पर पीडियम गठवंदन ने प्रत्याशिय की सूची जाने की है कि अपना दल कमेराबादी कार्याले में दफ्तर में मीटिंग और उसके बाद प्रत्याशियों की जो सूची है वो फाइनल की गई है पीडियम प्रत्याशियों की सूची और यह तस्वीर आप देखें AI MIM के मुख्या और पल्लवी पटेल दोनों ही काज़ा की गटवंदन का एलान जो भुआ था यह तस्वीरें और उसके बाद इस गटवंदन के जो प्रत्याशी है उनके नामों का भी एलान कर दिया गया है पीडियम प्रत्याशियों की जो सूची है वो सामने आई है और देखे साथ प्रत्याशियों की सूची जारी कर दी गई है तो देखे पीडियम प्रत्याशियों की सूची जिसमें AI MIM रमुक और कहा जाए कि प्रिश्रा दलेत और मुस्लिम का यह जो गटवंदन है इसी को लेकर यह सूची जारी की गई है बाद करेंगे हमारे साथ संदी कि पीडियम प्रत्याशियों की सूची जारी की गई है सूची को लेकर क्या समीकरण और कहा जाए कि यह जो सूची है क्या उद्देश इसको लेकर क्यूंकि पीडियम में पिछला दलित और मुस्लिमों को कभी आ का जाए इसमें जोड़ा गया था AIM के साथ पलवी पटेल का गटवंदन और कितनी महत्वपूर्ण यह सूची कहा जाए कि इंडिया और NDA दोनों ही गटवंदन के लिए कितना मुकाबला कड़ा मुकाबला देखने को मिल सकता है देखे शांतनू सभी को पता है अपना गल कमेरवादी की देखे पलवी पटेल जो सिराथु से विधायक भी है हाली में इनका देखे सवाजवादी पार्टी से पीडियो को लेकर विरोध हुआ था जिसके बाद यह कहा गया था कि यह रासभा का जो चुनाव भी हुआ था और उसमें इन्होंने यह कहा था कि मैं सपा के प्रत्याश्वी को अपना समर्थन नहीं दोंगी क्योंकि वो प देखिए यूपी की अगर बात करी जाए ओएसी के साथ में पल्वी पटेल ने प्रेस्वार्ता करके पीडियम मोर्चा जो है उसका गठन किया और गठन में यह बताया गया कि हम पिछले दलित मुस्लिमों सभी लोगों का ध्यान रखेंगे और अब देखिए जो साथ लोक सभा प्रत्याशों के नाम पर चर्चा हुई देखिए राइबरेली से इन्होंने अपना प्रत्याशी उतारा है लेकिन राइबरेली से अभी तक जो इंडिया गटबंदन के तहत यानी सपा और वहां से कांग्रेसी अपना प्रत्याशी उतारा है कि उन्होंने कोई प्रत् की बात करें फिरोजाबात प्रेमदद बगेल की बांद करें तो जहां एक तरह भारतिय चत्ता पार्टी ने देखिए विनोद लाल बिंद को उतारा है वही पर अगर यह कहा जाए कि पेडियम ने प्रेम चंद बिंद को उतारा है यानि सभी जाती समिकरोनों का ध्यान दखत को उतारा गया है को कि सभी को पता है कि सपा और पल्वी के बीच में जो है वो नराजगी चल वही थी लेकिन देखिए अब यह जो दल हैं यह कितना नुकसान पहुंचा पाते हैं समाजवादी पार्टी के अगर बात करी जाए या फिर भाजपा की बात करी जाए यह देख देखने वाली बात निश्चित तोल पर होगी संदीप और यह भी देखना होगा कि आखे और कितने प्रत्याशियों की घोश्टना होती है फिलाल बहुत बहुत शुक्री आपका इस तमाम जानचारी के लिए आखी बढ़ते हैं स्वामे प्रसाद मौरे को लेकर खावर साम समासवादी पार्टी के पत्याशी को उन्होंने टमी कानिडेट बताया है और पुशी ने कर से चुनाव लड़ेंगे स्वामी साथ मौरे चलिए बापको लिए चुकते हैं आप सांसर संजे सिंग प्रेस कांफेरेंस कर रहे हैं क्या कुछ कर रहे हैं सुन्टाइब 4152 तोकें नंबर दे दिया जाता है कि संजे सिंग की मुलाकात और भग्मंत मान जी की मुलाकात टोकें नंबर 4152 पे होगी यह संब्वतार 9 या 10 तारीक को मिल जाता है वो सारे कारजाथ अभी आपको दे देता हूं तो अचानक मुलाकात के एक दिन पहले रात में मेल आती है और एक मुख्य मंत्री की और एक सांसत की मुलाकात को कैंसिल कर दिया जाता है और क्या कहा जाता है कि आपके सुरक्षा के दृष्टी से आपकी मुलाकात इतनी सौर्ट नोटिस पे नहीं कराई जा सकती है यानि कि जब भगवंत मान और संजय सिंग को अपलाई किया जा रहा था उस समय जेल प्रसासन को और भारत के प्रधान मंत्री को यह पता नहीं था कि भगवंत मान कौन है एक राज्य का मुख्यमंत्री मुलाकात के लिए अपलाई कर रहा है देश की सरकार को नहीं पता, मोधी जी को नहीं पता भागवन्त मान कौन है चलो संजे सिंग कौन है नहीं पता मान सकते है लेकिन एक भागवन्त मान जो एक राज्य के मुख्यमंत्री है वो अपलाई कर रहे हैं आपको पता ही नहीं कि किसका आपने टोकर नमबर इस्टो कर दिया और चुनाओ अपने आपको बचाने का है ये चुनाओ अगर भाजबा दुबारा आ गई तो सबसे पहले इलाज तुम्हारा और मेरा होनाई याद रख लेना बात है हसने की बात नहीं है यह हमी शागे रहा है यह हमी शागे बल रहा है यह जितनी मजबूत आवादे हैं कि सारी खामोश ऐसे ही नहीं की जा रहीं कोई बोलने वाला ना बचे कोई बोलने वाला ना बचे यह साधी शाधी मैं सिर्फ इतनी बात कह रहा हूँ तो देखे एक वर्ग विशेश को भड़काने वाला ये बयान सामने आया है इमरान मसूद का और इसके बाद वो सफाई देते हुए भी नजर आए है अपने सफाई में क्या कुछ का है चलिए वो भी आपको सुनाते है अरे भाई डर लगता है यार अब डर नभी मना हो जागे इस देश के अंदर इन्होंने मार मार के समका भूजबर दिया चीफ मिनिस्ट उठा गे बंद कर देते हैं तो डर नभी मना हो घ्या है भाईड़ा के पास कोई रास्ता नहीं है और को थी हारकते हैं मुझे इस तरह से समर्तन मिल रहा हैbing उन्होंने जो मेरी सत्किता है, जो मैं असल हूँ, उनको पता चल रहा है, तो सब चीज़ दिखाए जिरी ये लोग चल रहे हैं मिर साथ, अब ये तो राम की किरपा अगर मुझे बर बरस रही तो उनको क्यों परिशानी हो रही है। छलिए आगे बरते हैं खबर मेरट से है, जहांपर दलित अलाके में पहुंचे हैं बी जपी परत्याशी अरुन कोविल, दलित के घर, जमीन पर बैट कर उन्होंने खाना खाया दलेत अलाके में पहुंचे हैं बीजेपी परत्याशी अरुन गोविल, मेरट से ये तस्वीरें सामने आ रही है, जहाप पर जमीन पर बैट कर खाना खाया है, नेत्व जाटव ने अरुन गोविल और बीजेपी रिताओं को खाना परोसा महिलाओं ने अरुन कोविल के आर्त दलीत इलाके में पहुंचे हैं अरुन कोपिल के अरुन कुछ helped Who Be그 को दल्य तलाके में बीजेपी के माताशी मेरिंट से अरुन गोफिल देखे पहुंचे हुए है और किसरेंसे आरती उतार कर में प्रवेश करा गया उसके बाद जमीन पर बैट कर उन्होंने भोजन किया है चलिए आगे बरते में बड़ी ख़बर लक्राउं से है गोलियों की तलतलाहर्चे देली राजधानी पूरुट ब्लॉक प्रमोग प्रधान और सयोगी पर हमला किया गया है फारिंग में एक व्यक्ति की गोली लगने से मौत हो गई बड़ी ख़बर ये लक्राउं से सामने आ रही है जहां पर गोलियों की तलतलाहर्चे राजधानी दहल गई पूरुट ब्लॉक प्रमोग प्रधान और सयोगी पर हमला किया गया है फारिंग में व्यक्ति की गोली लगने से मौत हो गई इलग समारों में आरोपी मोनू और अंकित का ये खरत्य छे से साथ हमलावरों ने गोलिया चलाई है काकोरी पुलिस ने मौझूद लोगों से पूश्टाश की है पूरे मामले की जानक पर ताल की जा रही है राजधानी के काकोरी था नाक्षेत्र की एगटना है परमुक जी दावत मारा है तो हम लोग सब हुए बैठे थे तो चल दिहीं और वहां विजेट पार कॉंचल पता ने कि धर से आज़े बोली मार दिहीं है कौन लोग बोली मारे और कोई उनके साथ में था या बोन अकेले लिए जगीर का रिफा जोटेया रखाए है क्या कोई पुरानी रंजीस उन्जीस भी थी साहए बाब परमुक के भले पुरानी रंजीस हमाने लोग पोई रंजीस कब हो नहीं रही मैं घर पे थी और मैं वहां मेरे एक्जाम होने वाले मैं पड़ रही थी उधर से जस्ट आई और यहां पर पटाकों के अवाज आई और उसी वक्त हुमारे फुपा जी जो की पहले ब्लाकमुक रह चुके हैं तुमार राम बिलास रावत वो जस्ट गेट के पास है उन्हो मैं अपने पेट पर एसे हाथ रख रखा था उन्होंने बोला कि मैं मर जाओंगा कुछ करो बेटा मैंने उनको पकड़ लिया फिर उनको कसके मैंने अपना दुपट्टा वांधा टावल वांधा फिर भी उनका खून नहीं रुका तर आज जो है तो उनके प्वारी फेतिल इनको किनको गोली लगी है एक हमारे जेट हैं जैकरान यादो राम विलास रावत अनंतरा में आदेश पैर होईगे और कि लोग फिर लोग फिर लोग फिर लोग फिर चलिए आगे वरतों अंगली ख़बार डिट्पी सीम केशो प्रसाद मौरेका सपा और कॉंग्रेस पर जोड़दार हमला अखिलेश यादप पर देके जोड़दार हमला करते हुए कॉंग्रेस पर जोड़दार हमला करते हुए केशो प्रसाद मौरे गरोले का अकिलेश के तीन यार आजम अधीक और मुखतार सपहा गुंड़ा माफियों को पैदा करने के backory है सपहा का झारा है खाली प्लोट हमारा है आज प्रदेश में साथ वर्ष में कोई दंगा नहीं हुआ है माफियाओं के खिलाफ कारिवाई हो रही है तो केश्व प्रसाद मौरे सपा कॉंग्रेस कट वंदन पर हम लाबोते हूं नज़रा है उस समय का अगर मैं समाजवादी पार्टी के बारे में कहूं कि समाजवादी पार्टी गुंडों, अपराधियों, माफियाओं, दंगाईयों को पैदा करने की फैक्टरी है तो कोई गलत नहीं होगा 2017 से पहले जब उत्तर प्रदेश के मुक्मंत्री स्री अकले सियादो जी थे, उस समय का एक बहुत प्रिचलित नारा रहा करता था कि जिस गाड़ी में सपा का जंड़ा, उस गाड़ी में बैठा गुंड़ा और सपाईयों का नारा, खाली प्लाट, खाली मकान, खाली दुकान हमारा जिस प्रदेश में लगभग हर जिला दंगय के आग में सुलग रहा था आज उसी उत्तर प्रदेश में पिछले साथ वर्सों से एक भी दंगा ना होना बड़े बड़े गुंडे अपरादियों माफियाओं के खिलाप का ठोड़तम कारवाई की गई, जेल भेजा गया कानून के माध्यम सुल को सजा दिलाने का काम हुआ और अगर मैं कहूं किस लिए अखले से आदों के तीन याद मुहम्मद आदम खा, अतीक अहमद और मुक्तार, ये अपी दो चले गए है अभी जर्णा में नहीं है, लेकि ऐसे लोगों की आरी करने के कारण सफा सफा हो गई है चले आगे बरतों के खबर बांदा से सामने आ रही है, जो आपर संदिक दुपरिसितियों में 35 वर्शे युवक्य मौत हो गई है और परिजिनों ने दोस्तों पर हत्या का आरोप लगा है दोस्तों पर घर से जब्रान लेजाने का आरोप लगा है शहर कोटवाली के मर्दन नाखा इलाके की एकटना है बांदा से खबर संदिक दुपरिसितियों में 35 वर्शे युवक्य मौत हो गई है परंजिनों ने दोस्तों पर हत्या का रोप लगा है देखी बांदा से खबर सामने आ रही है परिश्वर के दुपरिसितियों में अध्या हुई है परजिनों के दरफ चारा आरोप लगाया गया है दोस्तों पर गर्चे जब्रन नेजवाने का आरोप है शहर कोटवाली के मर्दन नाखा इलाके की खत्ना जब मैं साम के आया हूं करी पांच बजे दुकान से तो आटो वाला कलोणी का सलमान जिसको जब अस्ति लेखे गया तो मने का दोस्ता लेकर जा रहा है तो उसके बाद जब इसको आया तो विगार कपड़ों के लेकिया है मुँ से फिच्पिल फेख दिया था इसने क्या कुछ संका है संका यह कुछ खिलाया फिलाया गया है चली आगे पर तो इस खबर दिल्ली से सामने आ रही है जहापर जूला संचालक शहनवास को गोली मारी गई है हफ्ता वसूली के खेल में बंदमाशों ने शहनवास को गोली मारती लीडवार वाले इलाके में गटना से हड़कम मच गया है परिजरों ने मस्तान गैंग पर वसूली का रोप लगाया है और देखें सीलंपूर थाना इलाके के कबारी मार्केट की घटना है जूला संच्छाला को गोली मारी गई है अपता वसूली का ये पूरा खेल बता जा रहा है जिसमें परिजिनों ने मस्तान गैंग पर वसूली का रोप लगाया जूला आगे वर्तों के खबर लखीमपूर्ते है जो आप पर पुलिस सिरासत में एक व्यक्ति की पिटाई से मौत के मामले पर अप्डेट सामय आ रही है परजिनों ने सेक्रों के संख्या में शब्क को रखकर रोप जाम कर दिया पुलिस पर एक लाख रुपए घुस मांग करने का रोप लगाया है करण समय थर्ड डिग्री से टॉर्चर किया जाने से मौत का रोप परिजनों की तरफ से लगाया जा रहा है तस्वीरे देखे सामने आ रही है किस तरह से शब्क को रखकर सड़क पर जाम लगा दिया नामले में पुलिस ने नावालिक के साथ भी ब परिजनों की तरफ से पुले सिरासत में व्यक्ति की पिटाई से मौत के बाद ये हंगामा देखने को मिला है लखिम पुट से संवालता शारिक हमारे साथ जो लगए है शारिक क्या है ये पूरा मामला और क्या जानकारिया भी अशांतरों तीन अपरिल को जो है यहाँ पर मितोही लाखा है वहाँ पर एक नावालिक की डेड बॉडी मिली थी और उसकी पुस्माटनिम रिपोर्ट में गला दबा कर हतिया आया था इस खुलासे को लेकर पुलिस पर काफी दबाव था चूकि मामला नावालिक से जड़ कर रही थी यह बताया जा रहा है कि आसाराम नाम के विक्ती हैं पचासता जिनकी उमरे उनको कल गुलाया गया था और पूछताच के नाम पर इसके बाद उनको इतना पीटा गिया गया जिससे उनकी आज मौत हो गई और इस बात की जब खबर परिवार वालों को मिली तो उ उसको कस्ता रोट पर रखकर जाम लगा दिया है मौके पर एडिशनल एस्पी पहले पहुचे थे जिन से इस्तिती नहीं समली तो मौके पर सीडियों को भेजा गया है अभी ग्राइमिडों और सीडियों की बीच बाद चीच चल लेकिन वहाँ पर काफी हंगामा है जिस तर वॉऑची पूलिस के लिए किस तरह से पूलिस की कारशैली की अभी हंगा मां किया जा रहा है या फिर लोगों ने सड़क खाली कर दी है देखिए यह पिछले दो गटे से तड़क जाम है यहाँ पर रख़्ण को जाम किया गया है परिवारवालों का रोप की पुलिस कर्म आपका इस तमाब जानकारी के लिए अपडेट के लिए हैं चलिए हम पर उकते हैं छोटे सब्रे के लिए खबरों को सलसला लगाता आप जानी है और बदल जाते हैं प्रड़क्स की सर्वकां रखे सब कंट्रोल में इंडिया का सबसे बड़ा इलेक्ट्रोनिक सेल शुरू हो चुका है इससे बड़ा सेल शाय नहीं मिलेगा तीवी, लाप टॉप, मोबाइल, फ्रिज, वशिंग मशीन, किचन अप्लाइंसे सब पर पाईए बेस्ट डेल्स, सिर्फ व्रिलांस डिजिटल के दिजिटल डिसकाउंट डेज में मैंपुरी मलोक समा चुनाव से पहले खुरावली पुलिस ने हरियाडा स्ट्रीट की शराब बनामत की पुलिस ने चुनाव वित्रंग के रिए लाईए इग्रेजी शराब के एक बड़ी खेप पकड़ी है जप्तर शराब की अनुमानत कीमत करीब बारा लाख रुपए पुलिस ने अवैद शराब के साथ दो लोगों को गिरफ़तार किया बांदा में ढाई वर्षे मासूम बच्ची की नाले में डूबने से हुई मौत दो गंटे से लापता थी बच्ची नाले से निकालने के बाद परिशन बच्ची को ले गए अस्पताल अस्पताल में डॉक्टरस ने बच्ची को बद्भोशित किया राय बरेली में हुआ दर्दुनाग सड़कालचा तेजफतार डीजियम वकार में आमें सामें जोड़ता टकर हालसे में कार में सवार एक मट एक की मौके पर मौत वहीं पर तीन लोग गंपीर उस्पिक है ग्रेटे नोडा में एक्समेस वेफार स्टंट करते हुए नजरायत दो यूवक तेजफतार गाड़ी की खिड़कियों पर बैट कर किया स्टंट वाइरल वीडियो में जान जोखिम में डाल कर एक्समेस वेफार तेजफतार गाड़ी से स्टंट किया कि ए राहूल बाबा कि मंदिर वहीं बनाएंगे तीथी नहीं बताएंगे उड़ाते देना मजाक मैंने बहुत मजाक संद क्या है 14 से 19 19 में मोदी जी ने आपको प्रदान मंत्री बनाया पांची साल में कोट का जज्जमेंट भी आ गया अयोध्या में भूमी पुजन भी हो गया और 22 जन्वरी को रामलल्ला का प्राण प्रतिष्टा भी हो गया कांग्रेश की वर्षों वर्ष सरकार अहीं केंटर में लेकिन जब मोदी रहान मंत्री बने तब मुलायम सीव जी को पर्दम पुरुसकार दिया परणहेस पादी अब बश्यों बश्य का quello दर्टी से पर्थ रखता लिया लिए धिकन पर्मुमु दिया मोडी में कि रावश कर देखा डाते हैं सबका जाइटाठ चाहती हैüs वे कर देखा ब्यकास चाहती है। भारथ गहे देखा। कांग्रेस सपा बस्पाई सब एक ही थैलों के चट्टे बढ़ते हैं कोई अलग नहीं है कि इवोटों के सबागर है कि चुनाओं के समय दिखेंगे बाकी संकट के समय सब गायब हो जाएंगे कि कैसे माफिया सिरचे करके बोलते थे सबस्क्राइब है जाता है नीचे मिर्च जोका लगा दिया जाता है के मिस्सा के लिए भूल जा है कांग्रेस ने एफिडेविट दाखिल किया था नो सुप्रेम कोर्ट में कि राम तो हो यहीं नहीं और याद रखना हर्मान जी जब कि संजीवनी बूटी ढूड़ने के लिए गये थे तो काल ने भी राम नाम का जब कर ला था कि पहले परोर्तुहार को ही आता था और खास्ट पर पषिमित्तर जो कोई भी परोर्त अवर्ध आता था होली दिपावली चन आस्ति數 रक्षाitung कोई भी परोर्त्यवार आता था कर्फ्यू लग जाता था विग प्रसासन भी उनका साथ देता था अब कर्फ्यू नहीं अब तो धूम धड़ा के साथ कावड यात्रा निकल पड़ती है कोई रोक तोक नहीं है यह लोग चाती के नाम पर आज लड़ाने बढ़ाने का काम कर रहे हैं रामेंड की चौपाई के माध्यम से पहकाने का काम कर रहे हैं यह तो फिर से त्रेता युक क्तियात करा रहे हैं जैसे कानों ने मीं चुपचाप गुमिराह करने का प्रियास कर रहा थे अब तो भुझरंगी हैं पैंचानिये इन भो को सकत alluded को प्रदेश की विवस्ता को माध्या मेट निस अंचालित कर पाएगा माध्या वहीं जाएगा जयाओं सकी जगय है कोई सम प्रक्सा पे खत्रा बनेगा तो जीरो टालांस की नीटी के तहद पहले से तै कर दिया गया कि उसको मिट्टी भी नहीं मिलेगी भी खास कर समाजवादी पार्टी जब जब सत्ता में रही है तब तब प्रदेश के लाइन आडर को इन लोगों ने डिश्टर्ग किया है गुं जंता पार्टी ने पूरे प्रदेश में कानून का राज स्थापित किया है नीचे रख लो ने चाचा बतीजे की भात नहीं मान रहे हैं मैंने देखा कि इसरी अकले से आदो जी ने सिवपाले यादो जी को प्रत्यासी बनाया उन्होंने चिठ्थी लिखवा कि यहां रहे तो परचार करने नहीं गए जब उनकी पत्नी डिंपल यादो जी चुनाव लड़ रही थी मैं पूरी से दिम्राज परचार कर रहे थे परिवार कलह का शिका रहे हैं पर कला का शिका पीली भीद का नाम सुनते ही भारती जनता पार्टी के तबाम नेताओं का चेहरा पीला हो जा रहा है और जो किसान अंदोलन की बात कर रहे थे उन्हें तो सुनने में आया मंच पे भी जगए नहीं मिल लई है कोई नया आया है प्रत्यासी जो कह रहा है कि हमें अगर पहले पता होता कि हमें चुनाव ड़़ना है तो हम बंबई बना देते पीली भीद को ब पीजेफी के प्रत्यासी कह रहे है कि उन्हें पहले ही पता होता तो वो बंबई बना देते हैं हम उनसे कहते हैं इसको बंबई मत बनाओ बंबई का जो काम होता है थोड़ा वो इह कर दिखा दो यहाँ पर जो मन्त्री होता है उसका सानसत बनकरके दिल नहीं लगता है इसलिए जानवूज करके तोपा जा रहा है इने कि पैसे वाले हैं चुनाव लड़ लेंगे पैसे वाला मामला है उसमें चुनाव लड़ लेंगे कि ये दावा करने के भेष्टाचारी बचेंगे नहीं लेकिन भेष्टाचार बढ़ाने का काम कोई कर रहा है तो वो भार्दी जन्ता पार्टी के लोग कर रहे है और ये नया तरीका निकाला है दिल्ली वालों ने ये इलेक्ट्रोलर बॉंड जो बनाए गए है अब देख रहे हैं भारत का सर्वश्रेष्ट न्यूज चैनल भारत समाचार बैसाकी परपर गुरुद्वारे पहुचे सियम योगी गुरुद्वारे में सियम योगी ने टेका अमर्था गुरुद्वारा कमिटी ने सियम का किया स्वागत दुआधार चुनाप चार अभियान पर सियम योगी विजन और हलद्वानी और बरेली में भरेंगे चुनावी हुंकार प्रत्याशों के समर्थन में करेंगे जनसभा गेमिंग कम्यूटी से पियम मोधी ने की मुलाकात यंग गेमर्स के साथ पियम मोधी ने की अर्तमबाद पियम मोधी ने इगेमिंग में भी आजमाया हाथ पीडियम गडबंधन ने प्रतियाशों के सूची की ज़ारी प्रतियाशों का नाम हुआ फाइनल अपना दल कमेरावादी दफ्तर में मीटिंग कर सूची जारी हुई डलतियाकी मेरत में पहुची भाप्ष प्रतियाश्य अनौरबविल गोविल दलीते के हर जमीन पर बैट कर कहा खाना नेतुजाट्ब नें अनौरबविल भाजपनेत्ताओं को परोस्ता खाना महिलाओं ने अनौरबविल की आर्तियू उतार कर घर में कराया प्रवेश लगनों में कानपूर एक्प्रस वेकिन दिर्माणाधीन मार्व पयातायात विवस्था सुगम वा सुद्र बनाने के लिए दिश्टी गत मनला यूगत डॉक्टर रोशन जैकप ने स्कूटर इंडिया चौराहा और गौरी बाजार वा बंथरा चौरहे का ओचक न रिक्षन क मेरट मेरी आईश्री इलाके में आया तीनवा मकान में घुसा तीनवा मचा हड़काम प्रेस्व करने वी जूटी वन विभाग की टीम और पुलिस कई दिन से मेरट च्छावनी में देखा जा रहा था ते दुआ आगरावी पुलिस और बदमाश की बीच हुई मुद्भेर 25 जार के इनामी बदमाश लोकेश गिरफतार जब अभी फाइरिंग में बदमाश को लगी गोली कराय गया भटी डकैती वा हत्या के मुख आरोपी था लोकेश गाज़्यबाद में मुद्भेर में शातिल उटेरा फैजल गिरफतार फुलिस की गोली लगने से हुआ घाय डेड़ दरजल से जादा लूट के मामले था वांटेड राइबरेलि में हुआ दरणाक सड़क हासा तेज रफता डीस्यम वाकार में आमने सामने टकर हासे में कार में सवार दो लोगो की मौध वहीं दो लोग गंभेर रूप से घाय मौ में अग्यात वाहन और बाइक की हुई जोरदार टककर टककर में बाइक सवार की हुई मौत मौ जनपत के पुलिस लाइन के पास हुआ ये भी सड़ एक्सिडेंट हापुड में सड़क पाय नगनोहो का इस्टेंट करना पड़ा मेंगा एस्पी अभुशेक वर्मा का इस्टेंट बाजो के खिलाफ एक्शन रेल के शोकीन युग को ने सड़क पर किया था इस्टेंट इस दोरा ना आने जाने वाली लड़कियों को देख कर बजाई सीटी बारेली में आपकारी विभाग के दरुगा की पतनी की लूटी चेन पाउशी लाके में चेन इस्टेंट की वार्दात से हड़कम वार्दात चोरा है पर लगिस स्टीवी कैमरे में हुई कैन बांदा में संदिक्द परिस्टिव में पैथीस वर्षिय युगक की मौत परजनों ने मृतक के साथियों पर सुनियोजे धंग से हत्या करने का लगाया आरोप अस्पताल में परिशन की दोरान डॉक्टरों ने किया मृत्त गोशे बागपत में 15 वर्षि कुशोर की चाकू मार कर की गए हत्या कुशोर ने अस्पताल में तोड़ा दम घर में कोहराम पुलिस ने शब कबजे में लेकर पोस्ट मार्टम के लिए बेजा और आगे की कारवाई में पुलिस जुटी मत्रा में गोवगर्धन धाना श्वेत्रे के राधाकूर में किशोरी शे असलील हरकत पंचायते का फर्मान आरोपी ने अपने सिर्फ पर मारी चपल चेड़ खानी का और खुद को मारने का वीडियो हुआ वाइरल लक्नव में गोलियों की तर्ताहर से देली राजधानी पूरो ब्लॉक प्रमुक प्रधानों सायोगी पर किया गया हमला फारिंग में विक्ती की गोली लगने से हुई मौट दिली में चूला संचालन सहजवानी को मारी गई गोली चाहपता वसूली के खेल में बदमाशों ने गोली मारी भीड़ भाड़ वाले इलाके में घटना से मचाहडकम परजनों ने मस्तान गैंग पर लगाया वसूली का रुख कानपूर में सबजी मंडी में मिलाच है फिट लंबा मगरमश मगरमश मिले से श्यट में मचाहडकम अगरमश पकड़कर किया गया वन विभाग के हावाले नवाग वनस्ताना श्यट रिस्तेत मैना वती मार की है पूरी घटना बहराईश में अग्यातवान की टकड़ से युगक की दर्दनात मौत मौके से परार वाहन लेकर चालक हुआ फरार तूसना पर पहुची पूलिस ने शब को मोड़चरी में रख पाया और आगे की जाच परताल में जुटी जासी मउराने पूर गुर सराय मार्ग पर ओमनी कार बोलोरों की भिरंत में बाल-बाल बच्चोय लोग जहां ओमनी कार और ड्राइवर फसा गाऊंवालों की मदद से ड्राइवर को बाहर निकाला गया शामली में दिली साहरनपूर हाईवी पसलक हाथसे में यूबक की मौत तेज रफ्तार आनियंती ट्रक ने बाइट सवारों को रौंदा मामा के घर से इद मिलन का लौट रहे ते दूनों सगे भाई बलिया में शराब तसकरों से पुलिस के मिली भगत आई सामने जहां बैरिया चेक पोश्ट के पास हुई लाखों की शराब बरामत बिहार पुलिस ने अम्बूलेंस से शराब बरामत की सोनबद में निर्माणाधीन मकान अंदर वडेर में रसी के सहारे लटकता मिला श्रबो पतनी की च्विकनी की आवाज से आजपास के लोग मौके पर पहुच कर श्रब को उतारा कल्दुपैर से ही अपने मिवास इस्थान से गायब था यूवक बैशाकिस्णान पर्वक एक श्रबधालू पहुच रहे हरकी पौड़ी गंगा में आस्ता की डुक की लगा रहा है श्रबधालू कई राजो से गंगाईस्णान कन्ने पहुच रहे श्रबधालू देहरादूर में मौसम निली करवट हलके से माध्यम बारिष्टे की संभावना मौसम विभाग ने जारी किया पूरवा नुमार देरशाम से बारिष होगी महीं 14 आपरेल को अधिकान शेत्रों में हलकी से माध्यम वर्षा देखने को मिलेगी देहरादूर में आनिंते तो होकर ट्रेक पोल से टकरा गया जिसके बाद सड़क पर लंबा जाम लग गया पुलिस ने कड़ी मुशकत के बाद जाम को खुलवाया भाजपा की प्रदेश प्रवक्ता सूरे जोशी ने कहा कि गड़वाल लेके सतापुली में शराव बरामगी के मामले में कॉंग्रिस पृत्यासी गड़ेश गोदियाल के आरोफ मनगडनत और पार्टी के छवी खराप करने के प्रयास हैं कोड़वार में मीडिया से बात करते हुए सूरे कार्थ दस्माना ने कहा कि केंद्रो और अराजी की सरकारे लोगसभा चुनाओ में सरेयाम सरकारी मशीनरी का दूर प्योग कर रही है जो सीधे तोर पर आदर्श चुनाओ आचार साइता के दाएरे में नहीं आता है गड़वाल लोगसभा सेट से कॉंग्रिस पृत्यासी गड़ेश गोद्यान ने भाजपा पर गंभीरा अरोप लगया उन्होंने कहा कि भाजपा शराब बाट कर चुनाओ जीतना चाहती है जिसका ताजा उधारण कलोगसभा शेट में पकड़ी गए नौहजार शराब की पेटिया है आप देख रहे हैं भारत का सर्वश्रेष्ट न्यूज चैनल भारत समाचार अमीर होया करिया को सब को राशन मिलेगा हमें ही वोट ने सिर्फ हमारी पार्टी अच्छी है सर्व श्रेष्ट है नमस्कार मैं हूर रविंद सुलान्या और आप देख रहे हैं भारत समाचार भारत समाचार क्याराना लोक सबाशीट पर 24 की पंच्याद आज गाउं सिंभालका में हैं और गाउं सिंभालका के जो लोग है उनसे जाने के आखिर मूर क्या है और इन लोग किसको पसंद कर रहे इस बार तो बहुत सारी यहां तमाम जो है बुद्धी जीवी समाज के जो लोग है वो बैठे है वरिष्ट लोग है इसे जान लेते हैं सबसे पहले मां बाउजी से बा सब्सक्राइब कर यह जाता है प्लाद मखना लेकिन जाहिं टेट पैटेते में चाहण नहीं बदलागा नहीं तो टाम टाम कि बात है शबिदा कोशा अलगर अलगा तो ने उनक्ति में पसंद करें फ्लाएं थोड़े कर रहे हैं पर समस्या है हमारी समस्या लाइए जैसा ब मुख्यमंत्री ने किसानों का जो है जो टुबेलों का बिलता वो बिल्कुल माफ कर दिया बिजली फिरी कर दी तो किसानों के आई दोगनी की बात हाँ दोगनी होतो गई अरे मीटर लगवाले टुविल पर अगर ट्रास्फरम तरिक्षी का फूग गया दो पहला मीटर लागा जो जब आगा जो आगा जो आगा अर्याने में जो है तीन सो चाश्ची का बहा है मारा थीन सो सब्सक्राइब क्या फरको कि अगर अगर भी बहार किसान को तो को यहां मन्नी होनी चीजिए है वक्तान समय पर हो रहा है कहां हो रहा है पिछले साल के अगर शुक्तारा नूइटा में रहा है कौन सा किसान है जिसमितिक कुछी आसे जो सब्सक्राइब कर सामता है बताओ किसान कर था ठाक है अपने क्षट्टी पूरी करे है जो पफसल चोड़े हो सभी जाग फ़ारें जो बोडबोया उसरो चुगरे का जागय जो नाराज हो नाराज हम किषी थे नहीं हम जो कहरें द्रिक्त आज इना जो जो मसरों के नेता है किसान की संस्थाइस जैंथ कोई पावर है मुक्षमन तरी है प्राइब इस तरह है क्य कि उम्मीद किस्ता करें हम तो किसी तभी कोई नहीं करेंगे क्योंकि कुछ लोगों में अंदभक्ती भी होती है वह से अंदभक्ति जहन चोद्री के हां जी जी क्या माहोल है गाउं का माहोल तो लगभग बीज़े खिलाफ है लगभग जादे तरह की तारण एक तो प्रतीप सिह परदीयों को पसंद करने लिए दूसरी बात वाद भाजपा की निटिया तो बहुत अच्छी है किसानों की आयदोगनी रिजोंकी कर्ज माफी भ अब पिछले साल करो गया तीन सो कुछ लगवाग तीन असपास पकाय हो गया कैसे अमने गुजयर रहे हैं इस दूसरे उपर से चुट्टे चुट्टा पसु जो खेती करें उसे एक आजा यह रात को वहां पहराद गेत में इसी वास्टा नाराज अज बात तो बहुत है बात निगी बात आप करें चोजिश भावत पके लायक से श्वामिनातन जी को बावत बारत तर दिया उनके पार्मॉला लग लग लिकिया बारत दे रेकिस बात पर सी प्लस सी क्या है ओस चीटू पलस 50 क्यों ने चलना लग करें उससे किसान की आमदनी होगी करो शरू लागत का डेड़कुना तो आओ अमें सम्मान देनी चीए सम्मान हमारे भाव से होगा इस शेयार पर भीक समझते हैं ठीक है लेकिन आप इकरा चोद इकराशन को बोट दनी की बात करें इकराशन को पताने हम बीच में बाजपा की दिया रही है और स्कूल मा देख लो जो ठीक से गरीब के बच्चे तो स्कूल मा जा वैसे कुछी का आद्विकन जा रही किसी भी बिरादी के जो संपन सा हो गया प्रवेट में पड़ा रही तो अगर अच्छी सिक्सा हो जा ये पैसे बचे सरकारी स्कूल को तो दस साल में संपो प्रवेट में जा और ady एके सिक्स्था के छेती में तो कहते हैं कि सरकार्व को बेंद देंसे dieta किसको पसंद कर रहे आप कहराना में तो मजबूरी में देनी पड़ी हूं तो जैन्त के साथ रहते वह एक रासन को देनी पड़े क्यों अच्छी नहीं रही बीजेपी मजबूरी यह बीजेपी अच्छी नहीं रही अच्छा आयुश्मान भारत योजना का लाब मिल रहा है कुछको मिल रहा है कुछको नहीं उसमें भी वह गड़ड़ी कर ले बातर को बन नहीं पता उप्रुजा लखके खाता है जनसे वाकिंद पह यह वह सैरीस्वाद्वों 20,000 मिल दे 30,000 मिल दे जिब जाए का सबको नगा हो में रासन मिल रा रासन मिल रासन मिल रासन तो मिल सरकार के योजनाओं का लाब भी ले रहे हो अगर शिक्सा होगा बोलना सिक्टागा स्कूल में जागा रोजगार मिलागा जब सिक्सा फिरी की मिल जेगी हमें किस चीज़ की पहले भी तो थे हम भारे सब भी पूरा गाउं एक साथ बच्चे जाते हैं अब नूगु दिख र आप जाए दे यह थे गाउं सिंभालका के लोग और इन लोगों ने अपने अपनी पर्ति करिया दी एक और बुजुर्ग है यहां बैठे हुए हैं उनसे मैं बात कर लेता हूं बाव जी आपको क्या लग रहा इस बार किसका माहौल है कहराना में करना में हमां वोल पता नह का बहिए है हमें नहीं है है कि बीजेपी को वोट करो गए हम कह ना सकते हम ने सकते हैं यह ने सकते हैं क्या मुद्धे है क्या होना चाहिए कर ने लेकिन जहान चोदरी बीजेपी के साथ चलेगा, अब कह रहें घरना भुकतान भी कराएगे, किसानों की समस्य रहेगे? कहा करेंगे कज को नए भी कुछ निए बकारे हम बूके उरे किसान बूका बिलकुल तीन बिन्न मील पर बठ रहे हैं मारी कोई शुनाई नहीं मला भाई कोई शुनाई नहीं फिर भी जैन चोदरी बीजेपी के साथ गए हम नहीं पता कहा हैं भी हम जी पता लगा जिब जब आपके पास है और जोन साहिब जा एए वो भी जैपी का उसे कुछ ही निए उसे को मानते ही वो कद याथ तैनी आप कजी देखे नहीं हम नहीं जानते नहीं है नहीं जानते नहीं नहीं देख्या लेकिन बोट तो देनी पड़ेगी हाँ जबर दफ्ति ले लोगे है नहीं चोदरी का समर्थन है उन्हें हाँ जैल से वोगी देंगां बोट तो यह थे गाउं शिंभालका के लोग सभी ने अपनी अपनी परती किरिया रखी और सभी ने अलग-लग मत दिखा कुछ युवा थे जो भरती पर किरिया को लेकर नाराज रहे तो कुछ गन्ना किसान भु बिसकी चोपाल बताएंगे जन्ता का मोड क्या है केमरा सोगी सालिम के साथ में रविंद्र भारत समाचार कहराना शामली भाई नाइब बेहने हमारी पार्ट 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 अमीर होया करिया को सब को राशन मिलेगा अब देख रहे हैं भारत का सर्वश्रेष्ट न्यूस चैनल भारत समाचार और अब खबार लखनों से जहाँ पर राजनास सिंग लोकसभा प्रत्याशी बनाएगा है इस्टार प्रचारग बनाएग जाने के बाद राजनास सिंग अन्य राजों में भी चुनाव प्रचार करें हलाकि लखनों वालों के इसने के चलते उन्होंने चुनाव प्रचार की कमान अपने बेटे नीरस सिंग को सौब दी है और नीरा सिंग सुबह से लेका शाम तक चुनाव प्रचार में जुड़के हैं इसी को लेकर एक कुरा दिन सुबह से लेका शाम तक भारत समचार की पूरी टीम उनके साथ रही आईए आपको भी दिखाते हैं जे आउट विट नीरा सिंग के साथ समय हम भाजपा नेता नीरा सिंग के आवास पर मौजूद है सभी को पता है नीरा सिंग राजनाज सिंग के पुत्र है और नीरा सिंग की दिन चरिया कैसे रहती हम आपको दिखाते हैं नीरा सिंग जब उटते हैं तो सबसे पहले अपने शरीर को स्वस्त रखने के लिए वो बाहर मौनिंग वॉक पर जाते हैं और उसके बाद आप देख रहे हैं कि अपने घर में इन्होंने एक खुबसूरत सा मंदिर बनाया हुआ है नीरा जी मैंने देखा कि जो दिन्चरिया की आपकी शुरुवात हैं सबसे पहले तो आप अपने शरीर को भी फिट रखते हैं क्या रहती है दिन्चरिया की शुरुवात सुबह का दिन्चरिया तो यह होता है कि सबसे पहले उठकर नेतिक जो करम है उसको करते हुए फिर इसके बाद हम लोग सारे श्रम के लिए निकल जाते हैं कहीं न कहीं वाक के लिए या फिर किसी खेल में मैं बैड्मिंटन भी खेलता हूँ तो कई बार वह भी सुबह का की दिन्चरिया में समलित हो जाता है और या तो फिर योगा अभी इनके साथ नाश्टे की टेबल पर बैठेंगे और देखेंगे नाश्टे में ये कौन सा प्रोटीन लेते हैं जो दिन भर ये लगे रहते हैं तो अब आपको लेकर चलते हैं नीरा सिंग जहां पर अपना नाश्टे की शुरुवात कर चुके हैं किस तरीके का नाश्टा होता है और आप ये देखिए सामने नीरा सिंग बैठें हैं तो नीरा जी नाश्टे में हमेशा यही रहता है कि कुछ डे वाई मंडे अलग टूश्डी अलग वंस्डी अलग नहीं खाने का मेनू तो स्रिमती जी ही फाइनल करती हैं होता है कि जब आप खाने के टेबल पे हो तो सिर्फ खाना खाये यह फैंमली टाइम है तो बस इसमें फेंली की बाते होती है कुछ बच्चों की बाते होती है इतक्सिकोल की बाते होती है अब नाच्टे की टेबल से जनता के बीच में हम आपको लेकर चलेंगे नेरा सिंग इस समय अपने घर में ही लोगों के लिए बनाए हुए जनता दर्शन के एक आफिस में मौजूद है जहां पर आप देखिए तमाम लोग आते हैं यहां पर अपनी अपनी फर्यात को बताना उनसे अपनी समस्याओं को बताने तमाम कारे करता है यहां पर इनको कैसे मैनेज करते हैं कैसे इनकी जो समस्याओं है उनको दूर करते हैं मेरा परिवार है और ये सभी लोग मिलकर हम लोग सुबह से शाम तक पार्टी के करक्रमों को उनकी योजनाओं को बताने का काम करते हैं अब नीरा सिंग अपने आवाज से निकल कर लोगों के क्या चल रहा है लखनों में उनकी चिंता रहती है दिन में कम से कम एक बार हमारी जरूर रे संदर में चर्चा हो जाती है कि वहाँ पर क्या चल रहा है सारे कारें की प्रगती किस प्रकार से है जनता जानती है कि किस प्रकार से इस उत्तर प्रदेश को माफियाओं के और्णाइजड क्राइम के लिए जाना जाता था आज माने योगी जी के शाशनकाल में जो भै आम जन्मानस के आँखों में दिखाई देता था आज माफियाओं के आँखों में दिखाई दे रहा है लगातार नीरा सिंग जुड़े हुएं अब हम लोग पहुंचे हैं यहाँ पर लाल जी टंडन की प्रतिमा पर माले अरपन होगा और इसके बाद तमाम तरीके की संगठन की बैठकों में नीरा सिंग हिस्सा लेंगे इस समय हम हजरत गंश में मौजूद हैं और नीरा सिंग यहाँ पर पहुंचे हैं लाल जी टंडन की प्रतिमा पर माले अरपन करने के लिए लोग सभा संचालन समिती की बैठक में नीरा सिंग यहाँ पर पहुंचे हैं नीरा जी यहाँ पर क्या एक रड़नीती रही काफी देर बैठक भी रही हमने कारकरताओं को बताये कि किस प्रकार से हमारे प्रधान मंत्री ने पिछड़े वर के लिए सभी लोग देखे मानिरादना सिंग जी को अपना अभिभावक के रूप में देखते हैं लखनव में और उन्होंने जो कार किये लखनव में शायद एक अभिभावक ही अपनी परिवार के लिए करता है तभी हम एक नारा दे रहे हैं लखनव बोले इस बार पांच लाग पार लखनव से वीडियो जनरल इशकुमार सहुरब के साथ संदीप खेर भारत समाचार अब देख रहे हैं भारत का सर्वश्रिष्ट न्यूज चैनल भारत समाचार इंडिया का सबसे बड़ा एलेक्ट्रोनिक सेल शुरू हो चुका है इससे बड़ा से शाय नहीं मिलेगा टीवी, लापटॉप, मॉबाइल, फ्रेज, वाशिंग मर्शिन, किचन अप्लाएंसे सब पर पाईए Best Deals सिर्फ Vrilance Digital के Digital Discount Days में एकसेसे भी जरूरी क्या है जानते हो क्या? सेहत मंद खाना मैं सिर्फ रागोभोग आटे की रोटी काता हूँ और क्या चटपटा है राजश मसाला? ट्राय कर ये टेज मस्त सबरदस्त सिर्फ राजश रागोभोग चक्कियाटा अब पलग जपकते ही होगी डाउनलोरिंग कम्प्लीट क्योंकि लखनों के कोरे-कोरे में है सिर्फ प्राद्बैन का हाई स्पीड वाइवर इंटरनेट मात्र 499 रुपे पर मन्त में अब प्राद्बैन कारे अपना सिक्का ब्राद्बैन कनेक्शन विजट सिक्कानेट डाट कॉम अमीर हो या करिया को सब को राशन मिलेगे हमें ही बॉट प्रुट प्रुट सिर्फ हमारी पार्टी अच्छी है सर्भुश्रेश्ट है नमस्कार मैं हूँ रविंद सुलानिया और आप देख रहे हैं भारस समचार भारस समचार क्याराना लोग सबासीट पर 24 की पंच्छाद आज गाउं सिंभालका में हैं और गाउं सिंभालका के जो लोग है उनसे जाने के आखिर मूर क्या है और इन लोग किसको पसंद कर रहे इस बार तो बहुत सारे यहां तमाम जो है बुद्धी जीवी समाज के जो लोग है वो बैठे है वरिष्ट लोग है इनसे जान लेते हैं सब्सक्राइब में बाओजी से बात करें माओजी क्या नाम है अपका पिजन गर्च अच्छा कइसा माहल नहीं गोडे की जैन चोधरी का जो है गड़ माना जाता है आधा है लेकिन जैन चोधरी तो कहते थे मैं चवननी नहीं बदलूंगा नहीं तो टाइम टाइम के सबस्क्राइबें, इस दियान देना पुर्णा है , जैसा भी किलोबार्ट हैं। शन्सीन सबस्क्राइबें ओक भड़ें, ने जाहिए, तो भी किलोबार्ट सबस्क्राइब गण्दमटिधें, यह को हम देन दोटाइबें, फिल्ट है। मुख्यमंत्री ने किसानों का जो है जो टुबेलों का बिलता वो बिल्कुल माफ कर दिया बिजली फिरी कर दी तो किसानों के आए दोगनी की बात कि अगर दोगनी होतो गई अरे मीटर लगवाले टुएल पह अगर ट्रास्फारमत तरिक्षी पहुग गया दोर पहला मीटर लागा जब आगर चक्ड़ाइब अगर मिले रहा नोरा समय है तान हो रहा है रियाने माजो ए तीन सो छाष्ची का बाह मारे तीन सो सत्तर का बाह आ अगर तो दूर्वांदार चुना प्रुचार अभ्यान पर चियंद योग यह था तनाथ अच्टनौर हो ऑन दोड़ा टिने सबीन से शुआ पर चाहर अबेड़ा ने विट ऑन चुब के समर्था वे जनसभाथ भजा की परपर गुर्दवारे में पहुचे सियम्योग हादेतनात गुरुद्वारे में लिवजर सब्राइब को करेंगे संभोद्यक्त पी-एम मोदी ने गेमिंग केमिनिटी से की मुलाकात यंग गेमर्स के साथ पी-एम मोदी ने किया समभात पी-एम मोदी ने इ-गेमिंग में भी आजमाया हाथ EPCM केशो प्रसाद मौरिका सपा कॉंग्रेस पर हमला अखिलेश पर लगाए गंभीर आरोप कहा अखिलेश के तीन यार आजम, अतीक और मुक्तार गाज्याबाद में जुग्यों में लगी भीश्वणाग सिलिंडरों में हो रहे ब्लास्ट दमकल की काणियां गटना, स्तल्कियों रवाना अब देख रहे हैं भारत का सरवश्रेष्ट न्यूस चैनल भारत समाचार नमस्कार आप देखरें महारत समाचार मैं हूँ आपके साथ शांतरूत पाटी बुलेटिन की शुरुआत करते हैं इस वक्ती बड़ी ख़वर के साथ गाजियाबाद से ख़वर सामने आ रही है जहाँ पर मकनपूर में जुग्यों में भीशण आग लगी हुई है और देखे एक के बाद एक लगातार सिलेंडरों में धमाके भी हो रहे हैं दंकल की गाडियां गटनास्तल की ओर रवाना की गई है यह तस्मीरें देखे सामने आ रही है जहाँ पर मकनपूर में जुग्यों में भीशण आग लगी हुई है और देखे एक के बाद एक सिलेंडर भी ब्लास्त हो रहे हैं दंकल की गाडियां मौके के लिए रवाना हुई है और इंदिरापुरम थानाक्षित्र की एक गटना है तस्मीरें गाजियाबाद से सामने आ रही है जहाँ पर जुग्यों में भीशण आग लगी हुई है एक के बाद एक सिलेंडर भ्लास्त की खबर सामने आ रही है दंकल की गाडियां गटनास्तल की ओर रवारा हो गई है तो देखे किस तरह से आग और उठता हुआ धुआ यहाँ पर दिखाई दे रहा है सिलेंडर भ्लास्त की खबर भी सामने आ रही है जुग्यों में भीशण आग लगी हुई है का दुट का यह देखेखे बासे तस्वीरें सामने आ रही है संबादा ता लोकेश हमारे साथ जुड़के हैं लोकेश के आजानकारी सामने आ रही है इस घटना को लेकर चलिए लोकेशल तक श्रादावाज ने पहुंच पारी है देखे जुग्यों में भीशन आग लगी हुई है गाज्याबाद से तस्वीरें सामने आ रही है और एक के बाद एक सिलेंटर ब्लास्ट की ख़वर भी सामने आ रही है दमकल की गाडियां गटना असल के लिए रवा लोकेश हमारे सयोगी जुड़ गए है लोकेश क्या जानकारी सामने आ रही है इस अगनेकांड को लेकर किसरे से आग लगी है और कहा यह जा रहा है कि एक के बाद एक सिलेंटर भी ब्लास्ट हो रहे है तो क्या अपडेट सामने आ रही है मामले को लेकर मामले में अभी अपडेट किया है कि दमकल की दो गाड़ियां मौके पर पहुची है और उन्होंने आग पर काबू पाने में जुटी है यह मकनपूर का इलाका है जो कि दिल्ली की सीमा से सटा हुआ है और वहां पर गाउं के आजपास कुछ जुगियां है जुगियों में ह खारा बनाने के लिए चोटे स्रेंडर रखे होते हैं उस स्रेंडर के अंदर आग लगनी शुरू है और इसमें ब्लास भी हुए है इसी की गंबिर्जा को देखते वे दमकल की गाड़ियां मौके पर रवाना है और फिलाल काफी हद तक आंक पर काबू पाने में पालिया ग होंगे फिलाल किसी प्रकार की को जनहाने की सूचना नहीं है लेकिन यह बात जरूद है कि कई लोग व्युकुन जुग्यों में रहते हैं का आश है ना उसरो हो गया है सब्सक्राइब बहुत बहुत शुक्रिया लोकेश आपका इस तमाम जानकारी के लिए तो देखें सिलेंडर में ब्लास्ट हो रहे हैं दमकल की गाड़ियां पहुंची है आग पर काबू पाने का प्रयास लगातार किया जा रहा है कि देखें गाज़ाबाद से तस्वीरें सामें आ रही है जो आप आप जोग्यों में आग लगी हुई है सिलेंडर्स में ब्लास्ट हो रहे हैं कि अज़िकी कोजल स्री राम चलिए बात तो इलेक्शन से जुड़ी तमाम खबरों की मेरट से खबर सामने आ रही है जहां पर देखें तलेट इलाके में पहुंचे हैं बीजेपी के प्रत्याशी अरून गोविन तलेट के घर जमीन पर बैठकर बीजेपी प्रत्याशी अरून गोविन ने खाना खाया है और देखें तलेट इलाके में पहुंचे हुए हैं अरून गोविल प्रम्मपूरी के भगबदपुर इलाके में पहुंचे हुए थी अरुन को पर जमिन पर बैट कर खाना खाते हुए अरुन को फिल और देखे जुनाव प्रचार में लगतार अरुन को फिल चुटे हुए है अरुन की ओर गरदेश बहुत ज्यादा मिल बहुत ज्यादा प्यार मिलना है और साथ ही साथ ये भी कहना चांगा कि इसकी चुनाव हमारे देश के लिए बहुत इंपॉर्टिंट है सब ही लोग वोट करें 100% वोट करें तो देखे दलित के घार पहुंचे हुए थे जमीन पर बैट कर खाना खाते हुए बीजेपी के प्रत्याशी अरून कोविल चले इसी पर बात करते हैं हमारे साथ नरेंद्र प्रताप हमारे सयोगी जुणके हैं मेरट से नरेंद्र आप देखिए कहा जाए कि शब्री के घर पहुंचे हुए थे एक राम और आप कलियुग में अरून गोविल कहा जाए कि राम का तिरदार निभाव चुके हैं लेकिन पहुचे हुए हैं दलित बस्ती में जहां पर उन्होंने एक दलित के घर पर जमीन पर बैटकर खाना भी खाया है चुनाब प्रचार लगातार चल रहा है किस तरह की तस्वीरें सामने आ रही है और क्या इमेज एक कहा जाए की बनाने की कोशिश की जा रही है और क्या ये जो शिराम की इमेज है इसको भुना पाएंगे अरुन गोबिल ये तमाम तरह के सवाल है तो क्या अपडेट सामने आ रही है जबीन पर क्या कुछ चल रहा है देखे भारती अंता पार्टी का मोटो भी यही था कि यहां से अरुन गोबिल को प्रत्यासी के तौर पर उतारने के बाद पूरे पश्चिमुत प्रदेस में उनके चेहरे को पुनाया जाए लेकिन यहां मेरट में जो चुनाप्रचार चल रहा है उसको लेकर ही बहुत सारी दिक्कत हैं और मुश्किले हैं उसकी बज़य यह है एक तो अरिन गोबिल की जो उम्र है वो काफी जादा है वो बहुत जादा हार्ड वर्क नहीं कर सकते फिल्ड पर अमूमन उनको देखा गया है कार में कार का जो रूफ टॉप है उसको ओपन करने के बाद वो जंता से र नहीं बैट रहे हैं इसके लाबा आज वो गयते भ्रहमपुरी इलाके में वहां पर बीजेपी के ही एक कारिकरता हैं उनके घर जाकर उन्होंने भोजन किया है लेकिन आपको पताएं कि उन्होंने भोजन इसलिए नहीं किया कि क्यों उनका नवराज का ब्रत था इसकी वज रहता है उसी हिसाब से उनका स्वागत यहां पर किया गया और वो स्वागत जोदार और भब कहा जाएगा इतना जरूर है कि सेलेबिटी को लेकर जिस तरह की बातें कहीं गई थी उनके बारे में तो जमीन पर कहीं न कहीं थोड़ा बहुत असर उसका देखता है लेकिन नुसरी बात जो अरुन गोबिल के लिए जो निगेटिब आस्पेक्ट लेकर आ रही है वो यह है कि वो मीडिया से और पबलिक से बहुत ज्यादा खुल कर नहीं बोल पाते हैं चूंकि वो नॉन पॉलिटिकल हैं इसलिए उनके साथ दिक्कत यह आती है कि वो पॉलिटिकल में जब वो यहां मेरट आये थे पहले दिन तो उनका एक वीडियो जो है बाइरल हुआ था जब उनके यह पूछा गया कि वो मेरट के अबेलिबिलिटी उनकी कितनी होगी मेरट में तो उन्होंने कहा था कि देख लो भईया अभी तो आप हमको चुनाब जिता दो कितनी अ जमखम के साथ यहां पर चुनाबी मैदान में हैं आती का चुनाब जिन लेकर देवरत्यागी भी सी सीट पर चुनाब लड़ रहे हैं तो आगे आने वाले समय में कौन कितना स्पेस पाता है कौन जंता के बीच कितनी पैंट बना पाता है क्या अरुन गोबिल की लोग प्र पर यह निर्वर होगा कि मेरट में वो कितना बोट पापाएंगे और वो जीत पाएंगे भी या नहीं तो यह बहुत सारे सबाल हैं अभी क्योंकि वो नॉन पॉलिटिकल हैं इसलिए इन सब चीजों को लेकर अभी वो बहुत ज्यादा गंबीर नहीं दिखते लेकिन इतना मेरट में एक छोटा सा कारिक्रम और उसके बाद हापुर में उनका रोट सो इस समय चल रहा है चीज़ चलिए बहुत बहुत शुक्रिया नजर बना के रिखे रेंडर आपका बहुत शुक्रिया फिलाल चलिए आगे बढ़ते हैं मुख्यमंतरी योगी आदितनात बैसाखी में पहुँचे हैं जहां पर उनका स्वाकत क्या गया है और गुर्द्वारे में मत्था ट्रेकासियम योग्या दितनात ने वैसा के का यह पावन परवग हम सब के देखाल्सापंथ की अस्थापना दिवस के रूप में एक नई प्रेणा और प्रकास का सूथ है इस उसर पर पुरे प्रदेश्वासियों को सभी सिक्व पैनो और भाईयों को इस बावन परवगी मैं हिर्दे से बढ़ाई लेता खत्रे में पढ़ने न गया देश की सुरक्सा खत्रे में पढ़ गई उस समय गुर्गोविनिसिक की महराज को लगा कि समाज को जाती पात इसे मुक्त एक ऐसी विवस्ता चाहिए तो इस संपूर समाज को सुरक्सा भी दे सके और संक्रक्षण भी दे सके लिए उन्होंने जो लीला रची वहाँ एक नए पंथ के स्रिजन का अधार बना वहाँ खांसा पंथ की स्थापना दिवस के रूप में वहाँ दिवस पूरे समाज के लिए समर्णी हो गया समाजवादी पार्टी के बारे में कहूं कि समाजवादी पार्टी गुंडों अपराधियों माफियाओं दंगाईयों को पैदा करने की फैक्री है तो कोई गलत नहीं होगा 2017 से पहले जब उत्तर प्रदेश के मुक्वंत्री स्री अखलेश यादो जी थे उस समय का एक बहुत प्रिचलित नारा रहा करता था कि जिस गाड़ी में सपा का जंड़ा उस गाड़ी में बैठा गुंड़ा और सपाईयों का नारा खाली प्लाट खाली मकान खाली दुकान हमारा जिस प्रदेश में लगभग हर जिला दंगय के आग में सुलग रहा था आज उसी उत्तर प्रदेश में पिछले साथ वरसों से एक भी दंगा ना होना बड़े बड़े गुंडे अपरादियों माफियां हो गया कानून के माध्यम सुल को सजा दिलाने का काम हुआ और अगर मैं कहूं इस लिए अखले से आदो के तीन याद मुहम्मद आजम खा अतीक अहमद और मुक्ताद यह जब दो चले गए हैं अभी ज़रा में नहीं है लेकि ऐसे लोगों की आरी करने के कारण सफा सफा हो गई चले बड़ते आगे ख़बर गाजयबाद से है जहां पर आपसी विवाद में दबंगों ने यूवक को जम कर पीटा है और गाड़ी में बैठे यूवक को दबंगों ने लाटी डंडों से जम कर पीटा है राजयबाद से ख़बर साबने आ रही है जहां पर आपसी विवाद बता जा रहा है और देखे दबंगों ने यूवक के जम कर पीटा है गाड़ी में बैठे यूवक को दबंगों ने लाटी डंडों से जम कर पीटा है मारपीट तोरफोल का वीडियो वारर हो रहा है पिडित यूवक खालित की शिकायत पर मुकादमा दर्ज किया गया है गाड़ी में बैठे यूवक की पिटाई की गई है लाटी डंडों से जम कर यूवक की पिटाई की गई गाड़ी में तस्वीरें सामने आ रही है आपसी विवाद बता जा रहा है जिसके बाद एक यूवक की जम कर पिटाई की गई आप पए मौत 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 मेरी ऐसे चाइह कार मौत तो देखे घाजियाबाद से तस्वीरे सामने आ रही है जो आप एक युवक की कार में बैठे युवक के पिटाई की जा रही है लोकेश हमारे सायोगी जुड़ गए है घाजियाबाद से लोकेश इस गटना के पीछे कि क्या वज़े बताई जा रही है दवंगो ने युवक की जमकर पिटाई की है कार में बैठा शक्स जो है बचाने के लिए चुला रहा है क्या बज़े है और इसके जो तूसरे साथी है जिसमें शौकत प्रमीज और तीसरा उनको शक्त है इस मामले में इन तीनों के सिलाफी फिया रही है यह लाटी देंडों से पहले कार को तोट इस वीडियो के सामने आने के बाद भी सोशल मेडिया पर वीडियो बारल होई है उसके बाद इस पूर क्रक्रण में ट्रॉनिकर स्टी तखने पर खालिद ने शिकायत तर्च कराई है जिसमें जो तीन शक्त है शौकत परवेज और उसका एक साथी उन तीनों के खिलाफ करवाई की जा नहीं है चलिए बहुत हो शुक्री आपका इस जनकारी के लिए लोकेश देखे गारी में बैठे यूवक के पिटाए की गई है तस्वीर घाजियावाद से सामने आ रही है चलिए आके बड़ते खबर मेरेट से है जहाँ पर रिहाशिय आ गया जिसके बाद रिलाके में दहशत का महौल है मकान में तेंदुआ घुसा हुआ है और इसके बाद हलकम मत गया रेस्क्यू करने में वन विवाग के टीम और पुलिस की टीम चिटी हुई है कई दिन से मेरेट चावनी में ये तेंदुआ देखा जा रहा है बन विवाग ने पिजड़ा और जाल भी लगाया है कसेरू खेडा वगतला इन के सामने रिहाशिय आलाके का ये पूरा मामला है और ये दिखे लगातार रेस्क्यू करने का प्रयास किया जा रहा है रियाशिय आलाके में तेंदुए के आने के वाद से लोगों में दैश्वत का महौल है मेरेट से सम्वाद आता शोईब जी हमारे साथ जुन गए है शोईब वो क्या जानकारी अभी तक क्या रेस्क्यू कर पाया है तेंदुए का बन विभाग के टीम भी लगी हुई है पोलिस की टीम लगी हुई है तेंदुए कर देखाता है लोगों ने बाकाईद उसके वीडियो बना कर वायने करें देखे लेकिना सुबरी सुबर दिन निकलते ही पता जारा वही तेंदुए जो पूरा परीवार था वो घर से भाग कर अपनी जान बचाता है इस तुरान वन्रिभाद को सुचना दी जाती है वन्रिभाद की टीम जो आदी अदूरी तैयारी के साथ तेंदुए को पकड़ने पॉस्त दिये पर राइदा पिंजा लगा दिये जान लगा दिये लेकिन तैंदुए जो है घर से निकल का जो है जो घर थे उनकी छटवर पहुंच चाता हुआ जो इसमें पूरे इलाके में अपना आतन को मचाता हुआ जो इलाका है उसकी खुला जो इलाके से अपने वो भागने को त्यार हो गए है और जो बन्निभागेश की पूरी इसकी लापावाई की जिस्ता में घर के इंदर तैंदुए देखा गाया दसके रैश्य किया जाना तो घर को कोई कवर्ड नहीं करा था और सिर्थ के दरवाज़े के भार एक पिंका और जाल लगा गया था जिसकी वज़े से लोगों की जान पर बनाए है वन्निभाग का कहना है हम दूसरे परियास करेंगे उससे पकड़ा जाएगा यह तरह से खुला तैंदुए घुम रहा है लोग है महां पर महुचूर है तो लोगों की जान को खत्रा बनावा जो पकड़ने में पूरी तरह से चलिए बहुत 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 शुक्री आपका शोय बेस तमाम जानकारी के लिए है चलिए आगे परते हैं बलरामपुर से खबर है जहाँ पर चार पईया वहान अनियंती तोकर पेड़ से टकरा गया हादसे में चालक चंदन की मौके पर ही मौत हो गई है चार बच्चों सम कर पेड़ से टकरा गया हादसे में चालक की मौत हो गई है चार बच्चों समेथ 11 लोग सड़काल से में खायल हुए है पॉलिस बोट के पर पहुंची है राज के लिए सभी को अस्पतार में वर्ती कराए गया चलिए आखे पर तो एक खबर बरेली से है जहांपर इंडस्ट्रियल एरिया परसा खेड़ा में फोम प्रक्री में आग लग गई है आता तर्चन पार बिगेट की गाड़ियों ने आगपर का भूपाया आज से लाकों रुपए का सामान जलकर राक हो गया से विगन थाना क परसा खेड़ा इंडस्ट्रियल इलाके का ये मामदा है फार बिगेट की गाड़ियां मौके पर पहुंची है आग बुझाने का प्रियाज देखिए बरेली से तस्वीरे सामने आ रही है परसा खेड़ा में फोर्म फैक्टरी में भीशन आग लगी हुई है और ये तस्वीरे देखिए किस सरे से धुवे का गोबार उठता हुआ दिखाई दे रहा है आधा दर्जन फार्विगेट की गाड़ियां मौके पर और आग बुझाने का प्रियास लगातार किया जा रहा है दीपक शर्वा हमारे से योगी चुड़ गहें बरेली से दीपक क्या जानकारी सामने आ रही है सगनी कांड को लेकर देखे मैं वाद वाद को बता दूँ कि यह परता जड़ा का इलाका है यहां पर इंडर्फिर एरिया है पूरी फैक्टिया है इस इस इलाके में और इस पैक्टि का मामला है गद्दे की बताई जा रही है इसमें शौर्कर सच्टिट से आग लगने बताया जा रहा है उते सब्सक्राइब कर लिया कि लागों का समान सा जलकर राक हो गया एकिहास के तौर पर आसपास का इलाका था भो भी खाली करा रही है क्योंकि आग इस रूप में निकलेगी कहां तक यह नुक्सान करेगी इसको लेकर फायर विगेट के लोगों ने आसपास में कमिंग के एक लाका बना लिए और जो आसपास में तैक्टिया इनको भी खाली करा लिए पिलाल किसी के हाता तो नहीं ख़वी नहीं ख़वर नहीं लागों रोपे का नुक्सान होने की बास सामने निकल के आ रही है आदा दर्जन से ज्यादा गाड़ियां फायर विगेट की हैं जो आग पर काबू पाने का प्रयास किया जो रहा है परसा खेडा में फोम फैक्टिय में यह आग लगी हुई है तस्वीरें बरेडी से सामने आ रही है पांच लोगों के लापता होने के मामले पर अप्डेट सामने आ रही है लगाता रिस्क्यू के बाद पांचों के शब बरामत किये गए है चालेज गंटे तक यह रिस्क्यू उप्रेशन चला है जिसमें पांच शब बरामत किये गए हैं सदर कुत्मालिक शित्र के हजारा नहर में सभी डूबे हुए थे और देखिए पांचों शबों को अब बरामत किया गया है रिस्क्यू उपरेशन 40 गंटे तक चला था काजगन से एक ख़वर सामें आ रही है जहां पर हजारा नहर में इस अभी दोस्त डूब गए थे और लगतार पांच लोगों के लापता होने की ख़वर सामें आ रही थी सभी के शव बरामत किये गए हैं काजगन से ये अपडेट असवक्त सामें आ रही है लगातार ये रेस्क्यू ओपरेशन चला गया और 40 गंटे तक ये रेस्क्यू ओपरेशन चला तो देखिए अंडियारफ एस्जारफ की जो टीम है वो मौके पर पहुँची 40 गंटे के रेस्क्यू के बाद पांचों शवों को बरामत किया गया है चला आगे परते हैं शामली से ख़बर है दिल्ली साहरनपूर हाइवे पर सड़काच्य में एक यूवक के मौत हो गई है तेज रप्तार का कहर यहां भी देखने को मिला है तेज रप्तार अनियंतित ट्रक ने बाइक सवालों को रौन दिया है तेज रप्तार अनियंतित ट्रक देखे बाइक सवालों को रौन दिया है रेच से भरे ओवरलोड ट्रक की चपेट में आने से मौत हो गई है गटना में घायल दूसरे शुक्स के हाला गंभीर बताई जा रही है दिल्ली साहरन पूर आईवे पर सड़काचे में युवक की मौत तेज रप्तार अनियंतित ट्रक ने बाइक सवालों को रौन दा है रेच से भरे ओवरलोड ट्रक की चपेट में आने से मौत हो गई गटना में घायल दूसरे भाई की हाला गंभीर बनी हुई है दूसरे अबर पहुची पुलिस गटना की जाज परताल में जुटी है भावन थाना क्षित्र के दिल्ली साहरन पूर आईवे की गटना है पुलिस पिटाई से खबर है जो आपर पुलिस रासत में क्षित्ति की पिटाई से मौत हो गई और जिसके बाद हंकामा देखने को मिला है लखिंपूर से खबर सामने आ रही है पर जन्नों ने सेक्रों की संक्या में शब को सलक पर रखकर जाम लगा दिया है पुलिस पर एक लाक रुपए घूस मांगने का आरूप लगा है करण समय थर्ड डिग्री से टॉर्चर किये जारे से मौत का आरूप लगाया जा रहा है मामले में पुलिस ने एक नावालिक के साथ बरबरता भी की है ये भी आरूप लग रहे है पुलिस पिटाई से नावालिक बेहोश हो गया जिसे आरन फानन में जिला अस्पताल में भरती करा गया मितॉली पुलिस और क्राइम ब्राउंच की टीम पर यारोप लगे हैं लखीमपुर से ये तस्वीरें देखे लगतार लोग हंगामा करते हुए नजर आ रहे हैं जाकर उन्हें बहुत मारा माते माते मार राइंगे हैं हम साम को इन्हों ख़वर की की बीमार में अस्पताला अस्पताल जब नहीं हो हां तो इनकी लास्मिए तो यहां पर रुकते चोटे सब्रेक लिए ख़परों का सलसला लगतार चाहिए सत्ता के गल्यारों की हलचल डीम से लेकर सीएम तक की खबरें नोकर शाही और मंत्रियों की जुगलपंदी सियासी दाव बेच और गपशब इन सब के अंदर की बात देखिए विरेंद्र सेंग के साथ हर शरीवार रविवार रात आट और साड़े नौ बजे पावर सेंटर में दोर बदल जाते हैं मगर आपकी पहचान नहीं जैसे सर्वकॉं पिछले पैतीस सालों से पहचान है भरो से की भारत के नंबर वन टॉप क्वालिटी दुमेस्टिक और इंडस्रिल प्रड़क्स की सर्वकॉं रखे सब कंट्रोल में इंडिया का सबसे बड़ा एलेक्ट्रोनिक सेल शुरू हो चुका है इससे बड़ा से शाय नहीं मिलेगा टीवी, लाप्टॉप, मोबाइल, फ्रिट, वशिंड मशीन, किचन अप्लायनस सब पर पाईये best deals सिर्फ व्रिलांज डिजिटली के digital discount days में नूरमंट क्रीम और नूरमंट तेल जो मास्पेशियों को शक्ती शाली बनाता है अब जिन्दगी चलेगी नहीं दोडेगी नूरमंट दर्ग निवारक क्रीम और तेल रूप मंत्रा आयुर्वेदिक फेस वाश इसमें है क्यूकंबर के प्यॉर एक्स्ट्राक्स जो नाच्रिली चेहरे को मौश्यराइज रखे ये कोई कॉस्मेटिक नहीं आयुर्वेदिक और शदी है आगरा में पुलिस वाश बदमाश के बीच हुई मुटभेड 25 अजार की नामी बदमाश लोकेश गराफतार जब आवी फारिंग में बदमाश को लगी गोली भरती डकैती और हत्या का मुख्या आरोपी था लोकेश तमंचा खोके और कई कार्टोस पुलिस ने किये बरामत गाजियाबाद में मुटभेड में शाती लुटेरा फैसल गिरफतार पुलिस की गोली लगने से हुआ घायर डेड़ दर्जन से जादा लूट के मामले में था वॉंटेड शाली मार गार्डन शेत में हुई मुटभेड बागपत में 15 वर्षी किशोर की चाकू मार कर की गई हत्या किशोर ने अस्पताल में दम तोड़ा घर में कोहराम पुलिस ने शब को कबजे में लेकर पोस्माटम के लिए भीजा कारवाई की माम को लेकर कोतवाली पहुचे लोग सगे तीन भाईयों पर लगा किशोर की हत्या कारो लकनौ में गोलियों की तरतरहत से दहली राजधानी पूरो ब्लॉक प्रमुक प्रधान और सायोगी पर हमला फाइरिंग में विक्ती की गोली लगने सो हुई मौत चैसे साथ हमलावरों ने चलाई ताबर तोड कई राउंड गोली प्रधान की हालत गंभीर अस्पताल में कराया गया भरती दिल्ली में जूला संचलक सेहंच वान को गोली मार कर की गई हत्या हफता वसूली के खेल में बदमाशों ने मारी गोली भीरभाड वाले इलाके में घटना से मचा हड कम पर जणों ने मंस्तान गैंग पर वसूली का लगाया आरो मतुरा में गोवर्धन धाना शेत्रे के राधाकुन में किशोरी की अश्लील हरकत पंचायत का फर्मान आरोपी ने अपने सिर पर मारी चपल चिडखानी का और खुद को मारने का वीडियो हुआ वारल घटना की जाच मिजुटी पुलिस बांदा में संदिक्द परिसितियों में 35 वर्षी युवक की मौत पर जिनों ने दोस्तों पर लगाया हत्या का आरोप दोस्तों पर घर से जब्रन ले जाने का लगाया आरोप शेहर कोतवाली के मर्दन ना का इलाके की है घटना बरेली में आपकारी विभात के दारोगा की पत्नी की लूटी चेन पॉश्व इलाके में चेन स्नेचिंग की वार्दात से हड़कम वार्दात चौरा है पल लगे सिसिटीवी कैमरे में हुई कैद पुलिस से चेन स्नेचिंग की कर नहीं तलार गाजयबाद में आपसी विभाद में दवंगों ने यूवक को जम कर पीटा गाड़ी में बैठे यूवक को दवंगों ने लाठी देंडो से पीटा मार पीर तोड़ फोड का वीडियो हुआ वारल पीड़ ते यूवक हालित के शिकाट पर मुकदमा हुआ दर्ज बल्या में शराब तसकरों से पुलिस के मिली भगत आई इस तामने मेरिया चेक पोश्ट के पास हुई लाखों की शराब बरामद बिहार पुलिस ने अम्बुलेंस से शराब की बरामद बैरिया ऐसे चोधरमवीर सिंग की भूमी का मामले में संदिक सोन भदर में निर्माड़ाधीन मकान के अंदर बढ़ खेर में रसी के सहारे लटका मिला शवव पतनी के चीखने की आवाज से आसपास के लोग मौके पर पहुँच कर शवब को उतारा कल्दू पहर से ही अपने निवास इस्थान से गायब था यूबग आप देख रहे हैं भारत का सरवश्रीष्ट न्यूज चैनल भारत समाचार इस वक्त देश में आम चुनाओं हैं तो दूसी तरफ इस समय खेतों में कटाई भी चल रही है आपने कुछ तज़्वीरे देखी होंगी हेमा मालनी से ले करके और हाल फिलाल राहुल गांधी तक सब खेत में फसल काटने के लिए अपनी फोटो खिचवाते हुए नजर आए लेकिन इस चुनाओं महाल में वोटों की फसल कौन काटेगा और किन मुद्दों पर वोट उनकी तरफ ट्रांसफर होगी यह देखना बेहद आयम होगा हम इस वक्त गाजबात के बयाना गाहों में मौजूद हैं और यहीं के किसानों से गाहँवालों से पूछेंगे कि आखिर चुनाओी महाल क्या है तो हम यहां पर चलते हैं और पूछते हैं कि आखिर चुनाओी महाल क्या है बताइए जी क्या चुनाओी महाल है जी किसे वो बहुत सारे साथ ही आकर लगे जी बूट नहीं देना लेकिन उसके बाद दो चार बार हम गए भी है लेकिन उनका तो मिला नहीं नहीं तो लड़की मिग्रा नहीं और एक चोहान साथ वह मिल जावे जी वी के सिंग तो हैं नहीं आप गाउंगे रहने वालों क्या चल्ला जी चुनाओ का महल और तो अभी गाउं में सभी के साथ हैं उसके डॉली सर्मा के सोच में लगे हैं अच्छा यहां बाद बात बोला था के पांच गाउं सांसद जी की गोद में होंगे हमारा तो एक बार नम बन आया कि आप लोग बताओ कि चल रहा है क्योंकि नौक्रियों से लेकर के बेरोजगारी का मुद्दा विपक्स उठा रहा है बार-बार क्या बाकई बेरोजगारी आप लोग को के लिए एक बड़ा मुद्दा होगी और इसको देध्यान में रखें कि जो 22-22 साल के बच्चे है वो भी स्टैम घर पड़े हैं तो बेरोजगारी आई और गया है अगनी वीरी हो जना भरती में बहुत लड़के जाते हैं कुछ है इस बार मनों कर रहा है या इस बार सोचरों की निजब चलो आर्मी में नहीं जा रहा है प्राइविट नोखरी जाएंगे तो इस बड़े कहीं अपना कोई और काम देख लें जाटा क्या चल्ला तुम किसे वोट देने कि फिरागम हो भया हम तो मायवत्ति को देख रहे हैं पर हम बता हम आती दिखे हैं और ना देखता कुछ भी हम ता पी वाला तो पिछली बार भी हार गया आपकी भी कि एक दम जीता ही ना कभी हां तो कोई बात नहीं अब और भी लोगों से हम बात करेंगे किसे देने जारे हैं वाईज्या हम मोधी को तो देने के नहीं बोट ऐसा क्यों दुनिया मोधी मोधी करें गर गर तो पुलिस वाड़े खड़े कर दिया उन्होंने चलान के लोग ग जब हैंधा हम घरा में से लोगे जाएंगे काहें का मोधी मोधी एक तुम्हारी शुरक्षा के लिए सेर रूर में चोट लाग वारे पास जब भी मरेगा ऐसे नहीं हम तो तो तरकबग जागा चलान जादा कर लें घर से बार नहां पुलिस वाड़ा यहां पुलिस और और कोई बात भाई खान पीन का कुछ समान अमान कुछ ऐसी कोई बात एक देड़ी जो देरा एक देड़ी आरासन अच्छा जी बात है जो रासन फासन मिल ला है वह यू तो कह रहे है छान में निकल जाए अधा पांच किलो तो वोट किसे दे रहे हैं मोट किसे दोगी काय को जब दे ना फिर भी दे रही हो नाई देनुगों क्यों देना चाहरे है उसका द्रक्की देख करें रोड मोट सब बनाए बहुत करें है पर जो बालक ले जाएंगे तो जाने की कोशिश करेंगे, बहुत बहुत खुची हुए मझे तो मंदिर के देखा था राम की, बहुत खुची हुई है, किसा बोट दे रहे बोट तो जी देंगे जिसे देंगे अभी तो फिलाल सोचा ना अभी विचार करें गर में बैठ कर तो वैसे तो पढ़ देवी हैं भी कोम कर रहे हैं फाइनल सेमिस्टर चल रहा है कि पढ़ाई लिखाई को लेकर के सिझ चा के माहमले में नákली के माहमले में उम्मीद है कि बढ़ईा नौकरी मिल जाएगी गुरिज्सार बहुंस नहुम कि कंपेटिशन बहुत है और जो फेरे निकरते हैं एक तरफ है कि हम डरॉजगारी दूर्ञ क्ली दूसरी तरफ जो और पार्टियां वो यह कह रही है कि बेरोजगारी बढ़ी है हम उस मुद्धे पर करेंगे देखो बेरोजगारी तो है बेरोजगारी जल्दी से खत्म भी नहीं हो यूबा महनत करता है तो इसलिए क्या महनत करता है वो इतनाई कॉम्पेटिशन बढ़ता ह और इस वेकंशी जो है जो जा रहने कम लिकडती है और यूबा जो पास आउट होते हैं जादे उस महां बढ़ता है तो मोधी कोई बोट देएंगे हमके तो और भी बोलें तुम्हारे घर परिवार के कि हम ना देने के हैं लिए कुछ देता है नहीं हूँ जब सब वोई दे रहा है और क्या कर रहा है अफने अपने आपी भरले वे हैं जो अखले शाद है रहा है राहुल गांधि इस मुद्दे को भूत बात कहरें कि युवा तैयारी कर रहा है पैसा खर्च करता है सब कुछ करता है और मालों पड़ता है कि जब पेपर दे के आया तो पेपर ही कैंसल है अब यह समय लो कि जो एक आई थी एफ वेकंस एटी यूपी पुलिस की उसमें दो और पैसा तो क्या कि उसका हो गया फोर्म का इखटा और क्या कि सरकार अपना उसम समाचार गाज़ेबाद अच्छी असर बुश्रेश्ट है नमस्कार मैं हूँ रविंद सुलानिया और आप देख रहे हैं भारस समचार भारस समचार क्याराना लोक सबासीट पर चोबिस की पंच्याद आज गाउं सिंभालका में हैं और गाउं सिंभालका के जो लोग है उनसे जाने के आखिर मूर क्या है और इन लोग किसको पसंद कर रहे इस बार तो बहुत सारे यहां तमाम जो है बुद्धी जीवी समाज के जो लोग है वो बैठे है वरिष्ट लोग है इनसे जान लेते हैं सबसे पहले मां बाओ जी से बात कर लाओ जी क्या नाम है अपका अच्छा महोल है गाउं का जो आओ का माओ का पता लगा इस तो पहला माओ का पता लगने अच्छा जयान चोदरी का जो है घड़ माना जाता है और लेकिन जैन चोदरी तो तो कह देते कि मैं चवन्नी नहीं बदलूगा नहीं तो इस पागधियों इसको पशंद कर रहे नहीं पर समस्छा है मुख्या मंतरी ने किसानों का जो है जो खूरे लों का बिलता वो बिल्कुल माफ कर दिया बिजली फिरी कर दी तो किसानों के आए दोगनी की बात नंगी होत गई पर है अगर अगर विद्सीन का फुग गया दो पहला मीटर लागा तो परह दो नौस को देख अट तना हो नधे मज़ें तो वेह प है निए 362 मारा 370 मारा निए रधा है एक मेकामे। माभी पीजेपी का मुख्य मंतरी हैं हरा जwn भीजेपी में मुख्यमन भीजेपी है। कोन सा किसान है जो सब्सक्राइब जो फसल चोड़े हैं जो बोड़ बोया उसे बिजा चुगरे खाँ जा गई कुसान तो नाराज हो नाराज हम किशी ते लिए हम जो कहारे बारी समस्षब जो ध्यान दाया काम उसा बोड़ करांगे जैन जो तो किसानों के नेता है किसाने की समस्षब जैनत के आद में कोई पावर है मुख्यमंतर है प्राइबनिस्टर है क्या है जैनत कुछ तकलगा को जैनत कभी साब देखे जाओगा सत्ता मां आगी है सत्ता मां सत्ता मां आगा कुछ की भारत माता की भारत माता की बंदे बंदी, बंदी, मुरादाबात लोगसभा छेत्र की, बढ़ानपूर में आयोचीत आजकीस जनसभा में, जिलाध्यक्स विजनार सिभुपेंद्र चौहान जे, लोगसभा के भारती जन्ता पार्टी के प्रत्यासी ताइगार कुवार सर्वेश सिंग जे, आपके लोगप्रिय विधायाग कुवार सुसांत सिंग जे, सदस्य विधान पनी साथ सी जैपाल सिंग ब्यस्त जे, सदस्य विधान पनी साथ से हरी सिंग भिल्लो जे, महापौर मुरादाबाद सि विनोत अग्रबाल जे, पोर सांसाथ सि भीर सिंग जे, जिलाध्यक्स राष्ट्य लोगदल सि नागेंद्र पमार जे, सुरेश सेनी जे, सिमती राजेश कुमारी पाल जे, लोगसवा के प्रभादी सिया सोग पाल जी, आजके इस करक्रम में उपस्तित, भारती जनता पार्टी, राष्टिय लोगदल, और अन्य सयोगी दलों के सभी पदादिकारीगान, भारी संख्या में उपस्तित लोगसवा के सवे, बेन और भाईयों, जनपद बुरादाबाद के इस बुड़ान पूर्विदान सवा छेत्र में, जिसे हम विष्णौर जनपद में, जिस जनपद को हम लोगों ने यहाँ पर पहले से ही मेडिकल कॉलेग दे रखा है, और इस जनपद की इस पावन धरादा को जो यहाँ के अनदादा किसानों के परिस्त्रम से प्रकृति के सीम्द किर्पा, मैं अपने परिस्त्रम और पुरसार्थ से इस जमीन पर सोना उगनने का कारे करते हैं, इस पावन दरा को नमन करते वे मैं आप सब का हिर्दे से विनंदन करता हूँ बैनोर भाईयो आज मुझे अच्छा लगता है जब मुरादावाद्वी दिकास की प्रक्रिया के साथ जुड़ करके कारे कर रहा है मुझे याद है यही पर मैं आया था जब कुमर सरवे सिंग्जी सांसद थे उस समय उन्होंने एक कारे करम आयुजित किया था और उस कारे करम में आने के बाद उन्होंने उस समय मांग की थी कि मैं सांसद हो तो मेरे मुरादावाद में बिश्व विद्यालय होना चाहिए और बेन और भाईों हमने गुरु जंबेश्वर के नाम पर एक बिश्व विद्याले भी आपके मुरादाबाद को दे दिया है वर्ड क्लास इन्वस्ट्री बनेगी ये विकास आज जो मुरादाबाद में वोडी ओपी के कारिकर और हस्त सिल्पियों का आगे बढ़ाने के लिए कारे हो रहा है आज मुरादाबाद को विकास की नई उचाईों तक पहुँचाने के लिए कारे हो रहा है आज मुरादाबाद का किसान हो या माज़वान बेटी हो या ब्यापारी हर एक ब्यक्ति आज अपने आपको स्क्रक्सित में सूस करता है तो बेन और भाईयों इसलिए क्योंकि आपके हितों की चिंता करने वादी सरकार दिल्ली में भी बैठी है लखनों में भी बैठी हुई है हम जब अच्छा निर्णा लेते हैं तो अच्छा प्रणाम भी आता है जब बुरा निर्णे लेते हैं तो बुड़े प्रणाम से का खान्याजे भी बुकतना पड़ता है अब याद करिए न समाजवारी पार्टी का पिसला सांसर क्या बोलता था कहता था मैं भारत मता की जय नहीं बोलूँगा क्या बोलता था कि हम लोग कोई भी ऐसा बात नहीं बोलेंगे जो हिंदू समाज को अच्छा लगे पहिन और भाईयों अच्छा लगने और नलगने वाला समस्या उसकी नहीं है समस्या भारत की आस्ता के साथ खिलवार करने की छूट किसी को नहीं दी जा सकती है किसी को नहीं दी जा सकती है और वह तब जब भारत आज दुनिया के अंदर एक ग्लोबल पावर के रूप में उबर रहा हो दुनिया के एक बड़ी ताकत के रूप में उबर रहा हो जब दुनिया के अंदर 140 करों लोगों का सम्मान बढ़ रहा हो लड़ गया हो भारत की सीमाई सुरक्षितुईयों भारत के अंदर विकास के त्यादनिक कारे हो करके भारत आज दुनिया के अंदर पेजी के साथ उबर्ती वी बड़ी अर्थी विवस्ता के रुप में स्तापित हुआ हो उन इस्तितियों में बेन और भाईयों भारत की अन्दैसिक मंच पर भारत की सुमान और सुरक्षा की बात हो या फिर भारत के विकास का कारे हो भारत को त्यादनिक विकास की योजनाओं के साथ जोड़ने का कारे हो या भारत की आजिविका को नौजबानों की आजिविका की चिंता हो या भारत की यास्ता को संबान देने का कारे अगर इस सभी हो पाया है तो इसके लिए मोदी जी का यससी नित्रत्रदेश को प्राप्त हुआ इसलिए कारे संभा हो पा रहे हैं और बहनों और भाईयों आज इसीले में आया हो कोई सोचता था जब मैं उस समय आया था तो उस समय कौर सर्वेश सिंग जी ने मुझे बताया कि दिल्ली से मुरादाबाद की दूरी को जोड़ने के लिए फोर लेंगे हाईवे को कैसे हमकारे कर रहे हैं किस प्रकार से विकास की बड़ी-बड़ी पल्योजनाय उन्हाने उस समय लेकर के आने का काम किया था वे सांसा तो समय नहीं रहे वे कारे लगवक ठप से पड़ गए थे बैन और भाईयों अब प्यादोने की इंफ्रास्टक्चर होता है तो अर्थ विवस्ता को गती देता है एक मजबूती देता है आगे बढ़ता है आज रेलवे हाईवे एक्स्प्रेस वे मेर्ट्रों की सुविधा इन्वस्टी वन डिस्टिक मन मेडिकल कोलेज की योजना ये सबी नई पैचान बना रहे हैं इन नई पैचान के मात्यम से नए भारत का दर्सन हो रहा है और गरीब कल्यान करी योजनाओं की तो कोई सानी नहीं याद करिए 2014 के पहले देश के अंदर क्या स्थिती थी गरीब भूकों मरता था आज 80 करोड गरीबों को इसलिए 4 वर्स से 3 में रासन मिलना है और अगले 5 वर्स तक ये जलगातार मिलेगा ये मोदी की गारंटी है 60 करोड लोगों को 5 लाग रुपे की स्वास्त बीमा का कवर मिलना है इस से पहले अगर किसी गरीब के घर में कोई बीमार हो जाता था कोई पुरसा हाल नहीं था कोई पूस्ता नहीं था परिवार तबाह हो जाता था आज 60 करोड लोगों को 5 लाग रुपे की स्वास्त बीमा का कवर प्राप्त हुआ है और बैनों भाईयों यूपी में तो हमने ऐसी भी वस्ता की है क्या यूस्मान का कार जिसके पास नहीं है हमारा बिदायक, हमारा सांसाथ या कोई सामान में पीडिक भी अगर मुझे एक पत्र लिख देता है तो मैं सीधे उसके एकाउंट में पैसा भेज देता हूँ जिससे ओब्यक्ति पैसे के वाओं में उपचार से बंचितना रहने पाए पचास करोड़ लोगों के लिए जंदन के कौण देश के अंदर खोले गए बारा करोड़ा नदाता किसानों को प्रधान मंत्री किसान सम्मा निदी का लाफ बारा करोड़ गरीब परिवारों के घर में एक एक सोचारे बनाने का कारे हो या फिर दस करोड गरीबों को उच्चला यूजना में रसोई गैस के फ्री में कनेक्शन देने का कारे हो और यूपी में तो हमने ये भी किया है कि केवल साधी दाल नहीं होगी अब अब दाल में तड़का भी होगा अगर बारा करोड लोग दस करोड लोगों को फ्री में सिलेंडर के कनेक्शन मिले है तो होली और दिवाली फिकी नहीं होगी एक एक फ्री में सिलेंडर हम देने का काम भी करेंगे पैन और भाईयों चार करोड गरीबों के मक्तान बन गए धाई करोड गरीबों के घर में बिजली के कनेक्शन आ गए यह काम पहले भी हो सकता था लेकिन कांग्रेस हो सपा हो वस्पा हो इनके जेंडे में विकास नहीं था गरीब कल्यार नहीं था आस्ता के साथ खिलवाड करना ये अपना जन्म सिद्धिकार समझते थे माफ्या और अप्रादी को अपने गले का हार बना करके ए लोग प्रदेश की जन्ता पर बेटी की सुरक्सा पर ब्यापारी की सुरक्सा पर सेंद लगाने का कारे करते थे और आज इसी लिए हम सब आपके पास आएं है पैन और वाईयों ये बीजेपी की सरकार जो बोलती है वो करके दिखाती है आज आप देखते होंगे माफ्या या अप्राधी ये जेल में है ये जहन्नु में है है ना कहीं सिर उठा करके किसी ब्यापारी को या किसी बेटी को जबरन उठाने या थमकी देने का दुस्था हज कोई कर सकता है क्या कर सकता है क्या करेगा तो क्या होगा मालूम है ना तो बैन और भाईयों ये सुरक्ता केवल बीजेपी दे सकती है वे लोग नहीं दे सकते जो अप्राधी और माफ्याओं को अपने गलेव का हार बनाकर के लेकर के चलते थे इनके सामने नाक रगडते थे वे लोग नहीं दे सकते आज आप देख रहे होंगे बड़े-बड़े माफ्या जो कभी जिनकी तूती बोलती थी आज कैसे घिग्याते वे दिखाई दे रहे है आज आज आप इनके हालत देख रहे होंगे आज पे बोलते हैं कि बस जान वकस दो थेली लगा करके सबजी बेच करके पेट भर देंगे लेकिन किसी को छेड़ेंगे नहीं किसी जमीन पर जवरदस्ती कपजा नहीं करेंगे बैन और भाईयों लिकास में सबसे बड़ा बैरियर है राजनीती का प्राधी करण माफिया प्रिवर्टी के तत्तों को प्रस्रे देना और ये कार्य भारती जनता पार्टी ने आपको दिखाया है सुरक्सा और सुसासन का मॉडल कैसे होना चाहिए या आज आप किया देखने को मिलता है और इसलिए आज में एक तोर आया हो एक करप सुरक्सा है आज करफ्यू नहीं है उन्निस सो असी में मुरादाबाद में एक भैंकर तंगा हुआ था दरजनों लोग मारे गए थे आप सोचो उस समय से ले करके 2017-2018 रिपोर्ट को लोगों ने तबाह करके रखा था तबाह करके मैं आया मैंने उसकी चांच सुरू की और बैना और वायों में सारे चेरे उजागर हो गए जो लोग दंगा करवाने वाले थे उस समय तमाम उस समय निर्दोस ब्यापारी मारा गया था हिंदू मारा गया था सिक्क मारा गया था लेकिन कोई पूछने वाला नहीं था हमने उसको जागर किया उस पर करवाई प्रारंब करवाई बैन और भाईयों मैं आज आप से कहने के लिए यह आया हूँ आज प्रदेश में दंगा नहीं है आज करव्यू नहीं है 2016 में आपने साहरनपुर में देखा कैसे सिक्क दिरोधी दंगा हो गया था आज यह दंगाई अपनी जान की भीक मांगे वे छुपे छुपे फिर फिर रहे है और मैं तो आपका आवान करने के ले आया हूँ अत्तरप्रदेश में न कर्फ्यू है न दंगा है यूपी में सब चंगा है और चंगा यूपी के इंदर जिस प्रकार का माहूल बना है कर्फ्यू का स्तान अब कावड यात्रा ने ले लिए बब पे कावड यात्रा निकलती है दोंधड़ाके के साथ निकलती है सुरक्षा की गारंटी हम लोगों की है एक तरफ सुरक्षा का बेहतर माहून और दूसरी तरफ अयोध्या में रामलला की भी दर्शन हो रहे हैं हो रहे हैं ना अयोध्या में रामलला की दर्शन हो रहे हैं ना किते लोग गए आई व्यादर्सन करने के लिए काफी लोग चले गए हैं सेस जो लोग होंगे चुनाओं के बाद धूम धड़ाके के साथ अयुद्या जाईए अयुद्या में आपको लगेगा कि त्रेता युख की भग्मार्म के समय के अयुद्या धर्ती पर उतर गई है ये पांसो वर्सों तक इंतजार किस ने कराया और हमारी पीड़ी तो सबसे सो वाग्य साली है कि हमने अपनी आँखों के सामने अयुद्या में राम लला को बिराजमान होते वे दिखा है कई पीड़िया बीद गई चली गई इंतजार करते करते वे चले गए लेकिन उनकी मन की एक कामना कभी पूरी नहीं हो पाई कि वे भी राम लला को अयुद्या में दिराजमान देख पाएंगे बैन और भाईयों मोदी जीव के पती हम सब को आभार बेक्ते करना चाहिए आज अयुद्या में आप जाएंगे क्या भब्यता है क्या दिब्यता है राम लला फिर से बिराजमान हो गए है और ऐसी किर्पा है प्रभु की कि सचरो और खुसाली है और इसी खुसाली में राम राज्यकिस परकल्पना को साकार करने के लिए आज हम सब आपके पास आएं हैं कहने के लिए तीसरा कारेकाल मोदी जी को दीजिए अभी सुसान सिंग कह रहे थे न यहाँ पे जो पंगालियों की जमीन से समन्दित मामले सारी आपचारिकता इंपोड हो चुकी है आप चिंता मत करिए यही पे आकर कि हम लोग करने जा रहे हैं उस समय बड़े फंक्सन करने जा रहे हैं यहाँ पे विश्विद्याले दे दिया गया है गुरु जंबेश्वर के नाम पर विश्विद्याले की इस्तापना मुरादाबाद में होने जा रही है वर्ड क्लास इन्वस्टी बनेगी यहाँ के नोजवानों को नौकरी भी मिलेगी माराज विदुर के नाम पर मात्मा विदुर के नाम पर मेडिकल कॉलेज का निर्माण यही पिश्वनौर में हो रहा है बैन और वाईयो और ताइगर के छेतर में आएंगे तो ताइगर जैसा काम भी तो करेंगे अमानगड का भी एक एक टूरिजम का वर्ड क्लास सेंटर भी बनने जा रहा है बैन और वाईयो विकास भी है विरासत भी है सुरक्सा भी है तो संब्रिदी भी है इन सब को जोड़ने के लिए आज हम सब आपके बीच आएं है और आप सब से पील करने के लिए कुमर सरवेश सिंग को फिर एक बार मौका मिलना चाहिए कमल चुनाचिन पर मुरादावाद के लोग सबा छेतर के विकास के लिए वड़ानपुर के विकास के लिए और इसके लिए आज मैं आपके पास आया हूँ आप सब सेमत हैं सभी लोग सेमत हैं लेकुन याद रखना पहले ही चर्ण में चुनाओ है आज जो है तेरा अप्रेल बैसाखी का दिन भी है ज्याद तो बैसाखी का दिन भी है बैसाखी की भी सुबकामना और आज ही गुरु गोविन सिंजी मराज ने खालसा पंथि की अस्तापना की थी मैं भी लखनो गुरुद्वारे से यहां आया हूँ थोड़ा मझे देर इसी ले हुई मैं सभी सिक्वपंदों को भी पैसाखी के साथ साथ खालसा पंथि की अस्तापना के लिए हिर्दे से बदाई देता हूँ गुरु गोविन सिंजी माराज ने आज ही के दिन सोला सो निन्यानिवे में इस संकल्फ के साथ कि सकल जगत में खालसा पंथ गाजे जगे धर्म हिंदू सकल भंडबाजे इस संकल्फ के साथ खालसा पंथि की अस्तापना की थी गुरु गोविन सिंजी माराज के द्वारास्टा पित्खालसा पंथ हिंदूस्तान की सुरक्सा और हिंदू धर्म की रक्सा करने के लिए कैसे महिंत पूर्ड बनकर के उबरा था चार-चार पुत्र गुरु गोविन सिंजी माराज के चार-चार साप जादे बल्दान हो गए लेकिन रणे उफ नहीं किया तब भी वा देश और धर्म की रक्सा करने के लिए जूसते रहे विधर्मियों को और अक्रंताओं को जबाद देते रहे आज मैं आपका यह यावान करने के लिए आया हूँ प्रदेश नेभी और मोदी जी के नित्रत्व में पुरे देश के अंदर गुर गोविन सिंजी माराज के चार-चार साप जादों की स्मिर्तियों को जिवन्त बनाए रखने के लिए 26 दिसंबर की दिथी बीर बाल दिवस के रूप में मनानी का निर्णे लिया गया रिक कारिक्रम पुरी देश के अंदर चलना है बैनोर भाईयो आपने देखा होगा गुरु नैनक देश जी की स्मिर्तियों से चुड़ावा कर्तार पुर साहिब उस अस्थान का भी कोरिडोर के रूप में पुर्ददार का कार है मोदी जी के ने तुरुतों में संब्वा हो पाया हूँ और बैनोर भाईयों इसीले मैं आपके पास कहने के लिए आया हूँ आज कि भारती जनता पार्टी आपको सुरक्सा भी देगी संब्रिदी भी देगी भारती जनता पार्टी भारत को दुनिया की सबसे बड़ी ताकत बनाने के लिए तीसरी बार आपका श्रीबात प्राप्त करने के लिए आईगी कोहार सर्वेश सिंग्जी को तीसरी बार अब इस बार फिर से मौका देंगे न सबी लोग सैमत हैं आज तेरा हो गई है और बेन और वाईयों 19 कोई आप वोट होना वोट कोल होना वोटिंग होनी है 19 तारीक कोई सैमत है ना आपकी इसके लिए आपको कोवर सर्वेश सिंग्ग बन करके मोदी जी बन करके गाओं गाओं घर घर जाना पड़ेगा इस जिम्मेदारी को लेने को तैयार हैं लेने को तैयार हैं ना बारी बाहमत से विजयी बनाएंगे वारी बॉम्मत से वजय ये बनाएंगे कॉंग्रेस सपा, बस्पा इनके पहकाओे में तो कोई नहीं आएगा न सबी लोग सैमत हैं तो फिर मेरे साथ दोनों हात बा करके बोलेंगे भारत माता की भारत माता की भारत माता की माउदया आपके परसी बहुत बहुत आभार और करता किता इंडिया का सबसे बड़ा एलेक्ट्रोनिक सेल शुरू हो चुका है इससे बड़ा से चाहिए नहीं मिलेगा टीवी, लाप्टॉप, मॉबाइल, फ्रिज, वाशिंग मशीन, किचन अप्लाएंसे सब पर पाईए best deals, सिर्फ ब्रिलांस डिजिटल के digital discount days में अपनाए आयूरवेदिक रूप मंत्रा इसमें है क्यूकंबर के फ्यॉर एक्स्ट्राक्स जो नाच्रिली चेहरे को बॉश्चुराइज रखे ताकि pimples और dead skin जैसी प्रब्लम से मिले relief रूप मंत्रा आयूरवेदिक face wash ये कोई कॉस्मेटिक नहीं, आयूरवेदिक वाशिदी है कार्याले नगरनिगम कानपुर के तरफ से देश प्रदेश एवं कानपुर नगरनिगम वास्यू को रंगो के महापर्व होली की हार्दिक शुपकाम नाए एवं बधाई आओ मिलकर कानपुर को बनाए सुन्दर शिवशरानपुर के लिए दिया गया best heritage and prevention award नवे smart city इंडिया एक्सपो के दो दिवस्य कारकम में 100 smart city में किया प्रतिभाग एक्सपो में शहर में डेवलब की गई योजनाओ को किया गया प्रतरशित शास्री नगर सेंटरल पार्क में एक करोड से ज्यादा की लागत से फीफा सर्टिफाइड बानक के अरुसार बड़े फुटसल मैदान की सराना की गई आओ मिलकर कानपुर को बनाए सुन्दर शेफचरन अपाजी एन नगरायूक्त कानपुर नगर निगम जोडों का दर्ध भले ही परिशान करें पर नूरानी तेल का साथ है तो जिन्दगी क्या बात है धक्कन पर नैनी का मशूर और एक को ट्रेटमार्क देखकर ही खरीदे आसे वाह क्या बात है रूप मंत्रा आयुर्वेदिक फेस वाश इसमें है क्यूकांबर के प्यॉर एक्स्ट्राक्स जो नाच्रिली चेहरे को मौशुराइज रखे ये कोई कॉस्मेटिक नहीं आयुर्वेदिक कौश दी है आगरा में पुलिस वादमार्क की बीच हुई मुटभेड 25,000 की नामी बदमार्क लोकेश गिरफतार जब आवी फारिंग में बदमाश को लगी गोली भरती डकैती और हत्या का मुख्या आरोपी था लोकेश तमंचा खोके और कई कार्थोस पुलिस ने किये बरामत और चलिए खबरों में आगी बढ़ते हैं बरागरा से है जहां पती ने बेरहमी से पत्नी की हत्या की है चाकू से गोत कर पत्नी को मौत के गाट उतारा है घरेलू बिवाद हत्या कार्थ की वज़ा निकली है जा दो हजार बारा में मन्जू और गोविंदी की शादी हुई थी आरोपी पती को पुलिस ने फिलाल हिरासत में ले लिया है सदर्थाना शेत्र केस और स्वती बिहार कॉलोनी का ये पूरा मामला बताया जा रहा है जहां पती द्वारा ये बड़ी घटना को अंचाम दिया गया है तो पती ने पत्नी की हत्या की है पिडाला आरोपी पती को फुलिस ने हिरासत में ले लिया है सदर्धाना शेत्र के सर्थवती बियार कॉलोनी का ये पूरा मामला बताया जा रहा है पती ने बेरहमी से पत्नी की हत्या की है आगरा का ये पूरा मामला बताया जा रहा है चाकू से गोत कर पत्मी को मौत के घाट उता रहा है जा घरेलू बिवाद हत्याकान की वज़ा निकली है बता दें के 2012 में मंजू और गोविंद की शादी हुई थी और आरोपी पती को पुलिस ने हिरासत मेरी लिया है और आगे की जाच परताल में जुटी हुई है सदर्थाना उशेत्र के सर्फुती विहार कॉलोनी का ये पूरा मामला बताया जा रहा है जहां पती ने पत्मी को मौत के घर्ट पा रहा है और इस खबर पादिक जानकारिक के सांथ समवादाता शोभीत हम से जूट चुके है शोभीत पती द्वारा ये पत्मी के हत्या का मामला सामने आया है क्या वजाए हत्या की क्या कुछ ये पूरी घटना देकि पूरा मामला घर्टी विवास से जुड़ा हुआ है दोनों की शादी सन 2012 में हुई थी उसके बाद से लगातार जगड़े चले थे इनके तीन बच्चे भी हैं आज सुबह अर्ली मौनिंग जब लोग पहुँचे तो मौनन पढ़ा कि पती ने अपनी पत्मी को चाकों से एक नहीं कई वार किये और उसकी नोव हत्य कर दी है पुलिस ने अर्भी पती को रहसत में ले लिया है ठीक है धन्यवाद अमाम जानकारियों के लिए और चलिए आगे बढ़ते हैं खबर मेरट से हैं जोहां रियाईशी इलाके में तेन्दुआ गुसने का मामला सामनी आया है रेस्क्यों में वन विभाग की बड़ी लापरवाही देखने को मिली है रेस्क्यों के दोरान घर से तेन्दुआ भाग निकला है जागरों की चतों पर तेन्दुआ पहुचा और तेन्दुआ देख लोगों में दह्शत का महौल देखने को मिला वन विभाग ने रेस्क्यो के लिए पिंजुरा लगाया और जाल भी लगाया गया बताने की तेंडों को पकरने में वन विभाग नाकाम नजर आया लालकुर्ति के का सेरू खेडा में खुला गूम रहा है ये तेंडुआ वन विभाग की भारी लापरवाही देखने को मिली जालूप पर डलेगा अर इस खबर पारिक जौनकारी किसान संवाद आता श्रुएब जीए हम से जूट चुके हैं श्रुएब क्या कुछ ये पूरा मामला वन वन विभाग की बड़ी लापरवाही की वैसे जो एक बड़ा इलाका है चावने चेद्व का उसके लोग हैं वो दहशत में हैं और उनकी जान इस्ता में खत्रे में हैं खावने लाके के लिए खत्रे में देखा जाना था दो दिन से उसका वीडियो भी बारेल हुआ था उसके पावजूद इस टैंडवे को जो है आधी घर में देखा गया असको बाद वन विभाप पो सूसना दी जाती है वन्याप मौकर पहुशता लेकिन अपनी अधी कि घर जो खड़ थे उनकी छटोबर पहुच जाता रहा है वहां पर इसमें जो तैंडवा है वो खुला घूम रहा है एक सब्सक्रा पहुंस रहा है लेकिन वह निवाद पर खड़ा हुआ है और दावा तरहा है कि चल पकड़ ले जाएगा लिकिन जो पूरे परियास हो में चीए जो च्छतों को जाल विशाना चीए ता यह पिंजा लगाना चीए ता यह जिस घर में पहुंच आता जो आगन ता तो पूरा कवर करना चीए इस तरह की जो वन्यवाद में कोई तयारी नहीं करी और आदिया दूरी तयारी की वैसे वन्यवाद की इस तमें एक पराबंकी से है जहां फूट पॉईजनिंग से हालत बिगडी है समारों में दाल चावल और सबजी खाने से फूट पॉईजनिंग का यह मामला सामनी आया है लगभग धाई दर्जन लोग फूट पॉईजनिंग के शिकार हुए है हालत बिगडने पर सभी को सी एच सी पूट पॉईजनिंग के शिकार हुए है लगभग धाई दर्जन लोग फूट पॉईजनिंग के शिकार हुए है सभी को सपताल में धटी कराए गया है कि इसके यह थिर क्या हुआ है तो मेला से लोग यह थिर रहा है वह साम को कुछ खाए थिया वेकर देखेंदिक विखाए इनसर की जो समस्या बता रही है इंको फूट पाई निक्से लगए लगए है त्योंकि यह सामोही भोजग ही है है एक सामोही कि परिवार में तुछ इंक्या कारकाम था उसके बाद हुआ थे उसको कोई नहीं है लगए है और इस ख़बर पाधिक जानकारे के सांवादाता दीपक हम से जूट चुके हैं दीपक की फूट पॉजनिंग का मामला सामने आया है क्या कूछ यह पूरी घटना देखें आपको बताता है कि यह रामसने का थाना चेट का यह सदूलापूर जहां पर एक मुंदन संस्कार था और उसके बाद मुंदन कराकर जेवी लोग वापस घर पहुंचे तो सुबह का जो है वो दाल चावल खाया था इन्होंने और सब्जी खाय थी उसके बाद देर खित से जो डाई जर्शन से ज्यादा लोग है उनका डॉक्टरों और कंचारी ने इलाज किया और फिर हालत सुदरने के बाद देर रात लोगों ने चैन की सांस ली तो फिलाल सारी सभी लोगों के हालत ठीक है और डॉक्टरों ने अपने जो है वो लाज करके और रस्तिक प्रियातों से इन लोगों को यहालत में काफी सुदार किया ठीक है धने बाद जानकारियों के लिए और खबर हापुड से है जहां सड़क पर नगनो होकर इस्ट्वेंट करना महगा पड़ा है एस्पी अभुशेक वर्मा का इस्टंड बाजों के खिलाफ एक्शन देखने को मिला है जहां रील के शौकीन युकों ने सड़क पर इस्टंड किया था जरान आने जाने वाली लड़कियों को देखकर सीटी बजाई एस्पी के आदेश पर दोनों युकों के खिलाफ केस दर्श किया गया है जनपत के पुल्कुबा कोथवाली पुलिस ने गिराफतारी की है तो ये बड़ी करभाई की गई है प्रेस्पी के आदेश पर दोनों युकों के खिलाफ केस सर्च किया गया है और युकों की गिरफतारी कर ली गई है तो सड़क पर नगनोहो कर इस्टंट करना महगा पड़ा है युकों को हापुर से ये खबर है तो आप शेक वर्मा का इस्टंट बाजो के खिलाफ एक्शन देखने को मिला है रेल के शौकी नियुकों ने सड़क पर इस्टंट किया था जिसके बाद एस्पी ने बड़ा एक्शन लेते हुए इन युकों की गिरफतारी की है तो इस दोरान आने जाने वाली लड़कियों को देख सेटी बजाए थी जिस पर एस्पी ने ये बड़ा एक्शन लिया है और दूनों युकों के खिलाफ केस दर्च किया गया और जनपत के फिल्फवा कोदवाली पुलिस में युकों की गिरफतारी की है तो इस पी अब शेफ परमा का इस्टंट बाजू के खिलाफ ये बड़ा एक्शन देखने को मिला है रेल तो शौकीन युक देश पर दोनों युकों के खिलाफ केस दर्च किया गया और जनपत के फिल्फवा कोदवाली पुलिस में गिरफतारी की है हाप उड़का ये पूरा मामला बताया जा रहा है जहां सड़क पर नगनों होकर इस्टंट करना युकों को महंगा पड़ा है ये वीडियो आप देख सकते हैं ये वही उवक हैं जो इस्टंट बाजी करते नजर आ रहे हैं और इनी पर देखिए एस्पी अभिशेफ वर्मा द्वारा बड़ा आक्शन लिया गया है तब ये युकों के गिरफतारी हो गई है आगे बढ़ते हैं खबर देवरिया से हैं जहां कुट्टों के जुणने बच्ची पर हमला किया है चार वर्षी बच्ची को कुट्टे ने नोच नोच कर मार डाला है जहां मासूम बच्ची का शब जाडियों में मिला है संदर कोतवाली के अमेठी तिराहे का ये मामला बताया जा रहा है ये दड़नाक मामला सामने आया है मासूम बच्ची का श्व जँगरीओं से बरावत किया गया है संदरकोत वाली क्यामेटीद लगए का ये पूरा मामला बताया जा रहा है जहां खुत्तों का आतंक देखने को मिला है खुतों के जुणने बच्ची पर हमला किया है देवरिया का ये पूरा मामला है और खबर फिरोजाबाद से है जहां दो महिला सिख्षिकाओं को निकाला गया है प्रधानचार ने बिना नोटीस दिये कॉलेज से बाहर निकाला है बता दे कॉलेज के बाहर धनने पर ये सिख्षिकाओं बैठी है दारुल याल गल्स इंटर कॉलेज में 28 वर्सों से तैनात ये दोनों बता दें कि प्रधानचार पर मुस्लिम टीचर्स को सरक्षर देने का आरोफ है सुचना पर हिंदू जोगन मंच के कार्रेकरता पहुंचे है धरने पर जहां मैनेजमेंट से बात कर टीचर्स की वापसी की मांग की गई है बता दें कि दाउद पाल इंटर जाए कि मात आज़ेगा जाए कि नमों ने कि कारण मुझा पुछ भी देने को पर गया है अदिकी बात हमें अच्या मारूप है इस ब्रसमें से तो इसलिए हम साथ पेठे हैं अगर इने नहाए नहीं बिलेगा तो हिंदू जारूमाच कुछ पुर से उत करें पहलों के साथ है जब तक इने नहाए नहीं मिलका तो हम लोग इनकी साथ है और इस ताइल से ही लोग कर रहे हैं तिना कारण निकाले गया है यह गलत है अचली आगे बढ़ते हैं खबल लखनों से है जहां सीताफुर में तैना दरोगा के स्विस साइट का मामला सामने आया है मनुज निस्तरकारी रिवॉल्वर से खुद को गोली मारी थी पताने कि शब लखनों को हुचने के बाद परजनों ने हंगामा किया मिजनौर शेत्र के अंतरगर्थ परजनों ने जमकन हंगामा काटा परजनों का हंगामा देख कई ठानों की पुलिस बुलाई गई मच्विरा हटा एसेचो राज बहादूर सिंग पर स्विसाइड मोट में आरोप है जोहां दरोगा मनुज उकुमार को पसाड़ित करने का आरोप है मनुज का परिवार भी एसेचो पर गंभीर आरोप लगा रहा है और आगे बढ़ते हैं खबर आगरा से है जहां सडक उखडने का वीडियो सोचल मीडिया पर वारत हुआ है ग्रामिलो ने हंगामा किया है गडिया सामगरी लगाने का आरोप लगाया गया है हपते पहले पी डबलू डी ने निर्माण कराया था ठेकेदार पर ग्रामिलो ने गंभीर आरोप लगाए है ठेकेदार से अधिकारियों के मिली भगत का आरोप लगाया गया है पीनाहट शेत्रे के चंबल मार का ये पूरा मामला वताया जा रहा है माल तो लगाना चाहिए कम से कम ये देखो माल नहीं लगा जी देखो ये रोड बनाई है वही प्रियागराज से बीजेपी पृत्याश्वी नीरस्त्रिपाथी ने केश्व पृसाद मौर से उनके लगनों सित आवास पर मुलाकात की जोरा डेप्टिस्यम केश्व पृसाद मौर ने उन्हें जीत की अगरिम शुप कामनाय दी आपको बता दें कि और आगे बढ़ते हैं खबर मिर्जापूर से हैं जोन सडक निर्माड में पीड़ाग खाना पूर्ती कर रहा है मानकों कि अन्देखी कर सडक बनाई जा रही है घटिया सडक निर्माड का वीडियो वारल हुआ है राधिगना थाना के भीलौरा गाओं के पास ये सडक निर्माड में पीड़ाग खाना पूर्ती करता हुआ नजर आ रहा है मिर्जापूर का ये मामला बताया जा रहा है जमानकों कि अन्देखी कर सडक बनाई जा रही है सडक निर्माड का वीडियो सामने आया है सडक निर्माड में पीड़ाग की एक खाना पूर्ती देखने को मिली है तस्वीरे आप देख सकते हैं मिर्जापूर का ये मामला बताया जा रहा है जमानकों कि अन्देखी कर ये सडक बनाई जा रही है और खबर बदाईू से है जहां किसान का शो मिलने से हड़कम मचा है रात को खेत पर सोने गया था किसान मामले की जाच परताल में पुले जुटी हुई है पर जनों ने हत्या का आरोफ लगाते हुए तहरीर दी है विश्वाली कोटवाले शेत्रे के परतिया गाओं का ये पूरा मामला बताया जा रहा है जहां किसान का सो मिलने से हड़कम रही है पर जनों द्वारा हत्या का आरोफ लगाते हुए तहरीर दी गई है अब पुले सब इस मामले पे जाच परताल कर रही है किसान का शोमिलने से इलाके में हड़कम बचा हुआ है बदायू का ये पूरा मामला बताया जा रहा है और खबर अलीगड से है जहां नगर निगम की बड़ी लापर वाही देखने को मिली है टंकी के जरिये घरों में गंदा पानी पहुश रहा है नगर निगम की टंकी से गंदा लाल पानी इकल रहा है कई दिनों से नगर निगम की टंकी से ये गंदा पानी आ रहा है, इस्थानी लोगों ने नगर निगम के खिलाफ आफ प्रोश दसर आया है, बता दें कि शेत्री लोगों ने नगर निगम के खिलाफ विरोध प्रदर्शन भी किया है, थाना बन्ना देवी इलाके के रगवीर पोरी काई पूरा मामला बता रहा है है अट अपर बल्ड दवारा हुआ आज़ कुछ नोगूत हो करांगे वल्ड दवारा कायी है यहीं है अज़ प्रीम डार है यहीं अज़कर रटी अज़के अज़को बहुत हो था प्मिध करते है पानी बहुत गंदा है और क्या अनि दोने के काविल भी नहीं है और बढ़ परी में बहुत गंदा पानी आरात तीन-चार महींने हो गए है तो जलकल वाग को कही वाक्त कर चुके हैं लेकिन कोई सुधार नहीं हुआ है और निरंतरी इतना गंदा पानी आ रहा है पीना तो अलग बात के इसमें हाथ भी नहीं दो सकते हैं कि यहां बिछले कई दिनों से दूशी द्रजल आ रहा है जिसके हम शिकायत जलकल विवाग में भी कर चुके हैं नगर निगर में भी हम कंप्लेंट किया हैं लेकिन अब दर कोई कारवाई नहीं हो रही है इस पानी से आप यह समझे कि पीना तो बहुत दूर की बात है हाथ भ कि फिलालाभी के लिए इतना ही बने रहे है भारत समझ च्वार के सांद अब देख रहे हैं भारत का सर्वश्रेष्ट न्यूज चैनल भारत समाचार इंडिया का सबसे बड़ा इलेक्ट्रोनिक सेल शुरू हो चुका है इससे बड़ा सेल शाय नहीं मिलेगा टीवी, लाप्टॉप, मोबाइल, फ्रिज, वाशिंग मशीन, किचन अप्लाइंसे सब पर पाईए बेस्ट डील्स सिर्फ व्रिलांस डिजिटल के टिजिटल डिजिटल डिसकाउंट बेस्वें दौर बदल जाते हैं, मगर आपकी पहचान नहीं, जैसे सर्वकाण, पिछले 35 सालों से, पहचान है भरोसे की, भारत के नंबर वन, टॉप क्वालिटी, डुमेस्टिक और इंडस्ट्रिल प्रड़क्स की, सर्वकाण, रखे सब कंट्रोल में रूप मंत्रा आयुर्वेदिक फेस वाश, इसमें है क्यूकांबर के प्यॉर एक्स्ट्रैक्स, जो नैच्रिली चेहरे को मौश्चुराइज रखे, ये कोई कॉस्मेटिक नहीं, आयुर्वेदिक कोशधी है झाल आई पील दो हज़ार चौवीस के च्छबीस पे मुकाब्लियू में दिली कैपिटल्स ने लक्नाउ सूपरजेंट्स को छे विकेट से हरा दिया लक्नाउ ने पहले बलेबाजी करते हुए 20 ओवर में 7 विकेट खोड़कर 166 रन बनाए जवाब में दिली ने 6 विकेट रहते लक्ष हासिल कर लिया दिली कैपिटल्स की जीत के लिए हीरो पुलदीप यादव रहे जिन्होंने 20 रन देखकर 3 विकेट छटके लग्न के खिलाप रिश्वपन ने 24 गेंदों पर दो चक्के और 4 चकों की मदस 41 रन की पारी खेली और टीम को जीत के आहम भूमी का निभाई हाला कि इस मैच में वो अर्दव शतक लगाने से चूग गय लेकिन अपने इस पारी के दोरानों ने आईपियल में 3000 रन भी पूरे किये और सबसे कम गेंदों पर इस लीग में इतने रन बनाने वाले बल्लेबास बने ब्रेफपास्ट विद चैंपियंस में शीरन पर गौरव कपूर से बात करते हुए रोहिव शर्मा ने अपने रिटार्मेंट को लेकर बयान दिया और कहा कि वो फिलाहस अन्यास के बारे में नहीं सोच रहे हैं और कुछ और सालों तक खेलना जारी रहेंगे साथ ही इस दौरा मुंवन ने भारत के लिए वर्ड कप जीतने की भी फ्षजत आई मुंबई इंडियन्स के कप्तान हार्दिक पांडिया और उनके भाई कुनाल के साथ ठगी करने को लेकर उनके सोतेले भाई बैभव पांडिया ने चुपी तोड़ी है मुंबई के कदालत में इस मामले पर सुनवाई हूँ और बैभव ने अपने वकील के द्वारा कोट को बताया कि ये पूरा मामला पारिवारिक है और ये बस गलत फैमी के कारण हुआ है वारत की दिगड मुक्यवाज और छे बार की विश्व चैंपियन मेरी कॉम ने पैरिस ओलेंपिक से पहले शेफ्डी मशन के अपने पद से सीफा दे दिया है उन्हें भारती ओलेंपिक 21 मार्च को शेफ्डी मिशन ने उट किया था मैरी कॉम ने पद से हटने के पहले निजी कारणों का हवाला दिया है अगरा में पुलिस ओ बदमाश के बीच हुई मुटभेड 25 अजार की नामी बदमाश लोकेश गिरफतार जब आवी फारी में बदमाश को लगी गोली भरती डकैती और हत्या का मुख्या आरोपी था लोकेश तमंचा खोके और कई कार्टोस पुलिस ने किये बरामत गाजियाबाद में मुटभेड में शाति लुटेरा फैसल गिरफतार पुलिस की गोली लगने से हुआ गायर डेड़ दर्दन से जादा लूट के मामले में था वॉंटेड शाली मार गार्डन शेत्र में हुई मुटभेड बागपत में 15 वर्षी किशोर की चाकू मार कर की गई हत्या किशोर ने अस्पताल में दम तोड़ा घर में कोहराम पुलिस ने शब को कबजे में लेकर पोस्माटम के लिए भीजा कारवाई की माम को लेकर कोतवाली पहुचे लोग सगे तीन भाईयों पर लगा किशोर की हत्या कारो लकनों में गोलियों की तरतराहस से दहली राजधानी पूरो ब्लॉक प्रमुक प्रधान और सहयोगी पर हमला फारी में विक्ती की गोली लगने से हुई मौत चैसे साथ हमलावरों ने चलाई ताबर तोड कई राउंड गोली प्रधान की हालत गंभीर अस्पताल में कराया गया भरती दिल्ली में जूला संचलक सेहंच वान को गोली मार कर की गई हत्या हफ्ता वसूली के खेल में बदमाशों ने मारी गोली भीडबार वाले इलाके में घटना से मचा हड कम पर जणों ने मंस्तान गैंग पर वसूली का लगाया आरो मतुरा में गोवर्दन धाना शेत्रे के राधाकुन में किशोरी की अश्टलील हरकत पंचायत का फर्मान आरोपी ने अपने सिर पर मारी चपल चिडखानी का और खुद को मारने का वीडियो हुआ वारल घटना की जांच में जुटी पुलिस बांदा में संदिक्द परिसितियों में 35 वर्षी युवक की मौत पर जिनों ने दोस्तों पर लगाया हत्या का आरोप दोस्तों पर घर से जब्रन ले जाने का लगाया आरोप शेहर कोतवाली के मर्दन ना का इलाके की है घटना बरेली में आपकारी विभात के दारोगा की पत्नी की लूटी चेन पॉश्वी लाके में चेन स्नेचिंग की वर्दास से हड़कम वर्दास चोरा है पल लगे सिसिटीवी कैमरे में हुई कैद पुलिस से चेन स्नेचिंग की कर रही तलाश गाजयबाद में आपसी विभाद में दबंगों ने यूवक को जम कर पीटा गाडी में बैठे यूवक को दबंगों ने लाठी देंडों से पीटा मारफीर तोड़ फोड का वीडियो हुआ वारल पीडित यूवक हालित के शिकाद पर मुकदमा हुआ दर्ज बल्या में शराब तसकरों से पुलिस के मिली भगत आई इस सामने अमेरिया चेक पोश्ट के पास हुई लाखों की शराब बरामद बिहार पुलिस ने अम्बुलेंस से शराब की बरामद बैरिया ऐसे चोधरमवीर सिंग की भूमी का मामले में संदिक फोन भदर में निर्माड़ाधीन मकान के अंदर बढ़ खेर में रसी के सहारे लटका मिला शराब पतनी की चीखनी की आवाज से आसपास के लोग मौके पर पहुँच कर शराब को उतारा कल दुपहर से ही अपने निवास इस्थान से गायब था यूवर्ट सत्ता के गल्यारों की हलचल डीयम से लेकर सीयम तक की खबरें नौकर शाही और मंत्रियों की जुगलपंदी सियासी दाव पेच और गपशब इन सब के अंदर की बात देखिए विरेंद्रिस सिंग के साथ हर शरीवार, रविवार, रात, आट और साड़े नौ बजे पावर सेंटर में अब देख रहे हैं भारत का सरवश्रेष्ट न्यूज चैनल भारत समाचार बैसाकी परपर गुरुद्वारे पहुचे सियम योगी गुरुद्वारे में सियम योगी ने टेका अमर्था गुरुद्वारा कमिटी ने सियम का किया स्वागत दुआधार चुनाप चार अभियान पर सियम योगी बिजन और हल्दवानी और बरेली में भरेंगे चुनावी रूंकार प्रत्याशों के समर्थन में करेंगे जलसभा गेमिंग कम्यूटी से प्रत्याशों के सूची की जारी प्रत्याशों का नाम हुआ फाइनल अपना दल कमेरावादी दफ्तर में मीटिंग कर सूची जारी हुई कि मेरट में दल दिलाके में पहुची भाव्टी पृत्याशों अरूरोगोवल दलिते के घर जमीन पर बैट कर खाया खाना ने तू जाट पने अरूरोगोवल भाच्पाने नेताओं को फरोसा खाना मैलाओं नने अरूडोगोवल की आर्ति उतार कर matry 2020 लगनों में कानपूर एक्सप्रस वेकिन निर्माणाधीन मार्क पयातायात विवस्था सुगम वा सुद्र बनाने के लिए दिश्टीगत मनला युक्त डॉक्टर रोशन जैकप ने स्कूटर इंडिया चौराहा और गौरी बाजार वा बंत्रा चौरहे का ओचक न रिक्षन क मेरट मेरी आईशी इलाके में आया तीन गुआ माकान में घुसा तीन गुआ मचा अरकाम प्रेस्टू करने वे जुटी वन विभाग की टीम और पुलिस कई दिन से मेरट च्छावनी में देखा जा रहा था था ते दुआ आगरावी पुलिस और बदमाश की बीच हुई मुटबेर 25 जार के इनामी बदमाश लोकेश गिरफतार जब अभी फाइरिंग में बदमाश को लगी गोली कराय गया भर्ती दकैती वा हत्या के मुख आरोपी था लोकेश गाज़्यबाद में मुटबेर में शातिल उटेरा फैसल गिरफतार पुलिस की गोली लगने से हुआ घाय डेड़ दरजल से जादा लूट के मामले था वांटेड राइबरेली में हुआ दरड़नाक सड़क हासा तेज रफता डीस्यम वाकार में आमने सामने टकर हासे में कार में सवार दो लोगों की मौत वहीं दो लोग गंबेर रूप से घाय मौ में अग्यात वाहन और बाइक की हुई जोरदार टकर टकर में बाइक सवार की हुई मौत मौ जनपत के पुलिस लाइन के पास हुआ ये भी सड़ एक्सिडेंट हापुड में सड़क पाय नगनोहो का इस्टेंट करना पड़ा मेंगा एस पी अभुशेक वर्मा का इस्टेंट बाजो के खिलाफ एक्शन रेल के शौकी नियुकों ने सड़क पर किया था इस्टेंट इस दोरा ना आने जाने वाली लड़कियों को देख कर बजाई सी थी बारेली में आपकारी विभाग के दरुगा की पतनी की लूटी चेन पाउशी लाके में चेन इस्टेंट की वारदात से हड़कम वारदात चौरा है पर लगी स्टेवी कैमरे में हुई कैंट बांदा में संदिक्ध परिस्टिव में पैथे इस वर्षिय युगा की मौत परजनों ने मृतक के साथियों पर सुनियोजे धंग से हत्या करने का लगाया आरोप अस्पताल में परिशन की दोरान डॉक्टरों ने किया मृत्त गोशेद बागपत में 15 वर्षि कुशोर की चाकू मार कर की गए हत्या कुशोर ने आस्पताल में तोड़ा दम घर में कोहराम पुलिस ने शब कबजे में लेकर पोस्ट मार्टम के लिए भीजा और आगे की कारवाई में पुलिस जुटी मत्रा में गोबर्धन धाना श्वेटरे के राधा कुण में किशोरी शेया स्लील हरकत पंचायत का फर्मान आरोपी ने अपने स्विर पर मारी चपल चेड़ खानी का और खुद को मारने का वीडियो हुआ वाइरल लक्नव में गोलियों की तर्ताहर से डेली राजधानी पूरो ब्लॉक प्रमुक प्रधानों सायोगी पर किया गया हमला फारिंग में विक्ती की गोली लगने से हुई मौट दिली में जूला संचालन सहजवानी को मारी गई गोली चाहपता वसूली के खेल में बदमाशों ने गोली मारी भीड़ भाड़ वाले इलाके में घटना से मचाहडकम परजनों ने मस्तान गैंग पर लगाया वसूली का आरू कानपूर में सबजी मंडी में मिलाच है फिट लंबा मगरमश मगरमश मिले से शेत में मचाहडकम अगरमश पकड़कर किया गया वन विभाग के हावाले नवाग बंसाना शेत रिस्ते ते मैना वती मार की है पूरी घटना बहराईश में अग्यातवान की टकड़ से युगक की दर्दनाक मौत मौके से परारवाहन लेक कर चालक हुआ फरार तूसना पर पहुची पूलिस ने शबक मोर्चरी में रखवाया और आगे की जाच परताल में जुटी जासी मौराने पूर गुर सराय मार्ग पर ओमनी कार बोलोरों की भिडंत में बाल बाल बच्चों लोग जहां ओमनी कार और ड्राइवर फसा गाओं वालों की मदद से ड्राइवर को बाहर निकाला गया शामली में दिली साहरनपूर हाईवी पसरक हाथसे में युगक की मौत तेज रप्तार आनियंती ट्रक ने बाइट सवारों को रौंदा मामा के घर से इद मिलन का लोट रहे ते दूनों सगे भाई बलिया में शराब तसकरों से पुलिस के मिली भगत आई सामने जहां बैरिया चेक पोश्ट के पास हुई लाखों की शराब बरामत बिहार पुलिस ने अम्बूलेंस से शराब बरामत की सोनबद में निर्माणाधीन मकान अंदर वडेर में रसी के सहारे लटकता मिला उश्वगों पत्नी की च्विकनी की आवाज से आजपास के लोग मौके पर पहुँच कर शब को उतारा कल्दुपैर से ही अपने निवास इस्थान से गायब था युवग बैशाखी इस्नान पर्प कोले का श्रदालू पहुच रहे हरकी पोड़ी गंगा में आस्ता की डुपकी लगा रहा है श्रदालू करे राज्जो से गंगा इस्नान कनने पहुच रही है श्रदालू देहरादूर में मौसम निली करवट हलके से माध्यम बारिष्टे की संभावना मौसम विभाग ने जारी किया पूरवा नुमार देरश्चाम से बारिष होगी महीं 14 आपरेल को अधिकान शेत्रों में हलकी से माध्यम वर्षा देखने को मिलेगी देहरादूर में आनिंते तो होकर ट्रेक पोल से टेकरा गया जिसके बाद सड़क पर लंबा जाम लग गया पुलिस ने कड़ी मुशकत के बाद जाम को खुलवाया भाजपा के प्रदेश प्रवक्ता सूरेज जोशी ने कहा कि गड़वाल के सतापुली में शराव बरामगी के मामले में कॉंग्रिस पृत्यासी गड़ेश गोदियाल के आरोफ मनगडनत और पार्टी के छवी खराप करने के प्रयास हैं कोड़वार में मीडिया से बात करते हुए सूरे कार्थ दस्माना ने कहा कि केंद्रो और राजी की सरकारे लोगसभा चुनाओ में सरयाम सरकारी मशीनरी का दुर प्योग कर रही है जो सीधे तोर पर आदर्श चुनाओ आचार साइता के दाएरे में नहीं आता है गड़वाल लोगसभा सेट से कॉंग्रिस पृत्यासी गड़ेश गोद्यान ने भाजपा पर गंभीरा अरोप लगया उन्होंने कहा कि भाजपा शराब बाट कर चुनाओ जीतना चाहती है जिसका ताजा उधारण का लोगसभा शेट में पकड़ी गए नौहजार शराब की पेटिया है इस वक्त देश में आम चुनाओ हैं तो दूसी तरफ इस समय खेतों में कटाई भी चल रही है आपने कुछ तज़्वीरे देखी होंगी हेमा मालनी से लेकर के और हाल फिलाल राहुल गांधी तक सब खेत में फसल काटने के लिए अपनी फोटो खिचवाते हुए नजर आए लेकिन इस चुनाओी महाल में वोटों की फसल कौन काटेगा और किन मुद्दों पर वोट उनकी तरफ ट्रांसफर होगी यह देखना बेहद आहम होगा हम इस वक्त गाजबात के बयाना गाहों में मौजूद हैं और यहीं के किसानों से गाहँवालों से पूछेंगे कि आखिर चुनाओी महाल क्या है तो हम यहां पर चलते हैं और पूछते हैं कि आखिर चुनाओी महाल क्या है बताइए जी क्या चुनाओी महाल है जी किसे वो लेकिन उसके बाद दो चार बार हम गए भी है लेकिन उनका तो मिलाइक नहीं यह तो लड़की मिग्रा नहीं और एक चौहान साथ वह मिल जावे जी वीकेसिंग तो ही नहीं आप भी गाहूं के रहने वालों क्या चल्ला जी गाहूं में क्या चुनाओं का महुल क्या है यह च सब्सक्राइब को काम ही नहीं करा उन्होंने तो हम क्या करें बढ़ाओं और साल से भाजबा रहती आ रही है है और परधान मंतिरी जी ने एक बात बोला था कि पांच गाहूं सांसाथ जी की गोध में होंगे हमारा तो एक बार भी नमबर ना आया लिए नहीं हमने तो फिखले ने कि आज तक भी अब एक आप लोग युवा और आप लोग बताओ कि चल रहा है क्योंकि नौक्रियों से लेकर के बेरोजगारी का मुद्धा विपक्ष उठा रहा है बार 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 कि बेरोजगारी आप लोगो के लिए बड़ा मुद्धा कि जो कि 22-22 साल के बच्चे हैं वो भी स्टैम कर बड़े हैं तो बेरोजगारी आई और गया है अगनी वीरी हो जना भरती में बहुत लड़के जाते हैं कुछ है इस बार मनन कर रहा है या इस बार सोच रहो कि नहीं जब चलो आर्मी में नहीं जा रहा है प्राइविट नो मुक्री कर दियो तो इसमें बच्चे सोस्कें चार साल करेंगे फिर उसके बाद घर आ जाएंगे तो सबड़े कहीं अपना कोई ओड काम देख लें कि चाचा क्या चल्ला तुम किसे वोट देने के फिर आगम हो भाया हम तो मायवत्ती को देख रहे हैं हम बता हम हाती दिख तो कोई बात नहीं आप और भी लोगों से हम बात करेंगे इसा कि दुनिया मोधी मोधी करें गर्गर तो पुलिस भाड़े खड़े कर दिया उन्होंने चलान के लोग गाडियम दूसरा बाएकनने जावा साड़ा तुरंचरान गर से बार हम हैल्मिट लगा कर जांगे हैं क हमा नियुट फार्ड़े बाधर जो फड़गा जारा है जब ही इसन हैलमिट भग ज葉 जाख़ा तो पुलिस भार भी यहाँ पुलिस भारा हुड़ा मोधी झाड़े तो चैरे कि हमने कमिशनेरिट बना इसाहर में और स्टना करा इतनां हम हरी जब एक महारती काड़ाया जो और और कोई बात भाई खान पीन का कुछ समानमान कुछ ऐसी बात एक देड़ी जो देड़ी आज रासन जी पर सही बात जी जो रासन फासन मिल ला है वह यह तो कह रहे है चान में निकल जा आधा पांच किलो तो इस वह तो कह रहिए मिला है नहीं हमने मिल रहा हमार तक और आए है कि मुट किसे दें रही हो काय बैंतंतों मोधिक को वुद जानरे मेर से बनाए। partly इस बार न और देना चाहतो बश्यों रोड मोड बनाए बहुत बीको बहुत खुची है मंदिर मन्दिर बहुत खुची हुए किसे बोट देंगे जिसे देंगे अभी तो फिलाल सोचा ना अभी विचार करें घर में बैठके अच्छा करते हो वैसे तो पढ़ देविए भीकोम कर रहे हैं फाइनल सेमिस्टर चल रहा है पढ़ाई लिखाई को लेकर के सिख्छा के मामले में नौकरी के मामले में उम्मीद है कि बढ़ा नौकरी मिल जाएगी वे रोजगारी का मुद्द तो बहुत चारा बेरोजगारी भाइ एक तरफ मोधि के रहे हैं कि रोजगारी करें गदी तो यस लिए करता है तो इसलिए का में पर करता है वो इतना है कॉंपटिटिशंब ड़ता है वह से वेकंसी जो है जो जाए नहीं कम लिकड़ती है और यह यूवाज पास आओ टोटे में जादे उसमाह तो मन मना रहे हैं हाँ जब भी वोट जाज ए और जैर। कि यहां कि मोधी कोई दे रहे हैं पुछ देता है नहीं को जब सब दे रहा है और क्या करा है अपने आप भर ले वे आप भी खाले हमें भी खवादे और क्या है हमने इमांदार सरकार कुछ नहीं ना बस सही है अपने जैसे मोदी सारे दे रहे हैं से हम कर देंगे जो अखले श्यादा है राहूल गांदी है इस मुद्य को भी बहुत बात कहरें कि भी युवा तैयारी कर रहा पैसा खर्च करता सब कुछ करता है और मालों पड़ता है कि जब पेपर दे के आया तो पेपर ही कैंसल है अब यह समय लो कि जो एक आई थी एप वेकंसी आई थी यूपी पुलिस की उसमें दो और पैसा हो तो क्या कर उसका हो गया फोर्म का इखटा और क्या कर सरकार अपना उसमा लगा दे के लेक्शन में यूव आपने खुछ हो गया कि हमा वेकंसी मिल कि वेकंसी पेपर लिख हो गया अब पता नहीं पेपर होएगा ने होएगा अब नोट जिस तो आगया कैस केमरा पर संसानी के साथ में लोकेश राए भारत समाचार गाज़ेबाद आप देख रहे हैं भारत का सर्वश्रेष्ट न्यूज चैनल भारत समाचार सत्ता के गल्यारों की हल चल डीम से लेकर सी एम तक की खबरें नोकर शाही और मंत्रियों की जुगलपंदी सियासी दाव पेच और गपशब इन सब के अंदर की बाद देखिए विरेंद्रिस सिंग के साथ हर शरीवार रविवार रात आट और साड़े नौ बजे पावर सेंटर में रूप मंत्रा आयूर्वेदिक फेस वाश इसमें है क्यूकांबर के प्यॉर एक्स्ट्रैक्स जो नैच्रिली चेहरे को मौश्चुराइज रखे ये कोई कॉस्मेटिक नहीं आयूर्वेदिक कॉशदी है झालो मौश्च नहीं है पावरी नूर्वेदिक नíamos जो मास्पेशियों को शक्ती शाली बनाता है। अब जिन्दगी चलेगी नहीं, दोडेगी। नूरा मिंट, दर्ध निवारक क्रीम और तेज। एकसेसे भी ज़रूरी क्या है जानते हो। क्या? सहत मंद खाना। मैं सिर्फ रागवभोग आटे की रोटी खाता हूँ, और क्या चटपटा है राजिश मसाला, प्राय करिए। टेज मस्त, सबरदस्त। राजिश रागवभोग चक्की आटा, फ्रॉम बेकस ऑफ राजिश मसाले। कर दिज झाटे ठाबिस, नही हम आटे बाहँदार हूँ झाल फ्रॉम नहीर चंटे लेक राजिश मामद हैं सत्ता के गल्यारों की हलचल डीम से लेकर सी एम तक की खबरे नोकर शाही और मंत्रियों की जुगलबंदी सियासी दाव पेच और कपशब इन सब के अंदर की बाद देखिए विरेंद्रिस सिंग के साथ हर शरीवार, रविवार, रात, आट और साड़े नो बजे पावर सेंटर में आईपिया दो हज़ार चौवीस के 26 में मुकाबल में दिल्ले कैप्टल्स ने लखनाउ सूपरजेंट्स को 6 विकट से हरा दिया लखनाउ ने पहले बलेबाजी करते हुए बीस ओवर सेंटर में साथ विकट खोड़कर 166 रन बनाएं जवाब में दिल्ली ने 6 विकट रहते हैं लक्ष हासिल का लिया दिल्ली कैप्टल्स की जीत के लिए हीरो पुलदीप यादब रहे जिन्होंने 20 रन देकर 3 विकट छटके लगं के खिलाफ रिश्वपन ने 24 गेंदों पर 2 चके और 4 चकों की मदस 41 रन की पारी खेली और टीम को जीत के आहम भूमी का निभाई हाला कि इस मैच में वो अर्द शतक लगाने से चूग गय लेकिन अपने इस पारी के दोरानों ने आईपियल में 3000 रन भी पूरे किये और सबसे कम गेंदों पर इस लीग में इतने रन बनाने वाले बल्लेबाज बने ब्रेफपास्ट विद चैंपियंस में शीरन पर गौरव कपूर से बात करते हुए रोहिष शर्मा ने अपने रिटार्मेंट को लेकर बयान दिया और कहा कि वो फिलाल सन्यास के बारे में नहीं सोच रहे हैं और कुछ और सालों तक खेलना जारी रहेंगे साथ ही इस दौरान उन्हों ने भारत के लिए वर्ट कप जीतने की भी इक्ष़ज़त आई मुंबई इंडियन्स के कप्तान हर्दिक पांडिया और उनके भाई कुनाल के साथ ठगी करने को लेकर उनके सौतेले भाई बैभव पांडिया ने चुपी तोड़ी है मुंबई के एक अदालत में इस मामले पर सुनवाई हूँ और बैभव ने अपने वकील के द्वारा कोट को बताया कि ये पूरा मामला पारिवारिक है और ये बस गलत फैमी के कारण हुआ है वारत की दिगड मुक्यवाज और छे बार की विश्व चैंपियन मेरी कॉम ने पैरिस ओलम्पिक से पहले शेख डी मशन के अपने पद से सीफा दे दिया है उन्हें भार्टी ओलेंपिक समने 21 मार्च को शेक्ट डी मिशन नियुक्त किया था मेरे कौम ने पद से हटने के पहले निजी कारणों का हवाला दिया है अगरा में पुलिस और बदमाश के बीच हुई मुटभेड 25 अजार की नामी बदमाश लोकेश गिरफतार जबावी फारी में बदमाश को लगी गोली भरती डकैती और हत्या का मुख्या आरोपी था लोकेश तमंचा खोके और कई कार्टूस पुलिस ने किये बरामत गाजियाबाद में मुटभेड में शाती लुटेरा फैसल गिरफतार पुलिस की गोली लगने से हुआ घायर डेड़ दर्जन से ज़ादा लूट के मामले में था वॉंटेड शाली मार गार्डन शेत्र में हुई मुटभेड बागपत में 15 वर्षी किशोर की चाकू मार कर की गई हत्या किशोर ने अस्पताल में दम तोड़ा घर में कोहराम पुलिस ने शब को कबजे में लेकर पोस्माटम के लिए भीजा कारवाई की माम को लेकर कोतवाली पहुचे लोग सगे तीन भाईयों पर लगा किशोर की हत्या कारो लक्नव में गोलियों की तरतरहत से देहली राजधानी पूरो ब्लॉक प्रमुक प्रधान और सहयोगी पर हमला फारी में विक्ती की गोली लगने सो हुई मौत चैसे साथ हमलावरों ने चलाई ताबर तोड कई राउंड गोली प्रधान की हालत गंभीर अस्पताल में कराया गया भरती दिल्ली में जूला संचलक सहंच वान को गोली मार कर की गई हत्या हफ्ता वसूली के खेल में बदमाशों ने मारी गोली भीडबार वाले इलाके में घटना से मचा हड कम पर जनों ने मंस्तान गैंग पर वसूली का लगाया आरो मत्रा में गोवर्दन धाना शेत्रे के राधाकुन में किशोरी की अश्लील हरकत पंचायत का फर्मान आरोपी ने अपने सिर पर मारी चपल चिडखानी का और खुद को मारने का वीडियो हुआ वारल घटना की जाच में जुटी पुलिस बांदा में संदिग्द परिसितियों में 35 वर्षी युवक की मौत पर जिनों ने दोस्तों पर लगाया हत्या का आरोप दोस्तों पर घर से जब्रन ले जाने का लगाया आरोप शेहर कोतवाली के मर्दन नाका इलाके की है घटना बरेली में आपकारी विभाद के दारोगा की पत्नी की लूटी चेन पॉश विलाके में चेन शनेचिंग की वार्दात से हड़कम वार्दात चौरा है पल लगे सिसिटी वी कैमरे में हुई कैद पुलिस से चेन शनेचिंग की कर रही तलाश गाज्यबाद में आपसी वाद में दवंगों ने यूवक को जम कर पीटा गाड़ी में बैठे यूवक को दवंगों ने लाठी देंडो से पीटा मार फीर तोड़ फोड का वीडियो हुआ वारल पीडित यूवक हालित के शिकाट पर मुकदमा हुआ दर्ज बल्या में शराब तसकरों से पुलिस के मिली भगत आई इस सामने मेरिया चेक पोश्ट के पास हुई लाखों की शराब बरामद बिहार पुलिस ने अम्बुलेंस से शराब की बरामद बैरिया ऐसे चोधरमवीर सिंग की भूमी का मामले में संदिक तोन भद्र में निर्माड़ाधीन मकान के अंदर बढ़ खेर में रसी के सहारे लटका मिला शवब पतने के चीखने की आवाज से आसपास के लोग मौके पर पहुच कर शवब को उतारा कल्दू पहर से ही अपने निवास इस्थान से गायब था यूबग नगर के समस्त नागरिकों से अपील है कि दिनांक 20 मई 2024 को मतदान अवश्य करें वोट हम सबी को बराबर बनाता है यह ऐसी चीज है जो जाती धर्म और वर्ग के बीच भेदभाव नहीं करता प्रत्यक वोट कीमती है इसलिए आगे आएं और जिम्मेदार नागरिक बनकर लोगतंत्र के महापर में बर्च और गर हिस्सा ले नगर पंचायत के सभी वार्डों में फॉगिंग वब मेलाथियन का छिलकाओ भी कराया जा रहा है ता संपूर नगर की साफ सफाई प्रतिदिन अभियान के रूप में कराई जा रही है हर बार्ड में सफाई करमचारियों के द्वारा डोर टू डोर कूड़ा कलेक्शन किया जा रहा है अपने घर का कूड़ा कूड़े दान में ही डाले निवेदक इर्शाद एहमद कमर चेर्मेन आदर्श नगर पंचायत पतेपूर बाराबंकी एवं समस्त माननिय सदस्य नगर पंचायत पतेपूर बाराबंकी सत्ता के गल्यारों की हलचल डी-म से लेकर सी-म तक की खबरें नोकर शाही और मंत्रियों की जुगलपंदी सियासी दाव पेच और कपशब इन सब के अंदर की बात देखिए विरेंदर सिंग के साथ हर शरीवार रविवार रात आट और साड़े नौ बजे पावर सेंटर में अंदर के समय एक एक पावर में उत्तर प्रदेश, अलिगर्जिले का बर्सॉली गां, जहां बालत जब्दीश का जन हुआ, गाउं के मिट्टी में रची बसी खुश्पु में सास मेते, हसते खेरते बच्पन भीता। अबात साधान घर में जन हुआ, एक फूस की जॉपणी थी, फूस की चती उसमें, छोटा से घर था, और हमारे खेत थे, बात साधान उसमें खेतों में उसमें वो होता था, मढ़िया मनी रहती थी, तो खेत पीजा के चले जाते थे, जानवर मगरा चलाते थे, हमारे जलेवी की दुकान थी, तो जलेवी मना मदद करते थे, और पिताजी लेखपाव थे, तो बड़ी कटनाईयों से गुजारा होता था, जग्दीश प्रती दिन मंदिर जाते और सथसंग में शामिल होते, प्रारम से ही हम माता जी से अपना धार्मिक तंसकारों के आधार पर तो बच्पन से ही हमारे अंदर ये था कि हम प्रभू की बहुत प्रात्राइं किया करते थे, और प्रभू से बात करने की कोशिश करते थे, महात्मा गान्धी जी की मौस से, चक्तेश बहुत दुखी हुए, मेरे चाचा तो दायतर मुस जीयलों में रहे गंधी जी के तो वो गंधी जी के किसे बताय करते थे, कितने महान है वो तो हमारे मन में जिग्या से पदावी, कि हम के दर्शन करेंगे, तीस जनवरी उननीस जोटालीस को शेहित कर दिया गया, तो इत वास सची शॉक टुमी क मैं गंधी जी के दर्शन कभी नहीं कर पाऊँगा, और मैं प्रार्त्रे करने बढ़ ग добр गया, तो मेरे क्लास फेलों आते हैं तो मैं स्वामी जी स्वामी की कहने लगे, फिर उसके बाद हुवने पताया कि गंधी की चैने का रही है, तो उन्होंने गंधी की गंधी कियाना अपनी चाचा से अध्यन्थ प्रभावित जगदीश उनके विचारों पर हमेशा ध्यान लेते थे क्योंकि जूट आदमी की आत्मा को कमजोर बनाता है समय बीता जगदीश का परिवार सिकंद्रा राव आकर रहने लगा सिकंद्रा राव हाई स्कूल में जगदीश ने दाखिला लिया पढ़ाई करते करते बनाया समाज सेवा दल मैंने एक किताब पढ़ी प्रोस सेलेक्शन और इस किताब में एक आर्टिकल था Students in the Summer Vacation by महत्मा गांदी उस आर्टिकल में लिखा था गंदी कि बच्चों को जब इंतहान हो जाएं गर्मियों की चुट्या हो जाएं तो उनको चुट्य की दुनों में गांगां में जाके सिवा करनी चाहिए तो उस आर्टिकल का मेरे पर बहुत असर पड़ा तो फिर मेरा एक समास्य वद्दल बना चुका था तो वहाँ पर सडकों को साफ करते रोजाना पानी डाल के नालियों को धोते थे इस विद्याले से हाई स्कूल की परीक्षा उतीन कर इंटर्मिडेट की पढ़ाई के लिए जग्दीश मत्हुरा चले गए जग्दीश की खनिष्ट मित्र महेंद्र ने उनका विभिन आंदोलनों में पूर्ण डूप से सहयोग दिया प्लाम गुरुजी आपके क्रिपा से इंटर्मिडेट तो हो गया अब आगे के लिए क्या करें कुछ मार्ग दर्शन कीजिए बनारस हिंदु विश्विद्याले तुम्हारे लिए ज्यादा उप्यूकत रहेगा बनारस हिंदु विश्विद्याले तो शेहर से लगभग 14 क लखनो विश्विद्याले या इलावाद विश्विद्याले तो क्या वहां बीच शहर में है हां तो कहां चले इलावाद चले ठीक है चलो बहिया इलावाद की दो टिकटे दिये अरे नहीं लखनो की दो दे दिजे आपको यहीं नहीं पता जाना कहें इतने देर साब लखनू आगे तो लखनू हमारा आगमल अपने आप नहीं हुआ वो ट्रिकेट बाबू ने उपको भेजा चलो लखनू ही चलते हैं कुद्रत का करिश्मा ही था कि लखनू जग्दीश के लिए बाहे पसारे खड़ा था ये है गोमती नदी का वो किनारा जो लखनू में पहला निवास थान बना ये अक्सर रिक्षा चलाने वालों और मजदूरों का रात गुजाने का ठिकाना होता दूसरा निवास थान बना ये घर फिर जग्दीश इस गराज में आकर रहने लगे आजी विका चलाने के लिए जग्दीश जूतों में पॉलिश करते और सुबा उचकर घर घर जाकर अख़बार बाटते दारुल शफा में जब बच्चों को पढ़ाना शुरू किया तो गरीबी का ये आलम था कि इनी बच्चों द्वारा लाई गई एक दो रोटियों से ही बिजारा होता जब कभी वे निराश होने लगते तो पिता जी की चिठ्ठी में लिखी पंक्तिया उनका मनो बल बढ़ाती यदि तु हुर्दय उदास करेगा जग तेरा उपहास करेगा और यदि तुने खोया साहस तो यह जग और निराश करेगा जगदीश ने युनिवर्सिटी में दाखिला ले ही लिया यहां वे अपनी खास वेश भूशा के कारण कभी कभी उपहास का पात्र भी बन जाते ऐसा हुआ कि जब मैं युनिवर्सिटी में था तो हम बोरी और टाट के कपड़े पन के जाते थे तो हमारे लड़के कोई छपत मारते थे यहां कोई यहां कोई यहां तो एक दिन प्रफेसर केसी सरकार वो प्रड़क्टर थे उन्हों देख लिया तो बड़ा नाराजवी लड़कों पर लिखो रिपोर्ट इन्हों के खिलाप तो मैंनों तका सर यह सब मेरे दोस्ते यह थोड़ी देर के लिए आनंद ले ले लेते हैं मसे तर मेरा क्या जाता है मेरी क्या नुफसाने मेरा सर मैं कोई शिकायत नहीं करूँगा किसी मैं नहीं की और वही लड़के हमें प्रेसिदेशिप का चुड़ा जिलता है उनी लड़कों ने बतब गांधी वोट फोर गांधी यूनियन का चुनाव जीतना उनके सफर का एक खास पड़ाव बना दरूल शफा से शुरू हुए शिक्षा भियान ने विस्तित रूप लि आदर्ष कोचिंग क्लासेज एक तो यह था कि मैं बच्चों के पढ़ाने का बहुत था तो हमने कोचिंग कॉल दिया चित्वा पर में प्राइमेरी स्कूल है उसमें कोचिंग कोलेज खुला उसका नाम रखा आदर्ष कोचिंग कॉलेज उसमें बच्चे पढ़ाती थि इस तरहल व्यापार पद्जय थी एक सरल बैंकिंग और एक सरल एकाउंट तो हमने तीन किताबे में लिखी तो वह काफी विक्ती थी और यह किताबें हमको डिर्स रुपे इन किताबों को लिखने की रोयल्टी मिली थिस समय तो डिर्स उक हमने साइकले खरीदे हम हर मंदिर मे जाके एक बात और कहते थे हे भगवन एक प्रारतन हमारी शादी नहीं करना उसका कारल यह था कि हमने का भगवन हम बहुत गरीब आदी है हम किसी लग्की को लाए शादी करके हम तो खिला तो पाएंगे निए उनी दिनों में हम जब प्रेसिड़न्ट थे तो एक दिन भार प्रेनात के दानात स्वामी नर्दन असरसुती के साथ तो जब लॉट के आए तो जंडे बाले पार्क में उन्होंने सत्संग किया मंच को पर बैटे थे हम अभी मंच को पर उड़ा लिया रात का करीब 12 बजा होगा तो हमने देखा के नीचे वो लग्की जो किताब और बार बार बेटा सत्संग करती हो वो तो ठीक रहेगी शादी के लिए यह तो हमसे कुछ जादे मांगे की ने यह तो खुद भी ऐसी है तो हमने खा कि भगवान इनसे ही करादो अब तो वैसे तो कण्णी नहीं थे लिए इनसे करा दो तो शादी का पका हो गया विवाह के प्यति उत्साहित जगदीश ने निमंत्रन के पर्चे छपवाए और पहुंच गए जगे जगे इस अनोखे निमंत्रन पत्र को खुद ही बाढ़ने जीपयों के साबने जोलोग निकलते हैं जीपयों महरी शाधी एड़ों नोग कहते थे हता है था ठाका धी एड़ी बना खोई जान नहीं पहचा नहीं पर्चे बांटे जा रहा है आना लेवरत को बाटते थे लोगों पर लेवरत निकलते थे मद्धू लोग उनको बांटा करते थे विवाह एक सादकी पून एवम करिमा में आयोजयन के हूप में संपन्न हुआ वहां उपस्थित तक कालीन राजिपाल श्री वीवी गिरीन ने आशिरवाद देते हुए कहा जगदीश परिने भालती यानी दे वर्ल्ड मैरीज इंडिया शादी की दावत हुई मिस्री और इलाइची से देखें मैं देख रही हूँ आप इतने दिनों से मेनत कर रहे हैं कोचिंग में पढ़ाने भी जाते हैं फिर भी आमदनी नहीं हो पा रही है मैं खुदी इस बात को बहुत दिनों से सोच रहा था लेकिन समझ में नहीं आ रहा क्या उपाई किया जाए तुम ही कुछ पताओ क्यों न हम अपने ही एक स्कूल खोल ले हाँ ये तुम ठीक है रही हो पर बच्चे कहां से आएंगे हम दोनों खुदी जाकर घरों से बच्चे मांग कर लाएंगे तो स्कूल का नाम के रखा जाए नाम सिटी चोटे बच्चों से ही शुरूबात होगी जैसे मॉन्टिस्री हाँ तो बसनाम हो गया सिटी मॉन्टिस्री स्कूल तो चलो आज ही दे बच्चे दूढ़ना शुरू गरे हैं फिर उसके बाद हमने स्कूल खोला नकाज गए थोड़ा सा फरनीचर ले आए सभास तो और पर गयाद है वो आम की लगड़ी की कुर्सी मलती थी छोट-छोटी मेज तो हम ले एक कुर्सी रखने दिलाए मेज भी लाए अब स्कूल खोले अब बच्चे कौन भेज़े कोई बच्चे नहीं भेज़े अब जहाँ जाए तो घंटा पृटती देवार बाती तो नहीं जा जा करके भाई आपने बच्चे भेजिए लोग खिट्टा करते थे एक ट्राकर के कहते हैं थे भाई हमने स्कूल खोला है बच्चे भेज़ दी कि कोई नहीं भेज़ता था कहो जगदीश कैसे हो क्या बताया अमा बहुत परिशान है हम लोग आचकर स्कूल खोले महीना भर होने को आया है महले में गूमते बच्चे मांगते मांगते परिशान हो गए हैं लेकिन एक भी बच्चा नहीं आया मेरे घर में पांच बच्चे हैं सारे अच्छे स्कूल में पढ़ते क्या उनको अच्छे तरीके से पढ़ा पाओगी अमा भेज कर तो देखिए मैं उनको जी जान लगा कर पढ़ाओंगी ठीक है पांचों बच्चे मैं तुम्हारे सुपूर्ट करती हूँ बहुत बहुत क जगदेश भारती के संयुक्त प्रयासों से 15 जुलाई 1969 को विद्यारे खुल ही गया आज सबसे पहले आप अपनी अपनी स्लेट पे लिखेंगे जै जगत क्या लिखेंगे जै जगत और सर्वधर्म समभाओ की शिक्षा बच्चों को देते हुए जगदीश ने बहाई धर्म को अपनाने का निश्चे कर लिया मैं बहाई धर्म में बहुत इश्वास करता हूँ इस सफर में भारती गांधी ने जगदीश का बखुबी साथ निभाया सबसे बड़ा सुख था परिवार में नए सदस्यों का आगमन सुनीता, गीता, विने और नीता बच्चों को संसकारों के लूप में मिला जै जगद और सर्वधर्म समभाओ एक तरफ पारिवारिक खुशियां तो दूसरी ओर दिनों दिन फलता फूलता सिटी मॉन्टेश्री स्कूल वर्तमान में CMS की 21 विभिन शाखाओं में अपनी अत्याधुनिक कंप्यूटर, रोबोटिक एवं अन्य परियोग शालाओं के माध्यम से 62,000 चात्रों को पारंगत कर रहा है एक ही शहर में किसी विद्याले में सरवाधिक चात्र होने की अदभुद उपलब्धी हासिल करने के कारण CMS का नाम Guinness Book of World Records में भी दर्ज है वैश्वी किस्तर पर ख्याति प्राप्त CMS के संस्थापक परबंधत डॉक्टर जगदीश गांधी जी को विश्व की अनेक संस्थाओं ने कई प्रतिष्थित पुरुसकारों से सम्मानित किया है इसके अलावा शिक्षा जगत में उनके उलेखनिय योगदान के मद्दे नजर उन्हें दुनिया के कई देशों ने डॉक्टरेट की मानद उपाधी से विभूशित किया है भारतिय संस्कृति के सूत्र वाक्य वसुधैबु कुटुम्बकम में विश्वास करने वाले डॉक्टर गांधी वस्तुता विश्वशान्ती के पक्षधर थे 22 जन्वरी 2024 को इस दुनिया फानी से रुखसत होने वाले डॉक्टर जगदीश गांधी जी के नकेवल शिक्षा के क्षेत्र में किये गए अभूत पूर्व योगदान को सदैव याद रखा जाएगा बलकि उनके द्वारा किये गए विश्वशान्ती के उलेखनिय प्रयासों को भुला पाना भी अत्यंत दुश्कर है O Thou Forgiver, a noble soul hath ascended unto the kingdom of reality and hastened from mortal world of dust to the realm of everlasting glory. Exhaust the station of this recently arrived guest and attire this long-standing servant with a new and wondrous robe. भूतिक परदान को त्याकर अध्यातिक लोग में आर्वांक कर गए हैं। क्या इश्वर के अत्रिक संक्रतों को मिटाने वाला अन्य कोई है। कह दो इश्वर ही स्तुत्य है वही परमात्मा है हम सब उसके सेवक हैं और सभी उसकी आग्या के बंधन में हैं। खमी आख जनतों सबरगों गुनास तुमातेवें तन तुम आयो शुकी दिर वाही पे हो इस दन पर तन तन मैं प्रमिया सब जतो। शरवी भवन्तव शुखना शरवी सम्या मयहा स्वीखत अई परश्यंतुम्मा के सद्दूख को है। बिस्मिल्ला इर्मान रहीम, इन्ना लिल्लाही वा इन्ना इल्ही राजिएून, तुम इश्वर के ते तुब हमारे हो, और हमारे ही तरफ लाटाओगे। O God, O God, Thou seest my weakness, lowliness and humility before Thy creatures, nevertheless, I have trusted in Thee and have arisen in the promotion of Thy teachings among Thy strong servants, relying on Thy power and might. Dr. Gandhi was a family-oriented man in ways that most people wouldn't know, because his outward visage was apparently so work-focused, the family focus was obscured. When his children were young, he took them on an educational trip to Jhansi.